हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग PHOTOSYNTHESIS IN HIGHER PLANTS और एक दो ढाई तीन घंटे के लेक्चर में हम लोग इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट करेंगे। ठीक है, एक कंप्रेस फॉर्म में पूरा चैप्टर पढ़ेंगे और आपको एक एक चीज समझा दी जाएगी। तो मैं ये मानता हूं कि इस लेक्चर को देखने के बाद आपको एनसीईआरटी के सारे कॉन्सेप्ट आ जाएंगे, आप नीट के सारे क्वेश्चंस बना सकते हैं और आपको मतलब कॉन्फिडेंस फील होगा कि हाँ ये टॉपिक मुझे आ गया है। ठीक है सर, तो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। पर मैं ये मानूंगा कि आप में से किसी भी बच्चे को कोई भी बेसिक नहीं आता और मैं एकदम जीरो से इसे पढ़ाने वाला हूं और आपको मेरे साथ बने रहना है। चैप्टर को पढ़ने के लिए आपने अपने पास एक रजिस्टर रखना है जिसमें चीजें साथ के साथ नोट करनी है। अगर आप स्पीड मैच नहीं कर पाएंगे नोट करने की तो इसकी पीडीएफ से आप नोट कर सकते हैं या धीरे-धीरे फिर बाद में नोट्स बना सकते हैं। पीडीएफ आपको इसकी टेलीग्राम चैनल पे जो हमारा है SANKALP BHARAT का वहां मिलेगी। बाकी आप इसको आराम से देखकर पूरा टॉपिक समझ सकते हैं। ठीक है सर, स्टार्ट करते हैं बेटा चैप्टर को। सबसे पहले इस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आते हैं ये मन में सवाल आता है। चैप्टर से आने वाले क्वेश्चंस का नंबर दो से तीन हो सकता है। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन इस चैप्टर से काफी आता है। ये चैप्टर रेस्पिरेशन के साथ थोड़ा लिंक करता है, तो इसीलिए हम इसको पढ़ेंगे और ध्यान से सारी चीजें समझते हुए चलेंगे। ठीक है सर, तो स्टार्ट कर लेते हैं। पहले सबसे पहले जैसा हमारा फर्ज है कि आपको टॉपिक बता दें, इस चैप्टर में हम सबसे पहले एक्सपेरिमेंट की बात करेंगे। कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हैं जो PHOTOSYNTHESIS से रिलेटेड है। फिर हम बात करेंगे लाइट रिएक्शन की, फिर बात करेंगे डार्क रिएक्शन की, केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस उससे पहले बताएंगे, और फिर फैक्टर्स अफेक्टिंग PHOTOSYNTHESIS। देखने में ये पांच छह छोटे टॉपिक लग रहे होते हैं, पर इनमें इतनी डेप्थ है और इतने कॉन्सेप्ट है कि आपको मजा आने वाला है। और आपको बेटा हम कोशिश ये करेंगे कि सारी चीजें एकदम अच्छे से समझा दें। बस आप अपने पास एक कॉपी और एक पेन रखो और एक चीज और श्योर रखो बेटा, ये एग्जाम के आप बहुत पहले देख रहे हो या कभी भी देख रहे हो, आपको लेक्चर समझ आ जाएगा। बस आपको क्या करना है, इसके कुछ अच्छे क्वेश्चन जरूर बना लेने। मैं इसकी एक वर्कशीट अक्सर कराता हूं, वो वर्कशीट भी अगर आप कर लोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। वर्कशीट मतलब मेरे फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चंस। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मान लो मैं आपसे पूछूं PHOTOSYNTHESIS के बारे में आप क्या समझते हैं। सबसे पहला मेरा सवाल यह है कि PHOTOSYNTHESIS कहां होती है? तो आप कहेंगे सर बचपन से हमें पढ़ाया गया है कि PHOTOSYNTHESIS जो होती है वो प्लांट्स में होती है। अगर मैं आपको थोड़ा सा और क्रॉस क्वेश्चन पूछूं कि प्लांट्स में एग्जैक्टली PHOTOSYNTHESIS होती कहां पर है, किस लेवल पर होती है, तो आपका आंसर आएगा कि यार PHOTOSYNTHESIS जो होती है ना वो सेल के लेवल पर होती है। मतलब प्लांट के अंदर भी कोई प्रॉपर सेल होता है, उसके अंदर जाकर PHOTOSYNTHESIS होती है। तो अगर हम PHOTOSYNTHESIS को ध्यान से देखें ये एग्जैक्टली होता क्या है, तो हम यहां पर ये पाएंगे कि जैसे मान लो ये कोई प्लांट सेल है, ये एक प्लांट सेल है, ठीक है, हमारे पास ये एक प्लांट सेल है दिस वन। इसमें हमारे पास क्या होता है बेटा, ध्यान देंगे, ये प्लांट सेल है, इसमें मेरे पास बाहर से CO2 आती है और ये CO2 convert हो जाती है C six H twelve O six में, जो एक ग्लूकोज है। तो PHOTOSYNTHESIS में हम क्या कर रहे होते हैं, CO2 से खाना बना रहे होते हैं जिसे ग्लूकोज कहते हैं। अगर आप ध्यान से देखो इसमें कहीं ना कहीं ये हाइड्रोजन ऐड हुई है, ठीक है। तो अगर आप इस चीज को देखो, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन को हम क्या बोलेंगे, रिडक्शन बोलेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में जाना चाहिए कि PHOTOSYNTHESIS एक प्रकार का रिडक्शन है। रिडक्शन का मतलब मैं कार्बन डाइऑक्साइड में हाइड्रोजन ऐड कर रहा हूं, ये एक प्रकार का रिडक्शन है। ये मेरी बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। जब हम बात करते हैं रिडक्शन की, तो कहीं ना कहीं मुझे यह पता होना चाहिए कि रिडक्शन के लिए मुझे हाइड्रोजन की जरूरत होगी और वो हाइड्रोजन कहां से आती है, पानी से। तो सेल के अंदर जो पानी होता है उसकी हाइड्रोजन यहां चली जाती है और oxygen as a by product release होती है, ठीक है। ये चीज क्लियर आ रही है। दूसरा पॉइंट आपको हमने ये समझाया कि कहीं ना कहीं रिडक्शन के लिए जो हाइड्रोजन की जरूरत है वो पानी से आती है और oxygen as a by product release हो जाती है। तीसरा पॉइंट ये है कि रिडक्शन के लिए मुझे उन एनर्जी, ऊर्जा चाहिए। जैसे ऑक्सीडेशन ऊर्जा बनाता है, रेस्पिरेशन एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, PHOTOSYNTHESIS में मुझे ऊर्जा की जरूरत होगी, एनर्जी मुझे चाहिए, तो कहीं ना कहीं मैंने बोला है ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है। तो हमने यहां पर बिल्कुल क्लियर कर दिया, हमने यहां पर बिल्कुल क्लियर कर दिया, ये एक रिडक्शन है, ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है। अब मन में सवाल आता है कि एनर्जी कहां से आएगी, एनर्जी आएगी कहां से? अगर मैं आपसे सिंपल भाषा में पूछूं कि इस रिडक्शन के लिए एनर्जी आएगी कहां से, सोचो तो एनर्जी बेसिकली कहां से आएगी बेटा? एनर्जी आती है सनलाइट से। तो हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसका नाम PHOTOSYNTHESIS है, यहां पर फोटो का मतलब है कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज बनाते हैं, इस प्रोसेस में मुझे एनर्जी चाहिए। एनर्जी और ऊर्जा बेसिकली कहां से आएगी? मेरे पास सनलाइट से आएगी। क्या यह बात समझ में आ गई है? क्लियर है? दूसरी चीज यह है कि इस प्रोसेस में मुझे हाइड्रोजन भी चाहिए, जो कहां से आएगा? पानी से आएगा। तो कहीं ना कहीं मेरे पास एक बेसिक आइडिया बन गया है दिमाग में, प्लांट हो चाहे कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, जो PHOTOSYNTHESIS करता है, PHOTOSYNTHESIS करता है, वो प्रोसेस उसके सेल में होता है। तो सबसे पहले अगर आप देखो PHOTOSYNTHESIS क्या है, एक एंजाइमेटिक प्रोसेस है, एंजाइम से होने वाला प्रोसेस है, जिसमें क्या होगा, जिसमें क्या होगा, CO2 reduce होती है किसमें, रिड्यूस इनटू ग्लूकोज। किसमें रिड्यूस हो जाती है? ग्लूकोज में ये रिड्यूस हो जाती है। क्लियर है? ठीक है।
ठीक है बेटा, तो CO2 reduce हो जाती है किसमें, ग्लूकोज में रिड्यूस हो जाती है। दूसरा, क्या ये प्रोसेस एंडोथर्मिक है? हाँ सर, इसमें ऊर्जा चाहिए तो ये एंडोथर्मिक है। क्या ये प्रोसेस रिडक्शन है? हाँ, ये प्रोसेस रिडक्शन है। क्या इसमें कोई चीज बन रही है? तो बनने के लिए हम वर्ड यूज करते हैं एनाबॉलिक। एनाबॉलिक का मतलब बायोसिंथेसिस हो रही है। क्या ये चीज समझ में आ रही है? और आपको एक बात और समझनी पड़ेगी बेटा, मेरे पास सोर्स ऑफ हाइड्रोजन पानी भी हो सकता है। पानी के अलावा कुछ बैक्टीरिया में पानी के अलावा H2S होता है, तो वहां पर बाई प्रोडक्ट सल्फर बनता है। लेकिन अगर मैं पानी यूज करूंगा तो बाई प्रोडक्ट में ऑक्सीजन बन रहा है, आप देख रहे हो ऑक्सीजन बाहर आ रही है। तो हम जो बात करते हैं, हम कहते हैं इन ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजेनिक PHOTOSYNTHESIS जो है, ऑक्सीजेनिक PHOTOSYNTHESIS है, उसमें मेरे पास क्या होगा, वाटर यूज होता है as a as a hydrogen donor. तो वाटर यूज होगा एज अ हाइड्रोजन डोनर। इतनी बात आपके दिमाग में चली जानी चाहिए। तो यहां से आप कुछ बातें सोच पा रहे हैं। पहला, आप ये सोच पा रहे हैं कि PHOTOSYNTHESIS हमेशा किसी सेल में होता है, PHOTOSYNTHESIS में लाइट एनर्जी यूज हो रही है, कहीं ना कहीं CO2 की रिडक्शन होती है, यह प्रोसेस एंडोथर्मिक है, एनाबॉलिक है। और कहीं ना कहीं आपको यह समझ में आना चाहिए कि पानी जब अपनी हाइड्रोजन देता है तो oxygen as a by product बनता है। जब oxygen as a by product बनता है, ऐसी PHOTOSYNTHESIS को हम ऑक्सीजेनिक कहते हैं। अब ये जो चैप्टर है बेटा, चैप्टर का नाम है photosynthesis in higher plant. Higher plant का क्या मतलब हो गया, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। और आपने प्लांट किंगडम में पढ़ा है कि टोटल पांच ग्रुप होते हैं। पांच ग्रुप में कौन-कौन से होते हैं? Algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. Total हमारे पास प्लांट किंगडम में पांच ग्रुप होते हैं, एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। टोटल पांच ग्रुप होते हैं। अब इन पांच ग्रुप की अगर हम बात करें, ध्यान से देखें बेटा, अगर हम इन पांच ग्रुप की बात करें तो इन पांच ग्रुप में से सभी ग्रुप में, सभी ग्रुप के जो सेल्स में PHOTOSYNTHESIS होती है वहां पानी ही यूज होता है। इसका मतलब यह हो गया कि पूरा का पूरा प्लांट किंगडम ऑक्सीजेनिक PHOTOSYNTHESIS करता है। क्या यहां तक के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं पेज पे लिखे हुए? एक बार ध्यान से देखो और सोचने की कोशिश करो। सर आपको यह पढ़ा रहे हैं कि आपके घर के आसपास जो पेड़ है उसके सेल के अंदर PHOTOSYNTHESIS हो रही है और वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड को कन्वर्ट कर रहे हैं किसमें, ग्लूकोज में, और उसके लिए जो पानी चाहिए वो अपना आके हाइड्रोजन देता है और कहीं ना कहीं इस प्रोसेस में एनर्जी लगती है जो सनलाइट से लगती है। इसके लिए जो स्पेशल सेल होते हैं उन्हें मीजोफिल सेल कहते हैं। अब आपको यह भी समझ में आना चाहिए, चाहे एल्गी हो, ब्रायोफाइट हो, टेरिडोफाइट हो, जिम्नोस्पर्म हो, एंजियोस्पर्म हो, सभी तरह के प्लांट्स में हमारे पास हाइड्रोजन जो आती है, सॉरी हाइड्रोजन जो आती है वो पानी से आती है और बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बनता है। ऐसी PHOTOSYNTHESIS को हम ऑक्सीजेनिक PHOTOSYNTHESIS कहते हैं। यहां पर मन में सवाल उठता है, क्या पानी के अलावा कुछ और डोनर भी पॉसिबल है?
क्या पानी के अलावा कोई और भी है जो हाइड्रोजन दे सकता है? ऐसा हमारे पास कुछ बैक्टीरिया में देखा गया है जहां पर पानी की जगह H two S hydrogen sulphide hydrogen donate करती है, तो वहां पर sulphur as a by product बनता है। क्लियर है कि नहीं बताओ, यहां तक समझ में आ रहा है? चलिए आगे चलेंगे और कुछ एक छोटे सवाल हैं जो मैंने आपके लिए रखे हैं कि photosynthesis जो है वो इनकरेक्ट पूछ रहा है, तो सेलुलर प्रोसेस है कि नॉन सेलुलर है? सेलुलर है, तो ये इनकरेक्ट हो गया। एंडोथर्मिक है, सेलुलर है, एनाबॉलिक है, चीजें बनती है। Reduction of CO2 give glucose, है ना, photosynthesis में CO2 को रिड्यूस करके ग्लूकोज बनाते हैं। ऑक्सीजनिक photosynthesis सभी तरह के प्लांट्स में होता है। तो इतना कॉन्सेप्ट हमने पकड़ लिया। एनसीईआरटी ने कहा है photosynthesis एक फिजिको केमिकल प्रोसेस है, कहीं ना कहीं हमारे पास कुछ केमिकल चेंजेस भी दिख रहे हैं और फिजिकल चेंजेस भी दिख रहे हैं। तो फिजिको मतलब फिजिकल एक्सचेंज हो रहा है गैसेस का, गैसेस का फिजिकल एक्सचेंज भी हो रहा है और कुछ केमिकल चेंजेस भी हो रहे हैं, तो फिजिको केमिकल प्रोसेस है। ठीक है, क्या ये पॉइंट भी हम नोट कर दें? यहां पे नोट कर देते हैं, फिजिको केमिकल प्रोसेस है। ठीक है सर, तो ये डायरेक्ट लाइन पूछ सकता है कि फिजिको केमिकल प्रोसेस है, यस और नो आप कर सकते हैं। अब मैं आगे की कहानी शुरू कर रहा हूं। मैं ये मानता हूं कि photosynthesis एक बहुत जरूरी प्रोसेस था। बहुत सारे साइंटिस्ट थे जिनको लगा इसके बारे में काफी खोज करनी चाहिए। कई बार क्या होता है, कुछ ऐसी डिस्कवरीज होती हैं, कुछ ऐसी चीजें खोजी जाती हैं जिनमें काफी सारे कंट्रीब्यूशन के बाद फाइनल चीजें पता चलती हैं। ऐसा ही photosynthesis के लिए हुआ। photosynthesis एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस था, साइंटिस्ट लोगों को पता था, लेकिन photosynthesis में क्या चाहिए मुझे, मान लो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, या उसमें पानी टूटता है, या ऑक्सीजन पानी से आती है, ये सारी चीजें स्टार्ट हो गई थी एटीन्थ सेंचुरी से, मतलब 1770, 1770 के आसपास से एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हो गए थे। ये एक्सपेरिमेंट किस लिए थे? ये एक्सपेरिमेंट इस बात को लेकर थे कि कैसे हम पता करें कि photosynthesis में क्या-क्या चीजें चाहिए। पर आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि मान लो ये पेन है, इसमें photosynthesis हो रही है, इस बात का सबूत और प्रूफ कैसे मिलेगा मुझे, ये सोचना है मुझे। इस बात का प्रूफ और सबूत ऐसे मिलता है कि जैसे ये पेन है, अगर इसमें photosynthesis हो रही होगी तो या तो ये ऑक्सीजन बना रहा होगा या ये क्या कर रहा होगा, इसके अंदर ध्यान से सुनेंगे बेटा, इसके अंदर मेरे पास स्टार्च बन रहा होगा। तो आपको ये मैं कुछ पॉइंट्स बोल रहा हूं, इसको समझना है। photosynthesis को लेकर काफी सारे एक्सपेरिमेंट किए गए। 1770, 1770 से एनसीईआरटी ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स बताए हैं। वो सभी एक्सपेरिमेंट कहीं ना कहीं ये बता रहे थे कि photosynthesis के लिए किन-किन चीजों की जरूरत है। अब हम ये देखेंगे कि ये जो एक्सपेरिमेंट्स की हम बात कर रहे हैं, ये जो एक्सपेरिमेंट्स की हम बात कर रहे हैं, ये एक्सपेरिमेंट किस चीज पर आधारित है। मतलब मैं ये कहता हूं कि अगर photosynthesis हो रही है, इस बात का सबूत क्या है? इस बात के दो प्रूफ है, या तो ऑक्सीजन बन रही होगी या स्टार्च बन रहा होगा। क्या यहां तक मुझे लग रहा है आपको सारी बातें क्लियर हुई हैं? बताइए, क्या यहां तक सारी बातें क्लियर हैं? जल्दी बता दो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। ठीक है, क्लियर है? हाँ, तो अब हम यहां से आगे चलेंगे, अब हम यहां से आगे चलेंगे और आगे की बात करेंगे बेटा। तो सबसे पहले कुछ एक्सपेरिमेंट्स है। एनसीईआरटी ने कहा है कि कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट थे जिन्हें आपको क्लास टेंथ में पढ़ा दिया गया था। उसमें से एक एक्सपेरिमेंट था वेरीजेटेड लीफ। वेरीजेटेड लीफ क्या होती है? एक ऐसी लीफ होती है जिसमें हमारे पास काफी सारा एरिया ग्रीन होता है और उसमें कुछ एरिया नॉन ग्रीन होता है। तो जो नॉन ग्रीन एरिया होता है वहां स्टार्च नहीं बनता। तो इसमें एक ऑप्शन और होता है कि जैसे ये लीफ है, इसको मैंने ये ब्लैक पेपर से हाफ कवर कर दिया, तो स्टार्च मुझे उस पार्ट में दिखेगा जिसमें लाइट पड़ेगी। आपको समझ में आ रहा है? जैसे देखो इसमें दो चीजें हैं, एक तो ये नॉन ग्रीन एरिया, यहां स्टार्च नहीं बनेगा, ग्रीन में बनेगा। दूसरा मेरे पास ये जो लीफ है, इसमें मैंने ये वाला हिस्सा ब्लैक पेपर से कवर कर दिया, स्टार्च इसमें अपीयर होगा। तो इस, इस एक्सपेरिमेंट में क्या था कि मेरे पास क्या था, लीफ जो थी उसको मैंने हाफ कवर किया, किससे? हाफ कवर विद, किससे कवर किया बेटा? ब्लैक पेपर से। जब मैंने उसको ब्लैक पेपर से हाफ कवर कर दिया तो मैंने ये देखा कि जो ग्रीन एरिया है, ग्रीन एरिया जो है उसमें स्टार्च अपीयर हो रहा है। स्टार्च अपीयर कैसे टेस्ट करते हैं? आयोडीन से। क्या ये समझ में आ रहा है? तो कहीं ना कहीं अगर आपसे पूछा जाए ये एक्सपेरिमेंट साबित क्या करना चाहता है, आप अपने दिमाग में खुद सोचना। ये एक्सपेरिमेंट साबित ये करना चाहता है कि ग्रीन एरिया में photosynthesis होती है, तो ग्रीन एरिया शो photosynthesis, ये एक्सपेरिमेंट ये साबित प्रूफ करना चाहता है, जिसे हम कहेंगे इन्फ्रेंस, है ना। इसे हम क्या बोलेंगे? इन्फ्रेंस बोलेंगे। क्या यहां तक क्लियर है? ठीक है, अब आ जाओ जरा अगला एक्सपेरिमेंट। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट क्या था कि मान लो ये मेरे पास कोई फनल, कोई बीकर या कुछ भी ऐसा ले लो, उसमें मैंने इस कंटेनर में केओएच लिया हुआ है। अब ये केओएच क्या करता है? CO2 को एब्जॉर्ब कर लेता है। देखो ये केओएच है, ये CO2 को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो लीफ के इस वाले पार्ट में CO2 नहीं मिलेगी, तो यहां स्टार्च अपीयर नहीं होगा, यहां पर कोई स्टार्च अपीयर नहीं होगा, लेकिन इस वाले पार्ट में स्टार्च अपीयर होगा क्योंकि यहां CO2 मिल जाएगी। तो कहीं ना कहीं इस एक्सपेरिमेंट से क्या पता चला, ध्यान से सुनना बेटा, इस एक्सपेरिमेंट से क्या पता चला, इसे हम कहते हैं हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट, मतलब आधा पार्ट ऐसे है। तो इन्फ्रेंस क्या है बेटा इसका कि मेरे पास क्या है, CO2 CO2 चाहिए, CO2 necessary है किसके लिए? फॉर स्टार्च सिंथेसिस। ये हाफ लीफ वर्ड एनसीईआरटी में नहीं है, इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात नहीं है ये। तो स्टार्च सिंथेसिस के लिए क्या चाहिए? CO2 चाहिए। तो यहां पर ग्रीन एरिया चाहिए और यहां पर CO2 चाहिए, ठीक है सर। तो ये दो एक्सपेरिमेंट है जो ये बता रहे हैं कि PHOTOSYNTHESIS के लिए ग्रीन एरिया में PHOTOSYNTHESIS होती है, दूसरा CO2 चाहिए, ठीक है, PHOTOSYNTHESIS के लिए। अब क्या हुआ बेटा, 1770 में के अराउंड, 1770 के अराउंड एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था जोसेफ प्रेस्ली। जोसेफ प्रेस्ली वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने 1774 में ऑक्सीजन डिस्कवर करी। तो जोसेफ प्रिस्ली केमिस्ट्री में भी आएंगे। ये वही जोसेफ प्रिस्ली थे जिन्होंने 1770 में सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट किए। तो हम आगे के एक्सपेरिमेंट देखेंगे जहां पे हमने देखा कि जो प्रिस्ली थे उन्होंने 1770 में कुछ सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट किए और उन एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया वो हम देख रहे हैं। उन्होंने ये ग्लास का एक जार लिया, ठीक है, इसमें कैंडल ली और इसमें क्या किया, माइस लिया। इन्होंने देखा कि कुछ टाइम के बाद कैंडल बुझ गई, कैंडल एक्सटिंग्विश हो गई और माइस सफोकेट हो गया, माइस मर गया। माइस सफोकेट का मतलब होता है माइस का मर जाना। क्या यह समझ में आ रहा है? अब उन्होंने यहां पर क्या रखा, एक प्लांट रख दिया। प्लांट जो था वो मिंट का प्लांट था। अब ये मिंट का प्लांट क्या करेगा, ऑक्सीजन बनाएगा। हमें उस वक्त ऑक्सीजन नहीं पता थी, तो उन्होंने देखा कि अब क्या हुआ था, माइस भी अलाइव रहेगा और कैंडल भी जलती रहेगी, है ना, कैंडल जो है वो अपना जल रही है आराम से। तो बेलजार एक्सपेरिमेंट क्या बताता है? बेलजार एक्सपेरिमेंट ये बताता है कि मिंट प्लांट रेस्टोर करता है, रेस्टोर मतलब वापसी लाता है उस एयर को जो बर्निंग कैंडल और माइस ने खराब कर दी थी। कहीं ना कहीं उन्होंने CO2 बना दी थी, ऑक्सीजन खर्च कर दी थी। तो जो इन्फ्रेंस है वो इंपॉर्टेंट है। इन्फ्रेंस ये है कि जो मिंट प्लांट है वो रेस्टोर करता है, रेस्टोर मतलब वापसी लाता है, restore air which remove by, remove by burning candle and mice. Mice और बर्निंग कैंडल ने जो ये एयर हटा दी थी इसको ये वापसी लाता है। अब क्या हुआ बेटा, कुछ टाइम के बाद एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम इनगेनहाउस था। उन्होंने कहा कि ठीक है, ये, ये एक्सपेरिमेंट बढ़िया लगा उसे, इनगेनहाउस को अच्छा लगा। उन्होंने कहा कि यार एक काम करते हैं, सेम एक्सपेरिमेंट को एक बार दिन में करके देखते हैं और एक बार रात में। अगर मैं ये वाला सेटअप दिन और रात दोनों टाइम पे करूंगा तो दिन में तो ठीक है चल जाएगा। तो क्या किया उन्होंने, रिपीट किया किसके एक्सपेरिमेंट को, प्रिस्ली के एक्सपेरिमेंट को। तो प्रिस्ली एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया कब, एक बार डे में और देन नाइट में। फिर किसमें किया? नाइट में किया। पॉइंट क्या है वो सुनो ध्यान से। पॉइंट ये है कि नाइट में क्या था, जो मिंट प्लांट था, मिंट प्लांट ऑक्सीजन नहीं बनाता, नॉट प्रोड्यूस ऑक्सीजन। तो कहीं ना कहीं क्या हो गया, रात में फिर क्या हुआ, मिंट प्लांट के प्रेजेंस में भी ये मर गए। कौन मर गया? माइस मर गया और कैंडल बुझ गई। इसका मतलब क्या है कि मिंट प्लांट रात में ऑक्सीजन नहीं बनाता। तो इंगेनहाउस ने कहीं ना कहीं ये बताया, देखो ये बताया कि लाइट इंपॉर्टेंट है। दूसरा उन्होंने क्या किया, ये एक एक्वेटिक प्लांट था, एक्वेटिक मतलब पानी में मिलने वाला प्लांट था, उस पर उन्होंने ये ब्राइट लाइट डाली, ब्राइट मतलब तेज धूप डाली। जब तेज धूप डाली तो जिस हिस्से पे लाइट पड़ी वहाँ ऑक्सीजन का बबल बन गया। किसका बबल बन गया? ऑक्सीजन का बबल बन गया। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो इंगेनहाउस ने क्या किया, ध्यान से सुनेंगे। इंगेनहाउस ने प्रिस्ली के एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया डे टाइम पे और नाइट में रिपीट किया। उन्होंने देखा कि जो मिंट प्लांट है, मिंट प्लांट है, ठीक है, वो रात में ऑक्सीजन नहीं बना रहा। दूसरा उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि जब हम ब्राइट लाइट डालते हैं जिस हिस्से पर, वहाँ बबल बनते हैं। तो कहीं ना कहीं इन्होंने इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट बताई है ना। इन्होंने क्या बताई, importance of light for photosynthesis. और एनसीईआरटी कहती है कि इन्होंने बताया कि प्लांट जो है वो ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं, प्लांट प्रोड्यूस ऑक्सीजन। अगर आपसे कोई पूछे कि ऑक्सीजन डिस्कवर किसने करी, वो इन्होंने करी, पर ये वो ऑक्सीजन नहीं हम कह सकते जो प्लांट वाले डिस्कवर्ड ऑक्सीजन, वो भी कब, 1774 में, ठीक है। लेकिन इन्होंने बताया कि प्लांट ऑक्सीजन बना रही है क्योंकि वो लाइट में बनती थी। क्या यहाँ तक समझ में आ रही है? तो अभी तक हमने चार एक्सपेरिमेंट पढ़े हैं। पहला एक्सपेरिमेंट ये बता रहा है कि सिर्फ ग्रीन एरिया में photosynthesis होती है। दूसरा एक्सपेरिमेंट ये बता रहा है कि CO2 चाहिए मुझे क्या करने के लिए, photosynthesis करने के लिए। तीसरा एक्सपेरिमेंट मुझे ये बता रहा है कि भाई हमारे पास जो ग्रीन प्लांट है वो एयर की क्वालिटी ठीक कर सकते हैं। फोर्थ एक्सपेरिमेंट लाइट की बात कर रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ बेटा, अब क्या हुआ, वॉन सेक नाम से एक साइंटिस्ट है, ये सेम साइंटिस्ट है जिन्होंने आ, आपका ये जो हम वो पढ़ते हैं ना हाइड्रोपोनिक्स 1860 में डिस्कवर किया। वॉन सेक ने क्या ऑब्जर्व किया, यह ऑब्जर्व किया कि जब प्लांट ग्रो करते हैं, व्हेन प्लांट ग्रो, तो वो क्या बनाते हैं, वो बनाते हैं क्या, वो प्रोड्यूस करते हैं, सॉरी प्रोड्यूस करते हैं ग्लूकोज, और वो स्टोर होता है किसमें, स्टार्च। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? वो स्टोर होता है किसमें, स्टार्च में स्टोर होता है। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है वो ये बताई इन्होंने, इन्होंने एक चीज और बोली, इन्होंने ये बोला बेटा कि हमारे पास प्लांट में कुछ ग्रीन केमिकल होता है, वो ग्रीन केमिकल एक्चुअल में क्या है? क्लोरोफिल है, और वो स्टोर होता है किसमें? प्रेजेंट होता है किसमें? Present in green body. अब ये ग्रीन स्ट्रक्चर क्या है? क्लोरोप्लास्ट है। तो इन्होंने दो बात बोली कि भाई जब प्लांट ग्रो करता है तो उसमें ग्लूकोज बनता है और वो स्टार्च की फॉर्म में दिखता है। दूसरा उन्होंने बोला कि कुछ ग्रीन केमिकल होते हैं, और यह भी उन्होंने बताया कि जैसे जैसे प्लांट ग्रो करेगा और ज्यादा उसमें स्टार्च बनेगा। तो वॉन सेक ने अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू यह साबित किया कि जो स्टार्च है प्लांट के अंदर किसकी वजह से बनता है? इस क्लोरोफिल की वजह से स्टार्च बनता है। यह चीज समझ में आ रही है? अगर आप याद करो इससे पिछला एक्सपेरिमेंट, इससे पिछला एक्सपेरिमेंट ये कह रहा था कि लाइट इंपॉर्टेंट है। तो हमारे पास एक और साइंटिस्ट आए टी डब्ल्यू एंगलमैन, उन्होंने कहा ठीक है मान लेते हैं लाइट इंपॉर्टेंट है, पर लाइट में भी कौन सी वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है यह बहुत जरूरी बात है। तो टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया कि विच वेवलेंथ इज इंपॉर्टेंट, कौन सी वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है। मेरी बात समझ में आ रही है? विच वेवलेंथ इज इंपॉर्टेंट, कौन सी ऐसी वेवलेंथ है जो इंपॉर्टेंट है। ये किसने बताया बेटा? टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया। क्या ये बात समझ में आ रही है? टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया कि कौन सी वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है, ये टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया। क्या ये समझ में आ रहा है? अब इन्होंने कैसे काम किया सुनना ध्यान से। इन्होंने क्या किया, इस तरीके से एक प्रिज्म ले लिया और ये लाइट का सोर्स है। इस प्रिज्म पे लाइट डाली और देखा कि वो ऐसे सेवन कलर में टूट जाएगा। यहां पर उन्होंने क्या ले रखी है? एल्गी ले रखी है ऐसे। ये एक एल्गी है, फिलामेंटस एल्गी, आपको पता होना चाहिए फिलामेंटस एल्गी जैसे स्पाइरोगैरा होती है, इसका नाम है क्लेडोफोरा। उन्होंने क्या किया, जब इस तरीके से लाइट को ऐसे सा, सात हिस्सों में ऐसे डिवाइड किया, इस तरीके से सात हिस्सों में डिवाइड किया, तो उन्होंने क्या किया, यहां पर ऐसे लिख दिया, ध्यान दो बेटा, मान लो उन्होंने देखा विबग्योर, मान लो इस तरीके से लाइट अलग-अलग वेवलेंथ में गिर गई, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया था सुनना, उन्होंने क्या किया, ये प्रिज्म लिया, प्रिज्म से ये लाइट को क्या किया, लाइट को स्प्लिट किया और उसको इस ग्रीन एल्गी पर डाला, ठीक है। अब ये देखा उन्होंने कि यहां पर रेड और ब्लू रीजन पे, ब्लू और हमारे पास रेड रीजन पे ज्यादा PHOTOSYNTHESIS हो रही है। अब ये बात कैसे प्रूव कर सकते हैं, कैसे प्रूव कर सकते हैं? क्योंकि PHOTOSYNTHESIS क्या बनाएगी, PHOTOSYNTHESIS देगी ऑक्सीजन। PHOTOSYNTHESIS क्या देगी? ऑक्सीजन देगी। ऑक्सीजन किसको अट्रैक्ट करेगा? अट्रैक्ट करेगा एरोबिक बैक्टीरिया को। मतलब क्या हुआ, ध्यान से समझना बेटा। इन्होंने क्या किया, यहां पर सॉल्यूशन में एरोबिक बैक्टीरिया ले लिए। इन्होंने देखा जहां ब्लू कलर है और जहां रेड कलर है वहां ज्यादा बैक्टीरिया इकट्ठे हो गए, क्योंकि वहां ज्यादा ऑक्सीजन बन रही थी। मेरी बात समझ में आई है? मैं आपको यह कह रहा हूं कि PHOTOSYNTHESIS जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ऑक्सीजन के, और वहां पर इकट्ठे हो जाएंगे एरोबिक बैक्टीरिया, ठीक है। PHOTOSYNTHESIS ब्लू और रेड में ज्यादा होती है, इसीलिए वहाँ ज्यादा बैक्टीरिया इकट्ठे हो गए। तो ये जो मैंने बनाए हैं ना बेटा, ये, ये क्या है? ये एरोबिक बैक्टीरिया है, ये वाले एरोबिक बैक्टीरिया। क्या ये बात समझ में आई? तो टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया ब्लू और रेड वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है, ब्लू और रेड वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा इन्होंने क्या किया, they also draw, they also draw first action spectrum. अब ये एक्शन स्पेक्ट्रम क्या होता है जरा बात कर लेते हैं। स्पेक्ट्रम शब्द का मतलब होता है वेवलेंथ। एक्शन का क्या मतलब है उसको समझते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ एक्शन का मतलब होता है काम, प्लांट कौन सा काम करता है, photosynthesis का काम करता है। तो मैं अगर एक ग्राफ प्लॉट करूँ, मैं ध्यान दो बेटा, मैं अगर एक ग्राफ प्लॉट करूँ जिसमें मैं इधर, इधर लिख दूँ वेवलेंथ और इधर मैं लिख दूँ photosynthesisis, जिसको मैं ऑक्सीजन से रिलेट करूँ, तो मैं ये देखूँगा कि ब्लू और रेड में ज्यादा ऑक्सीजन बनेगी as compare to, as compare to other wavelength. जैसे यहाँ पर मान लो बीच में दूसरी वेवलेंथ है, तो ब्लू और रेड पर ज्यादा ऑक्सीजन बनी, देख पा रहे हो? तो इसे और हम कहते हैं action spectrum. What is action spectrum? एक ग्राफ है वेवलेंथ और ऑक्सीजन के बीच का। क्या ये बातें समझ में आ रही है? जल्दी बताओ, क्या ये बात क्लियर है? तो कहीं ना कहीं उन्होंने क्या किया, एक ग्राफ प्लॉट किया है, किसके बीच में, है ना, किसके बीच में, वेवलेंथ और photosynthesisis के बीच में, उसे एक्शन स्पेक्ट्रम कहते हैं। और पहला एक्शन स्पेक्ट्रम बना, बनाया किसके लिए, क्लोरोफिल ए के लिए, ठीक है। और एनसीईआरटी लिखती है वो मैच करता है absorption spectrum of chlorophyll A and B. Direct question आएगा, उस साइंटिस्ट का नाम बताओ जिन्होंने पहला एक्शन स्पेक्ट्रम बनाया था, ठीक है। तो अभी तक हमने छह एक्सपेरिमेंट पढ़े हैं। पहले में बताया है ग्रीन एरिया इंपॉर्टेंट है, दूसरे में बताया CO2 इंपॉर्टेंट है, तीसरा बेलजार एक्सपेरिमेंट जहाँ पर, अ, ग्रीन प्लांट रेस्टोर करते हैं एयर क्वालिटी, ऑक्सीजन जो है वो बनाते हैं ग्रीन प्लांट, ये बताया किसने, इंगेनहाउस ने, और लाइट इंपॉर्टेंट है। फिर वॉन सेक ने बताया कि जब प्लांट ग्रो करेगा तो ग्लूकोज बनेगा और वो स्टार्च में स्टोर होगा। उसके बाद हमारे पास टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया कौन सी वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हमारे पास एक लास्ट साइंटिस्ट है जिनका नाम वैन नील है। वैन नील जो थे वो एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे। जब हम बात करते हैं माइक्रोबायोलॉजिस्ट की तो कहीं ना कहीं उनका काम बैक्टीरिया, फंजाई या वायरस पे हो सकता है, सही है? हाँ सर ठीक है। तो ये काम कर रहे थे बैक्टीरिया के न्यूट्रिशन पर, तो ये बैक्टीरिया के न्यूट्रिशन पे काम कर रहे थे, एक तरीके से बैक्टीरियल photosynthesisis पे ये इनका एक्सपेरिमेंट चल रहा था। तो हम क्या समझते हैं इन्होंने क्या काम किया, सुनना ध्यान से। हम ये समझते हैं कि जो photosynthesisis होती है, ध्यान से देखना बेटा, photosynthesisis जो होती है उसके दो स्टेप होते हैं। अगर आप ध्यान से देखो, photosynthesisis जो होती है उसके दो स्टेप होते हैं।
पहले स्टेप में जिसे हम लाइट रिएक्शन कहते हैं, उसमें क्या होता है, सबसे पहले पानी टूटता है, ठीक है, H2O ब्रेक करता है, और उसके बाद क्या होता है, किसी कंपाउंड ए को इसकी हाइड्रोजन दे देते हैं, यहां पर बन जाता है AH और साथ में बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बन जाता है। फिर दूसरे स्टेप में जिसे डार्क रिएक्शन कहते हैं, डार्क रिएक्शन कहते हैं, ये AH जो है CO2 को अपनी हाइड्रोजन दे देता है, ये AH यहां आके CO2 को हाइड्रोजन दे देता है, तो ये बन जाता है ग्लूकोज और ये वापसी A बन जाता है ताकि पहले स्टेप में यहां यूज हो सके। अब इन्होंने ये बोला कि जो बैक्टीरिया होते हैं, कुछ बैक्टीरिया, सम बैक्टीरिया में, ध्यान सुनेंगे, सम बैक्टीरिया में मेरे पास पानी नहीं है, H2S is a hydrogen donor, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखो H2O ही है जो हाइड्रोजन दे रहा है, तो हाइड्रोजन डोनर H2S है कुछ बैक्टीरिया में। ऐसे बैक्टीरिया का नाम है पर्पल सल्फर और ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया। हरा है और सल्फर बनाता है, और पर्पल है और सल्फर बनाता है। इस तरह के बैक्टीरिया थे जिनमें ऐसा देखा गया। तो उन्होंने क्या-क्या ऑब्जर्वेशन करी वो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली ऑब्जर्वेशन ये थी कि हमारे पास H2O and H2S can be hydrogen donor. जरूरी नहीं है कि हमेशा पानी हो, कोई और भी हो सकता है, ठीक है। अगर पानी होगा तो ऑक्सीजन हमेशा कहां से आती है, यहां से। तो हम दूसरा लिख सकते हैं, ऑक्सीजन जो प्रोड्यूस होती है ऑलवेज कम, हमेशा कहां से आएगी, ऑलवेज कम फ्रॉम वाटर, वो हमेशा पानी से आएगी जब H2O को यूज करेंगे एज अ हाइड्रोजन डोनर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हाइड्रोजन डोनर की तरह अगर हम यूज करेंगे तो इसको हम क्या बोल रहे हैं, H2S। ठीक हो गई बात, बिल्कुल सही है, बिल्कुल बढ़िया मस्त बात है ये। अब इसके बाद हम ये बात कह रहे हैं कि H2S and H2O ये हाइड्रोजन डोनर हो सकते हैं। O2 produce always come from water, oxygen हमेशा कहां से आती है, पानी से आती है, ये भी हमें समझ में आ रहा है, ठीक है सर। अब इसके बाद हम जो नेक्स्ट बात करेंगे, ध्यान सुनेंगे, इसके बाद जब हम नेक्स्ट बात करेंगे तो हम ये देखेंगे इन्होंने क्या किया, एक टेक्निक यूज की जिसे रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक कहते हैं। सर सुनने में तो बहुत भारी टेक्निक है, पर यह है क्या, सुनना ध्यान से। मान लो ये कोई कंपाउंड है, इसकी किसी चीज को रेडियो एक्टिव कर दें, जैसे फॉर एग्जांपल पानी है मेरे पास, पानी में अगर मैं हाइड्रोजन को रेडियो एक्टिव कर दूं तो वो हाइड्रोजन मुझे किसके अंदर मिलेगी, ग्लूकोज के अंदर। अगर पानी में मैं ऑक्सीजन को रेडियो एक्टिव कर दूं तो वो बाई प्रोडक्ट में आएगी।
तो रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक क्या है, उससे हम किसी का प्रोसेस पता लगा सकते हैं, मतलब एक तरीके से निशान लगा दिया कि कौन कहां जाएगा। रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक क्या होती है, यह पता लगाने के लिए होती है कि कैसे क्या चीज हो रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने ऑक्सीजन रेडियो एक्टिव ली तो वो मुझे ग्लूकोज में ना मिलके सिर्फ ऑक्सीजन में मिल रही है। तो इन्होंने क्या किया, यूज किया रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक, जिससे यह पता चलता है कि oxygen always come from, come from water. अब जब ये वाली बात सही लग रही है तो उन्होंने इक्वेशन को करेक्ट किया। जैसे आप बचपन से इक्वेशन पढ़ते आ रहे हो, six, six H two O plus six C O two बनाता है C six H twelve O six plus six O two. Point ये है यहां पर जो सोचना पड़ेगा आपको कि जितनी भी ऑक्सीजन है, जैसे यहां पर कितनी ऑक्सीजन है सर, बारह ऑक्सीजन है, पर यहां पर कितनी है, छह ऑक्सीजन है, सिक्स ऑक्सीजन है। पॉइंट ये है कि इनके अकॉर्डिंग, वैन नील के अकॉर्डिंग सारी की सारी ऑक्सीजन कहां से आती है, पानी से। तो इन्होंने इस इक्वेशन को ठीक कर दिया, यहां पे ट्वेल्व एच टू ओ कर दिया और सिक्स सी ओ टू कर दिया, C six H twelve O six कर दिया और साथ में यहां पर सिक्स ओ टू और अलग से सिक्स एच टू ओ लिख दिया। तो इससे यह पता चल रहा है कि यहां बारह ऑक्सीजन है और यहां भी मेरे पास क्या है, अगर आप देखो ध्यान से, कहां गया, कहां गया, ये रहा है, यहां भी मेरे पास क्या है, बारह ऑक्सीजन है। तो ये उन्होंने क्या की, इक्वेशन करेक्ट की। तो जो सही इक्वेशन है वहां पर मुझे ट्वेल्व एच टू ओ से लेना पड़ेगा। क्या ये समझ में आ रहा है क्यों लेना पड़ेगा? क्योंकि अगर मैं छह लूंगा तो यहां पर बारह ऑक्सीजन है और सारी की सारी ऑक्सीजन कहां से आ रही है, सारी की सारी ऑक्सीजन पानी से आती है। तो ये इस तरीके से उन्होंने इक्वेशन करेक्ट करी किसकी, photosynthesis की। तो मेरे पास यहां दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनके काम से दिमाग ब्लॉक हो जाता है कई बार लंबा जब हम पढ़ते हैं। पॉइंट ये है कि वैन नील एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे, वो बैक्टीरियल photosynthesis पे काम कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हाइड्रोजन सिर्फ पानी से नहीं आती, कुछ बैक्टीरिया में एच टू एस से भी आती है। इससे यह साबित हो रहा है कि जो भी ऑक्सीजन है वो हमेशा किससे आएगी, पानी से आएगी, ठीक है, क्योंकि पानी टूटता है। इन्होंने यूज की रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक। इससे साबित भी करके दिखाया कि अगर मैं रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन लेता हूं तो वो हमेशा किसमें मिलता है, पानी में, sorry as a by product मिलता है। इसके बाद उन्होंने इस इक्वेशन को ठीक किया, क्योंकि यहां पर जो ऑक्सीजन है बारह है पर यहां पर छह है। इससे यह हो रहा था कि इस कार्बन डाइऑक्साइड की ऑक्सीजन आ रही थी, नहीं, ऑक्सीजन हमेशा किससे आएगी, पानी से। क्या यहां तक ठीक है, बताओ?
चलिए आगे डिस्कस करते हैं बेटा। अब हम लोग इस चैप्टर के अगले पार्ट में आ गए जहां पर हमें यह सीखना है कि PHOTOSYNTHESIS कहां होती है। ठीक है, आपने अभी तक एक्सपेरिमेंट पढ़ लिए जिनसे यह साबित हो गया कि भाई PHOTOSYNTHESIS के लिए किन किन चीजों की जरूरत है, और PHOTOSYNTHESIS में या तो ऑक्सीजन बनती है या स्टार्च बनती है। अगर मैं आपसे पूछूं कि PHOTOSYNTHESIS कहां होती है प्लांट में, तो आपके पास एक सीक्वेंस होना चाहिए कि PHOTOSYNTHESIS हमारे पास ग्रीन प्लांट्स में होती है। ग्रीन प्लांट्स में भी कहां पर हो रही है? मेनली लीफ पर। लीफ में खास तरह के सेल्स होते हैं, मीजोफिल सेल्स। जो सेल्स हमारे पास लीफ में जिनमें PHOTOSYNTHESIS होती है उन्हें क्या बोलते हैं? मीजोफिल सेल्स कहते हैं। और फिर उसके अंदर भी क्लोरोप्लास्ट में होती है। तो हमने क्या किया है, लोकेशन ऑफ PHOTOSYNTHESIS की बात करी है और उसमें हम ये देख रहे हैं कि ये क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर है। तो क्लोरोप्लास्ट में ये आउटर मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, उसके बाद मेरे पास ये इनर मेम्ब्रेन है। थोड़ा सा स्ट्रक्चर के बारे में बता देते हैं। यहां पर मेरे पास जो, जो, अ, मैट्रिक्स है, लिक्विड है, उसे हम स्ट्रोमा कहते हैं। इसमें एंजाइम्स होते हैं। अच्छा, इसमें एंजाइम्स जो होते हैं वो डार्क रिएक्शन के होते हैं। किसके होते हैं? डार्क रिएक्शन के, ठीक है। अब ये जो है इसे हम मेम्ब्रेनस सिस्टम कहते हैं। जैसे मान लो ये जो स्ट्रक्चर है ये, इसको थाइलाकॉइड कहते हैं। तो ये जो बन गया इसको हमने क्या बोल दिया? थाइलाकॉइड बोल, बोल दिया। और ये जो एक पूरा है इसे ग्रैनम कहते हैं, बहुत सारे थाइलाकॉइड को। तो इसलिए इस थाइलाकॉइड को क्या नाम दे दिया? ग्रैनल। जैसे 1 2 3 4, ये थाइलाकॉइड को हमने ग्रैनम कह दिया। तो ये वाला थाइलाकॉइड क्या कहलाएगा? ग्रैनल थाइलाकॉइड कहलाएगा। सही है सर। ये वाला जो थाइलाकॉइड है इसे हम स्ट्रोमल लैमेली कहते हैं। स्ट्रोमल लैमेली, लैमेली मतलब मेम्ब्रेन, ठीक है। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि जब हम क्लोरोप्लास्ट की बात करते हैं, क्लोरोप्लास्ट की बात करते हैं तो उसमें हमारे पास दो पार्ट है। एक है हमारे पास स्ट्रोमा। तो स्ट्रोमा में मेरे पास एंजाइम होते हैं किसके? एंजाइम होते हैं डार्क रिएक्शन के। इसके अलावा क्या होता है मेरे पास? यहीं पर शुगर फॉर्म होती है। इसके अलावा इसका अपना डीएनए होता है, अपना राइबोसोम भी होता है। तो ये चीजें भी मेरे पास किसमें होती है? स्ट्रोमा में। और अगर हम बात करते हैं मेम्ब्रेन सिस्टम की, मेम्ब्रेनस सिस्टम की, मेम्ब्रेनस सिस्टम का मतलब होता है मेम्ब्रेन। जैसे ये मेम्ब्रेन लिपिड बाइलेयर की है, लिपिड बाइलेयर समझ में आता है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, वैसे ही ये मेम्ब्रेन लिपिड बाइलेयर है, सोचो। तो ऐसे ही ये वाली मेम्ब्रेन भी लिपिड की बनी हुई है, इसे हम मेम्ब्रेनस सिस्टम कहते हैं। इसमें मेरे पास कौन-कौन से थाइलाकॉइड आ जाते हैं? स्ट्रोमल, स्ट्रोमल लैमिली, और साथ के साथ क्या आ जाते हैं? ग्रेनल थाइलाकॉइड आ जाते हैं। अब आपको यह समझना पड़ेगा कि ये जो थाइलाकॉइड मैंने यहां लिखे हैं इनके ऊपर पिगमेंट लगे रहते हैं जो लाइट रिएक्शन कराते हैं। तो आपको यह ध्यान रखना है कि यहां पर हमारे पास पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? पिगमेंट्स। अब सवाल यह उठता है कि ये जो पिगमेंट्स हैं ये क्या हमें ये जो पिगमेंट्स इस पे लगे हुए हैं, क्या ये एक एक पिगमेंट मिलता है या किसी ग्रुप में मिलता है? तो आपको ये करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि हमारे पास ये जगह स्ट्रोमा है, स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन होता है और इस मेम्ब्रेन पर मेरे पास लाइट रिएक्शन होता है। इसे हम मेम्ब्रेनस सिस्टम कहते हैं, स्ट्रोमल लेमिली और ग्रेनल थाइलाकॉइड है। यहां पर आपको समझना पड़ेगा कि पिगमेंट जो होते हैं वो एक ग्रुप में होते हैं और उस ग्रुप के साथ हम लोग वर्ड यूज कर देते हैं फोटोसिस्टम। क्या वर्ड यूज करते हैं? फोटोसिस्टम। तो आपके पास जो ग्रेनल थाइलाकॉइड है उस पर PS2 और PS1 photosystem 1 होता है और स्ट्रोमल लेमिली पे सिर्फ PS1 होता है। ये स्ट्रोमल लेमिली इस पे सिर्फ PS1 होता है, ग्रेनल वाले पे PS2 PS1 होता है। अब अभी तक आपको यह समझ में आ गया बेटा यहां पे कि मेरे पास जो क्लोरोप्लास्ट है उसके अंदर डिवीजन ऑफ लेबर होती है। डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब क्या है कि photosynthesis में लाइट और डार्क रिएक्शन की लोकेशन, काम को बांट दिया गया है। लाइट रिएक्शन थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पर होता है और डार्क रिएक्शन यहां स्ट्रोमा में होता है। इसे हम क्या बोलते हैं? डिवीजन ऑफ लेबर कहते हैं। तो डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब है हमारे पास लोकेशन अलग-अलग है, डिफरेंट लोकेशन है किसकी? Different location of light and dark reaction. क्या इतनी बात समझ में आ गई है? लाइट और डार्क रिएक्शन की डिफरेंट लोकेशन है। आगे की बात कर लेते हैं। तो हमें समझ में आ गया कि photosynthesis की जो लोकेशन है वो क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट है। मेम्ब्रेन वाले जो स्ट्रक्चर है उसमें मेरे पास स्ट्रोमल लेमिली है जिसकी हम बात कर रहे हैं, और उसके अलावा हमारे पास ग्रेनल थाइलाकॉइड है, और हमारे पास क्या है, ग्रेनल थाइलाकॉइड और स्ट्रोमल लेमिली को मिलाकर हमने नाम दिया है, ठीक है sir. Location of light reaction यही थाइलाकॉइड, थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन है ना, उस पर पिगमेंट अटैच होते हैं, उस पर क्या है मेरे पास पिगमेंट अटैच है, ये हमने पढ़ा। और डार्क रिएक्शन की लोकेशन क्या है, स्ट्रोमा, वहां पर उसके एंजाइम होते हैं। इसी को हम डिवीजन ऑफ लेबर कह रहे हैं। अब आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि डार्क रिएक्शन क्या होता है बेटा, जिसमें शुगर बनती है। डार्क रिएक्शन का यह मतलब नहीं होता कि वो रात में होता है। डार्क रिएक्शन का मतलब है कि वो नाइट में नहीं होता, but it require product of light reaction. उसे डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए, it require product of light reaction. उसे लाइट रिएक्शन का क्या चाहिए, प्रोडक्ट चाहिए होता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो डार्क रिएक्शन जो है वो नाइट में नहीं होता, पर उसे प्रोडक्ट चाहिए किसका, लाइट रिएक्शन का उसको प्रोडक्ट चाहिए। क्या इतनी बात समझ में आ गई? अब जरा ये चीज देखो बेटा, ये मेरे पास सेल है, ये मेरे पास क्या है, सेल है, ठीक है। अब इस सेल में मेरे पास, ध्यान से सुनना बेटा, इस सेल में मेरे पास ये क्लोरोप्लास्ट है अगर आप देखोगे इवनिंग में, इवनिंग में क्लोरोप्लास्ट ऐसे लगे रहते हैं पैरेलल टू मेम्ब्रेन, और यहां पर लगे रहते हैं परपेंडिकुलर टू मेम्ब्रेन, मतलब इस तरीके से लगे रहते हैं। यही एनसीईआरटी ने बोला है। तो हम लगभग एनसीईआरटी सारी कवर कर रहे हैं। आपको ये समझना पड़ेगा कि क्लोरोप्लास्ट की जो पोजीशन है इवनिंग में देख रहे हो, जब लाइट ऐसे आती है तो पैरेलल लगे रहते हैं और आफ्टरनून में, आफ्टरनून में ऐसे लगते हैं। क्या यहां तक समझ में आ गई? तो अभी हमने ये सीखा है कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर PHOTOSYNTHESIS होती है। लाइट रिएक्शन में क्या होता है, एटीपी बनता है, एनएडीपीएच बनता है और ऑक्सीजन बनती है। लाइट रिएक्शन थाइलाकोइड की मेम्ब्रेन पर होती है। उसको कराने के लिए पिगमेंट जो है वो फोटो सिस्टम की फॉर्म में होते हैं। ग्रैनल थाइलाकोइड पर PS1, PS2 दोनों होता है और स्ट्रोमल लैमेली पे सिर्फ PS1 होता है। यहां तक मुझे लग रहा है आपको बात समझ में आ गई है। अब यहां से हम आगे जाएंगे और हम आज बात करेंगे सबसे पहले लाइट रिएक्शन की। ठीक है, हम बात करने वाले हैं लाइट रिएक्शन की। इसमें जो टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगा, सबसे पहला टॉपिक मैं जो पढ़ाने वाला हूं वो पढ़ाऊंगा पिगमेंट क्या होते हैं। आज आपको पिगमेंट का एक नया नजरिया देंगे जिससे आप सोच पाएंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। ठीक है, उसके बाद हम पिगमेंट के एग्जांपल्स बताएंगे, पिगमेंट कैसे फंक्शन करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, फिर मैं फोटो सिस्टम का कॉन्सेप्ट बताऊंगा, फिर मैं फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन बताऊंगा। इस तरीके से हम मूव करने वाले हैं लाइट रिएक्शन में। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं व्हाट इज पिगमेंट। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं व्हाट इज पिगमेंट, पिगमेंट क्या है, ठीक है, पिगमेंट क्या है, तो आप में से बहुत सारे बच्चों का आंसर यह होगा कि यार सर पिगमेंट जो होता है वो कलर होता है। पिगमेंट क्या होता है, कलर होता है। आप में से बहुत सारे बच्चों का यह आंसर होगा, पर मैं क्लियर करता हूं बेटा, पिगमेंट ऐसा नहीं कि हम कह सकते हैं सिर्फ कलर होता है, नहीं। पिगमेंट क्या होता है, जैसे कि आप में से बहुत सारे बच्चे समझते रहे हैं कि बचपन से आपको पढ़ाया गया है कि यार लाइट जो, जो PHOTOSYNTHESIS होती है ना, वो एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें कहीं ना कहीं लाइट एनर्जी कन्वर्ट होती है किसमें, कहीं ना कहीं लाइट एनर्जी से हम खाना बनाते हैं। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है, आपने पढ़ा भी है लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक, जिसमें हम ये कहते हैं कि भाई एक एनर्जी दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो सकती है, क्रिएट नहीं कर सकते। तो कहीं ना कहीं आपको ये समझना पड़ेगा कि प्लांट के अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जो लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सके। इसी को लेकर हमारे पास प्लांट्स ने केमिकल इवॉल्व किया जिसका नाम पिगमेंट होता है। पिगमेंट में कलर इसलिए होता है क्योंकि वो उस वेवलेंथ में मतलब वो दिखते, रिफ्लेक्ट करते हैं जो कलर उसमें दिखता है। पर पिगमेंट एक्चुअल में क्या होता है बेटा, पिगमेंट एक ऐसा केमिकल कंपाउंड होता है जिसपे अगर लाइट पड़े तो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं बताओ? मैं ये कह रहा हूं बेटा आपको, पिगमेंट एक ऐसा केमिकल कंपाउंड होता है जिसपे अगर लाइट पड़े और उसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है, तो कहीं ना कहीं पिगमेंट वो कंपाउंड है जो लाइट एनर्जी से केमिकल एनर्जी बना सकते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं पिगमेंट को डिफाइन करूं तो मैं कहूंगा पिगमेंट क्या होते हैं बेटा, pigment are chemical compound, जो क्या कर सकते हैं, विच कैन एक्साइट इलेक्ट्रॉन, जो क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर सकते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो पिगमेंट वो केमिकल कंपाउंड है जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर सकते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि जैसे ये पिगमेंट है, ठीक है सर, और इस पर कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ मिली, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ, ऐसा नहीं रेंज, तो excite electron at fix wavelength, तो किसी फिक्स वेवलेंथ पर वो हमारे पास क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट करेंगे। इन्हें हम क्या बोलते हैं, पिगमेंट्स कहते हैं। तो पिगमेंट वो केमिकल कंपाउंड है जिन्होंने इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर दिया। इन्होंने क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर दिया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? सोचो। हाँ सर ठीक है। तो इससे होगा क्या, मतलब ये तो बात समझ में आ रही है कि पिगमेंट्स आर केमिकल कंपाउंड जो एक fix wavelength, what is fix wavelength, मान लो 500 नैनोमीटर, उस पर अपने इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर लेते हैं। ठीक है सर, उससे क्या होगा, उससे क्या होगा हम बात कर लेते हैं। देखो अगर मैं आपसे कहूँ पिगमेंट तो आपको समझ में आ गया क्या होता है, तो आफ्टर इलेक्ट्रॉन एक्साइटेशन क्या होता है, ध्यान से देखना। आफ्टर इलेक्ट्रॉन एक्साइटेशन होता क्या है, जरा देखते हैं, पूरा प्रोसेस समझते हैं। मान लो ये मेरे पास एक पिगमेंट है, ठीक है सर, इस पिगमेंट पर मेरे पास ये क्या पड़ी, लाइट एनर्जी पड़ी है ना, ऐसे एक वेवलेंथ आ गई, इसका इलेक्ट्रॉन बाहर चला गया, मतलब पिगमेंट का इलेक्ट्रॉन आउटर ऑर्बिटल में चला गया। तो हमने पढ़ा, हमने लिखा कि पहले लाइट आई, ठीक है, उसके बाद मेरे पास क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गया। अब ये जो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है ये वापसी ग्राउंड स्टेट पर आना चाहता है या ये किसी दूसरे पिगमेंट को मिल जाता है। तो आपको ये समझना पड़ेगा, ध्यान से सुनना पड़ेगा कि जो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है, एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है वो क्या करता है, tend to come at ground state, come at ground state, वो वापसी आना चाहता है। जब वो वापसी आना चाहता है तो वो क्या करेगा, इट रिलीज, वो रिलीज करेगा क्या, लाइट रिलीज कर सकता है, हीट रिलीज कर सकता है, या, या वो क्या कर सकता है, एनर्जी दे सकता है दूसरे पिगमेंट को। एनर्जी देगा किसको, टू अदर पिगमेंट। मेरी बात समझना ध्यान से, मैं क्या पढ़ा रहा हूं आपको, मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से समझना। हमारे पास पिगमेंट क्या काम करते हैं, उनके इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गए, वो इलेक्ट्रॉन वापसी आना चाहते हैं ग्राउंड स्टेट पर। जब वो इलेक्ट्रॉन वापसी आते हैं, आते हैं या नहीं आते हैं, पर नॉर्मली समझो जब भी इलेक्ट्रॉन केमिस्ट्री में पढ़ाया जाता है, वापसी आता है, तो वो लाइट हीट वगैरह रिलीज करता है। तो वो चार चीजें कर सकता है, वो लाइट रिलीज कर सकता है, हीट रिलीज कर सकता है, दूसरा वो वो एनर्जी निकाल सकता है जो दूसरा पिगमेंट एब्जॉर्ब कर ले, फोर्थ क्या कर सकता है, वो कुछ केमिकल रिएक्शन करा देगा उस एनर्जी से।
केमिकल रिएक्शन परफॉर्म करेगा। और आपको पता होना चाहिए ऐसा केमिकल रिएक्शन जो लाइट एनर्जी से हो उसे फोटोकेमिकल रिएक्शन कहते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो आपने एक बात सीखी कि भाई जब इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है पिगमेंट का, वो जब वापसी आता है उससे लाइट, हीट या वो एनर्जी किसी दूसरे पिगमेंट को मिल सकती है या उस एनर्जी से कुछ केमिकल रिएक्शन करा सकते हैं। हमारे सिलेबस में, हमारे सिलेबस में सिर्फ आखिरी के दो हैं, तीन आवर सिलेबस क्या है ध्यान से सुनना। हमारे सिलेबस में जो हम पढ़ाते हैं आपको बायो में, हम ये कहते हैं कि जो पिगमेंट है, पिगमेंट ने क्या किया, अपना इलेक्ट्रॉन एक्साइट किया और वो जो एनर्जी रिलीज हुई, वो जो एनर्जी रिलीज हुई वो एनर्जी या तो किसी दूसरे पिगमेंट को मिल गई, एब्जॉर्ब बाय अदर पिगमेंट, या दूसरा ऑप्शन क्या है, कुछ केमिकल रिएक्शन हो गया। हमारे सिलेबस में आखिरी के दो ऑप्शन होते हैं, ये वाले, ये दोनों ऑप्शन होते हैं। तो हम यही चीज आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं यहां पर कि भाई पिगमेंट एक ऐसा कंपाउंड है जिसके इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर जब वापसी आते हैं वो एनर्जी रिलीज होती है, वो किसी दूसरे पिगमेंट को मिल सकती है या, या वही एनर्जी से कुछ केमिकल रिएक्शन होते हैं। और ऐसे केमिकल रिएक्शन जो लाइट एनर्जी से होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, फोटोकेमिकल रिएक्शन। तो मोटा मोटा हमें आइडिया लग गया कि मान लो ये मार्कर एक पिगमेंट है, इस पर एक फिक्स वेवलेंथ मान लो 500 नैनोमीटर से इसके इलेक्ट्रॉन एक्साइट होंगे, जब वो इलेक्ट्रॉन वापसी आएंगे या डाउन हिल कहीं भी आ रहे होंगे, उससे जो, अ, एनर्जी मिलेगी वो दूसरे पिगमेंट को मिल सकती है। ठीक है, ये ठीक है, या उससे एनर्जी से इसी के साथ कुछ एंजाइम जुड़ा होगा, केमिकल रिएक्शन करा देंगे। तो इसका मतलब मैंने यहां पर दो बातें बोली कि पिगमेंट कैसे काम करेगा। First, pigment after excitation can give energy to other pigment, किसी दूसरे पिगमेंट को अपनी एनर्जी दे सकता है। ठीक है सर, बहुत बढ़िया है। तो हम यहां पर एक बात और समझते हैं, energy is inversely proportional to lambda. इसका मतलब यह हो गया कि अगर मेरे पास ये दो पिगमेंट है, चलो तीन लिख लेते हैं, एक पिगमेंट ये, एक पिगमेंट ये है। अगर मेरे पास, ध्यान देंगे, अगर मेरे पास इस पिगमेंट ने 500 नैनोमीटर पर अपने इलेक्ट्रॉन एक्साइट किए हैं, ये वाला 490 नैनोमीटर एब्जॉर्ब कर सकता है और ये वाला कर सकता है 510 नैनोमीटर। अब आप मुझे बताओ, इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके जब वापसी आएगा तो क्या रिलीज होगी? एनर्जी रिलीज होगी। वो एनर्जी ज्यादा वेवलेंथ को मिलेगी या कम वाले को मिलेगी? कम वाले को नहीं मिल सकती, इसको मिलेगी। क्योंकि क्या होता है बेटा, हम यहां पर समझते हैं कि जब ये वेवलेंथ आई, इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ और फिर जब वापसी आया तो एनर्जी घट जाती है। तो हम ये समझते हैं कि as एज एनर्जी डिक्रीज करेगी तो मेरे पास क्या होगी, लैम्डा बढ़ जाएगा। इसका मतलब क्या है कि पिगमेंट हमेशा जब भी अपनी एनर्जी किसी दूसरे एक पिगमेंट को देगा, मतलब क्या है, जब ये पिगमेंट किसी दूसरे पिगमेंट को एनर्जी देगा हमेशा ज्यादा वेवलेंथ वाले को देगा। ये बात समझ में आ गई है? क्योंकि क्या होता है, एनर्जी घट जाती है, तो जब एनर्जी डिक्रीज हो गई तो वेवलेंथ बढ़ जाएगी। तो pigment always always give energy, energy किसको देगा, टू हायर वेवलेंथ, उसको देगा जो ज्यादा वेवलेंथ पे एब्जॉर्ब करता है। क्या ये वाली बात आपके दिमाग में चली गई कि नहीं, बताओ, सोचो। हाँ सर ये वाली बात चली गई। तो हमने यहां पर यह समझा, हमने यहां पर यह समझा कि मान लो कोई पिगमेंट है जो 400 नैनोमीटर पे एब्जॉर्ब करता है, तो वो कभी भी अपने से कम वाली वेवलेंथ को नहीं दे सकता अपनी एनर्जी। क्यों नहीं दे सकता? वो अपना इलेक्ट्रॉन एक्साइट करेगा, जब इलेक्ट्रॉन वापसी आएगा तो जो एनर्जी रिलीज होगी हमेशा ज्यादा वाले पर जाएगी। मुझे लग रहा है मेरी बात आपको क्लियर हो गई। सर आपने एक तो बताया था कि वो एक पिगमेंट दूसरे पिगमेंट को देगा, दूसरा क्या था सर? दूसरा यह था कि pigment can have, can have, can have some enzyme, कुछ पिगमेंट पे एंजाइम हो सकते हैं, किस लिए? To perform some chemical reaction. ऐसे केमिकल रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? फोटोकेमिकल रिएक्शन बोलते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बोलो, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जल्दी बताओ बेटा, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जल्दी जल्दी बोलो। ठीक है, आ रही है सर। तो अब जरा क्या करते हैं बेटा, ध्यान सुनेंगे। मैं पिगमेंट के एग्जांपल्स पे बाद में जाऊंगा, पर मैं नाम चलो लिख देता हूं, कुछ नाम लिख देता हूं। आपके सिलेबस में मेरे पास क्लोरोफिल होते हैं। क्लोरोफिल देखने में कैसा होता है? सेंटर में मैग्नीशियम होता है, ऐसे चार नाइट्रोजन होती है, है ना, और फिर इन नाइट्रोजन पर ऐसे कार्बन की प्रॉपर रिंग बनती है ऐसे, और ये रिंग आपस में ऐसे जुड़ी रहती है, चारों पे बनती है, यहां भी बनेगी, ये जुड़ी रहती है, फिर एक से ऐसे पूरा चेन आती है। तो क्लोरोफिल जो होता है उसकी मेरे पास दो टाइप पढ़नी है हाइयर प्लांट में, है ना, उसकी कोई बहुत डिटेल नहीं पढ़नी। एक होता है क्लोरोफिल ए और एक होता है क्लोरोफिल बी। बहुत सारी कोचिंग्स में इसके फॉर्मूले लिखवाए जाते हैं। मेरा यह मानना है कि अब ये नहीं आएगा, आपको सिर्फ कलर याद कर लो। ये मेरे पास ब्लू ग्रीन होता है और ये वाला ग्रीन येलो होता है। तो ये दो क्लोरोफिल की टाइप है हाइयर प्लांट्स में, लेकिन एल्गी में जाओगे तो वहां पर सी डी वगैरह भी होते हैं, ठीक है सर। अच्छा, उसके अलावा हमारे पास एक पिगमेंट होते हैं जिनको कैरोटीनॉइड्स कहते हैं। कैरोटीनॉइड्स जो होती है उसमें दो टाइप होती है, एक कैरोटीन होते हैं और एक जेंथोफिल होता है, ठीक है, कैरोटीन और जेंथोफिल होता है, ठीक है। एनसीईआरटी ने क्या किया है, इसी को कैरोटीनॉइड लिख दिया है, यहां तक समझ में आ रही है? ठीक है, तो ये भी पिगमेंट्स हो गए। तो मेरे पास आपके सिलेबस में इस चैप्टर में chlorophyll A, chlorophyll B, carotene और जेंथोफिल, ये चार पिगमेंट की बात करेगा। आपको ध्यान ये रखना है कि क्लोरोफिल के सेंटर में मैग्नीशियम और ऐसे चार नाइट्रोजन होती है, फिर एक चेन होती है ऐसे, ठीक है। और क्लोरोफिल और क्या नाम है हीम में क्या फर्क होता है, इनमें सिर्फ इतना स्ट्रक्चर होता है हीम में, और यहां मैग्नीशियम की जगह आयरन होता है, ठीक है सर। चलो आ जाओ, आपने पिछली कहानी जो बताई थी उस पर आते हैं। यहां से मैंने यह सीखा था, ध्यान सुनना, यहां से मैंने यह सीखा था कि जब भी किसी पिगमेंट पे लाइट पड़ती है उसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है, जब वो इलेक्ट्रॉन वापसी ग्राउंड स्टेट पर आता है इस पिगमेंट की एनर्जी दूसरे पे चली जाती है। एक ऑप्शन ये होता है। दूसरा, पिगमेंट क्या कर सकता है, कुछ केमिकल रिएक्शन कर सकता है। इसको थोड़ा सा हम प्रॉपरली एक अरेंजमेंट से समझाते हैं। मैंने क्या किया, आपको एक डायग्राम दिखाया जिसमें मैंने क्या किया, एक पिगमेंट बना दिया ऐसे, ठीक है, मैंने एक पिगमेंट बना दिया ये, ठीक है, उसके अराउंड मैंने कुछ पिगमेंट्स और बना दिए, ये रे, ठीक है, और कुछ पिगमेंट्स बना दिए, और कुछ पिगमेंट्स बना दिए, ये ये कुछ पिगमेंट्स बना दिए। अब मैं क्या कर रहा हूं, इस पर वेवलेंथ लिखने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना मैं क्या कर रहा हूं। मान लो यहां से 500 लिख दिया, यहां पे 510 लिख दिया, 530 लिख दिया, 550 लिख दिया, 560 लिख दिया, 570, 590, 600, 620, 630, 640, 660, और इसको मैंने लिख दिया, मान लेते हैं 680। इसको जो मैंने लिखा इसको मैंने 680 लिख दिया। ये समझ में आ रहा है? अब मैं जो क्या करने जा रहा हूं सुनो ध्यान से। ये जो ग्रुप ऑफ पिगमेंट्स है इसमें मान लो ये मेरे पास क्लोरोफिल बी है, ये मेरे पास कैरोटिनॉइड है, और ये मेरे पास क्या है, जेंथोफिल है। मान लेते हैं ये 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 जेंथोफिल है और ये मेरे पास क्या है, कैरोटिनॉइड है। मेरी बात समझने की कोशिश करना। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि फंक्शन के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू फंक्शन हम क्या करते हैं, पिगमेंट को दो ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं, दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं, ठीक है। एक को हम कहते हैं रिएक्शन सेंटर, एक को हम क्या बोलते हैं, रिएक्शन सेंटर, दूसरे को हम बोलते हैं एंटीना, ठीक है। रिएक्शन सेंटर पे एंजाइम प्रेजेंट होता है, जो मैंने बताया ना कि एंजाइम प्रेजेंट होता है रिएक्शन कराने के लिए। एंटीना क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं, transfer energy to other pigment, energy to other pigment. ये समझ में आ रही है? अब जरा समझने की कोशिश करेंगे। मेरे पास मान लो सनलाइट आ रही है, पूरी रेंज आती है ऐसे, तो इस 500 वाले को मान लो सनलाइट की 500 वेवलेंथ मिली, इसने अपना इलेक्ट्रॉन एक्साइट किया, जब ये अपनी एनर्जी देगा तो अपने से ज्यादा वाले को देगा, 510 वाले को इसने अपनी एनर्जी दे दी। 510 वाले को सन से भी आ रही है लेकिन 500 वाले से भी आ रही है, 510 ने 530 को दे दी, 530 ने 550 को, ऐसे करके ये अपने से ज्यादा वेवलेंथ वाले पर क्या भेजते रहेंगे, एनर्जी भेजते रहेंगे। 600 वाला सन से भी करेगा लेकिन अपने से कम वाले से भी एब्जॉर्ब करेगा। तो आपको यह समझ में आएगा कि हमारे पास क्या होता है, जब हम बात करते हैं क्लोरोप्लास्ट, वहां पर पिगमेंट ऐसे रेंडमली फेंके हुए नहीं होते। पिगमेंट क्या करते हैं, खुद को ऐसे अरेंज करते हैं कि एक मेन पिगमेंट होता है जो हमेशा क्लोरोफिल ए होता है, इसे हम रिएक्शन सेंटर कहते हैं। रिएक्शन सेंटर की खास बात क्या होती है, यह वेवलेंथ ट्रांसफर नहीं करता, इसके पास एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। किस लिए एंजाइम प्रेजेंट होते हैं, ध्यान सुनेंगे, एंजाइम प्रेजेंट होते हैं किस लिए, रिएक्शन कराने के लिए। और यह हमेशा हाईएस्ट वेवलेंथ और लोवेस्ट एनर्जी पे काम करता है। हाईएस्ट वेवलेंथ और हम लिख सकते हैं लोवेस्ट एनर्जी पे काम करता है, क्योंकि आप देखो इसके बाद वेवलेंथ यहां चली जाएगी। तो आपने क्या सीखा, आपने ये सीखा कि हमारे पास टोटल चार तरह के पिगमेंट होते हैं, chlorophyll A, chlorophyll B, carotene, xanthophyll या कैरोटीनॉइड ज़ैंथोफिल। क्लोरोफिल ए हमेशा रिएक्शन सेंटर होगा जो किसी अरेंजमेंट की हाईएस्ट वेवलेंथ पे काम करेगा। उस अरेंजमेंट का नाम होता है एलएचसी, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। तो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स जो है उसका मतलब है एक ऐसा सिस्टम जिसमें पिगमेंट्स हैं और वो लाइट को पकड़ते हैं। लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स में एक रिएक्शन सेंटर होता है जो हमेशा क्लोरोफिल ए होगा। एंटीना जो होते हैं वो क्लोरोफिल बी, कैरोटिनॉइड और जेंथोफिल होते हैं। इनका काम क्या होता है बेटा, सोचो, इनका काम होता है अपने से ज्यादा वेवलेंथ वाले को एनर्जी देना। हमेशा देखो बेटा मैंने क्या सिखाया था, ये अपने से ज्यादा वाले को देगा, ये अपने से ज्यादा वाले को देगा, ये भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट करेगा, फिर वापसी आएंगे तो अपने से ज्यादा वाले को। ऐसे करते करते फाइनली ये किस तक पहुंचा देते हैं एनर्जी, इस तक, रिएक्शन सेंटर तक। रिएक्शन सेंटर जो होता है वो सन से भी एब्जॉर्ब करता है, एंटीना से भी लेता है। और ये जो एंटीना है ये सन से भी लेगा, दूसरे एंटीना से भी लेगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो हमने ये देखा बेटा कि जो पिगमेंट्स होते हैं फंक्शन को लेके, देखो अगर मैं वैसे बताऊं तो चार तरह के पिगमेंट है, फंक्शन को लेकर वो दो तरीके से अरेंज होते हैं। पहला एक रिएक्शन सेंटर जो हाईएस्ट वेवलेंथ पे काम करता है, दूसरे होते हैं एंटीना जो अपनी सारी वेवलेंथ इकट्ठा करके किसको दे देते हैं, रिएक्शन सेंटर को दे देते हैं। यहां पर कहानी यह है कि हर एक पिगमेंट के पास एंजाइम नहीं लग सकता, सिर्फ एक पिगमेंट के पास एंजाइम लगता है और सारे पिगमेंट अपनी एनर्जी इकट्ठी करके उस रिएक्शन सेंटर को देते हैं।
रिएक्शन सेंटर हमेशा क्लोरोफिल ए होगा, पर यह हो सकता है कि क्लोरोफिल ए यहां 680 वाला है, किसी और अरेंजमेंट में वो 700 नैनोमीटर वाला हो, पर होगा हमेशा क्लोरोफिल ए। क्या यह बात समझ में आ रही है? क्या यह बात क्लियर है? तो आपने यहां पर एक पॉइंट सीखा, आपने एक पॉइंट सीखा, पहला पिगमेंट आर केमिकल कंपाउंड, जब जिस पर कोई फिक्स वेवलेंथ पड़ेगी और वो क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन एक्साइट करेगा, उसके बाद वो अपने से ज्यादा वेवलेंथ वाले को एनर्जी दे सकता है। ऐसे पिगमेंट जो दूसरे पिगमेंट को देते हैं, इन सबको मिला के हम क्या नाम देते हैं, एंटीना। ये लिख दिया मैंने एंटीना, ठीक है। एक ऐसा पिगमेंट जिसके पास एंजाइम लगे रहते हैं जो कुछ केमिकल रिएक्शन कराते हैं, उन्हें रिएक्शन सेंटर कहते हैं, जो हमेशा क्लोरोफिल होता है। इन दोनों को मिला के हम नाम देते हैं लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है सर। तो हमने सबसे पहले आपको सिखाया कि pigments are present in form of light harvesting complex, सही है, यहां तक क्लियर है, बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं। अब हमने सीखा कि ठीक है सर, आपने हमें बता दिया लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, तो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स और फोटो सिस्टम क्या होता है। जैसे मैंने क्या किया, ध्यान देंगे, मैंने क्या किया, ये मैंने क्या किया है बेटा, ध्यान दो, ये देखो मैंने क्या किया, ये एक फोटो सिस्टम बना दिया, ठीक है, ये मैंने एक फोटो सिस्टम बना दिया, ठीक है, एक सेकंड देना, ठीक है बेटा, मैंने क्या किया, एक फोटो सिस्टम बना दिया यहां पे। देखो फोटो सिस्टम में क्या है, मेरे पास ये रिएक्शन सेंटर है, ठीक है, और मैंने क्या किया, ये वाले सारे पिगमेंट जो है ये एंटीना है, इनमें से कोई क्लोरोफिल बी, कैरोटिनॉइड और जेंथोफिल हो गया। तो मैंने क्या किया यहां पे समझना, ये हो गया एंटीना, ये हो गया रिएक्शन सेंटर। रिएक्शन सेंटर हमेशा क्लोरोफिल ए होगा, एंटीना में मेरे पास क्लोरोफिल बी, कैरोटिनॉइड और क्या हो सकते हैं, जेंथोफिल। यहां तक कोई डाउट है देख लो जल्दी से, यहां तक समझ में आ रहा है सर? ये तो अभी बनाया था आपने, ये इतने को लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स कह रहे हैं। अब इसके साथ कुछ और एंजाइम्स भी होते हैं और मेरे पास कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं ना। What are electron carrier? Electron carrier जैसे ये कंपाउंड है, इसको अगर आप इलेक्ट्रॉन दोगे, इसमें आयरन वायरन हो सकता है, तो क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन लेकर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, और जब ये इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ऐसे कंपाउंड को इलेक्ट्रॉन कैरियर कहते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं कि फोटो सिस्टम थोड़ी बड़ी यूनिट होती है, तो फोटो सिस्टम क्या होता है, उसमें मेरे पास लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, जिसमें मेरे पास क्लोरोफिल ए प्लस एंटीना होता है, उसके अलावा मेरे पास कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं, उसके अलावा मेरे पास क्या होते हैं, कुछ एंजाइम्स होते हैं। इन तीनों को मिलाकर एक बड़ी असेंबली, एक बड़ा स्ट्रक्चर बनता है जिसे फोटोसिस्टम कहते हैं। तो फोटोसिस्टम में हमारे पास लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स पिगमेंट्स है, इलेक्ट्रॉन कैरियर और कुछ एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। अब हमने ये देखा है बेटा कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था, आ, हम, हम ये मानते हैं इमरसन, एमरसन नाम के एक साइंटिस्ट थे। एमरसन ने क्या किया था, एक एक्सपेरिमेंट करके देखा। उन्होंने देखा कि जब वो 700 नैनोमीटर, ठीक है, जिसे हम रेड वेवलेंथ कहते हैं, उन्होंने जब वो एक सिंगल वेवलेंथ दी तो PHOTOSYNTHESIS डिक्रीज कर गई। PHOTOSYNTHESIS क्या हो गई, डिक्रीज कर गई। मेरी बात ध्यान से सुनना। जब उन्होंने 680 और 700 नैनोमीटर अलग-अलग दी, दोनों दी साथ में, तो उन्होंने देखा कि PHOTOSYNTHESIS क्या हो गई, इंक्रीज कर गई। इससे उनको यह पता चला कि भाई फोटोसिस्टम एक टाइप का नहीं होता। इससे यह प्रूव हो गया कि दो टाइप के फोटोसिस्टम होते हैं, टू टाइप ऑफ फोटोसिस्टम। एक होता है पी एस वन जो 700 नैनोमीटर पे काम करता है, और एक होता है पी एस टू जो 680 पर काम करता है। क्या मतलब हुआ, पी एस वन का रिएक्शन सेंटर 700 पे, पी एस टू का 680 पे। इसे हम बोलते हैं रेड ड्रॉप इफेक्ट। ये एनसीईआरटी में नहीं है, बस ये समझने के लिए है कि हमें कैसे पता कितने टाइप के फोटोसिस्टम होते हैं। एक होता है पी एस टू जिसका क्लोरोफिल ए 680 नैनोमीटर पे काम करता है, तो एंटीना उससे कम पे होंगे। एक होता है मेरे पास पी एस वन जिसका क्लोरोफिल ए 700 नैनोमीटर पे काम करता है। तो इन्होंने क्या किया, एमरसन ने क्या किया, पहले 700 नैनोमीटर देकर देखी तो उन्होंने देखा कि PHOTOSYNTHESIS घट गई। फिर उन्होंने क्या दिया, 680 और 700 दोनों दी, उन्होंने देखा कि PHOTOSYNTHESIS इंक्रीज हो गई। तो उससे पता चला कि मेरे पास दो अलग-अलग फोटोसिस्टम काम करते हैं और दोनों जब साथ काम करेंगे तभी PHOTOSYNTHESIS होती है, इसलिए दोनों साथ काम करने के बाद PHOTOSYNTHESIS इंक्रीज हुई। इसे उन्होंने बोला Emerson enhancement effect, Emerson enhancement effect. तो यहां से आपको पता चला कि फोटोसिस्टम दो टाइप के होते हैं, एक होता है फोटोसिस्टम 1 और एक होता है फोटोसिस्टम 2। देखने में कुछ ऐसा बना सकते हैं हम लोग, ठीक है सर। ये इसका, इसके कुछ अपने एंजाइम होंगे अलग, इसका अपना एक इला-, अलग इलेक्ट्रॉन कैरियर होगा जिसका नाम मैं आपको, आपको बताऊंगा फियोफाइटिन नाम से, फियोफाइटिन नाम का एक कैरियर हो सकता है। उसके बाद इसमें एक अपना रिएक्शन सेंटर होगा, ये रहा, ये क्लोरोफिल ए है। उसके बाद ये एंटीना है, ये सब क्या है, एंटीना। तो ये मेरे पास जो क्लोरोफिल ए है, ये वाला क्लोरोफिल ए ये 680 नैनोमीटर पे काम करता है, इसीलिए इस क्लोरोफिल ए का नाम है पिगमेंट 680, मतलब पी 680 जो है क्लोरोफिल ए का नाम है।
समझ में आ रहा है? यहां तक समझ में आ रहा है? अब ये फोटोसिस्टम टू है, इसमें हमारे पास ध्यान देंगे, इसमें हमारे पास ये दूसरा क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल ए है। ये वाला क्लोरोफिल ए 700 नैनोमीटर पे काम करता है, इसीलिए इसको लिखते हैं पी सेवन हंड्रेड। तो पी सेवन हंड्रेड एक क्लोरोफिल ए है। उसके अलावा यहां भी एंटीना होंगे, तो ये वाले एंटीना लेस देन 700 पे होंगे, ठीक है। इसके अपने एंजाइम अलग होंगे और इसके अलावा इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन कैरियर होगा। अब आप सुनो ध्यान से, पी एस वन पहले डिस्कवर हुआ था, आपने देखा हमने पहले वो वाली वेवलेंथ दी थी 700 वाले, डिस्कवर्ड फर्स्ट, इसलिए इसका नाम पी एस वन है। दूसरा ये डिस्कवर्ड सेकंड है, ये बाद में डिस्कवर्ड हुआ। इसका क्लोरोफिल ए 680 नैनोमीटर पे काम करता है, इसका क्लोरोफिल ए 700 नैनोमीटर पे काम करता है। तो इसके जो एंटीना होंगे वो किस पर होंगे, लेस देन 700, लेस देन 700 नैनोमीटर। इसके जो एंटीना होंगे वो किस पर होंगे, लेस देन 680 नैनोमीटर। यहां तक समझ में आ रही है कि नहीं बताओ, क्लियर है? तो ये आपको समझना पड़ेगा कि फोटोसिस्टम वन और टू दो तरह के फोटोसिस्टम मेरे पास कहां मिलते हैं, क्लोरोप्लास्ट में मिलते हैं। वन पहले डिस्कवर हुआ था, उसकी मैक्सिमम वेवलेंथ 700 है। टू बाद में डिस्कवर हुआ था, उसका क्लोरोफिल ए 680 पे काम करता है। मैं चाहता हूं कि आप एक टेबल देखो और उसके अराउंड बात करते हैं। एक बार जरा वो टेबल देखो, आपको इंपॉर्टेंट है वो टेबल। वो टेबल कैसे मैं बनाऊंगा आपको समझना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे उसे, आपको ये समझना पड़ेगा वो टेबल मैं कैसे बनाऊंगा। ध्यान दो, उस टेबल पे सबसे पहले मैं लिखूंगा यहां मान लो वेवलेंथ। ध्यान देना बेटा, टेबल में मैं यहां पर वेवलेंथ लिखना चाह रहा हूं, ठीक है। उसके बाद मैं लिख रहा हूं पी एस टू, ठीक है, यहां लिख रहा हूं पी एस वन, एक मिनट, ठीक है, क्लियर है। अब जरा देखो वेवलेंथ, ठीक है, अब जरा देखना, मान लो वेवलेंथ आती है 500 नैनोमीटर, पी एस टू काम करेगा, हां करेगा, और किसने एब्जॉर्ब करी है वेवलेंथ, एब्जॉर्ब बाय एंटीना। इसके एंटीना नहीं करी है, क्योंकि ये मैक्सिमम किस पे काम करता है, 680 पे, ये काम करता है 700 पे। तो 500 नैनोमीटर पे इसका एंटीना एब्जॉर्ब करके किसको दे देगा, 680 वाले को दे देगा। ऐसे ही पी एस वन काम करेगा, यस, और उसका भी कौन करेगा, एब्जॉर्ब बाय एंटीना। कौन एब्जॉर्ब करेगा, एंटीना एब्जॉर्ब करेगा। मान लो मैं लिख देता हूं 680 नैनोमीटर, उस पर यह एक्टिव होगा, यस, ये भी काम करेगा, यस, लेकिन 680 नैनोमीटर कौन एब्जॉर्ब करेगा, रिएक्शन सेंटर। कौन एब्जॉर्ब करेगा, reaction centre of P S two directly absorb करेगा। इसमें कौन एब्जॉर्ब करेगा, एंटीना।
Antenna of PS one absorb करेगा। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? सोचो। तो मैं आपको यह सिखा रहा हूं कि किस वेवलेंथ पर कौन सा फोटो सिस्टम काम करेगा। मान लो 685 नैनोमीटर, PS2 काम कर सकता है? नहीं, क्योंकि उसकी मैक्सिमम वेवलेंथ ये है। और इसमें PS1 काम करेगा? यस। कौन एब्जॉर्ब करेगा? एब्जॉर्ब बाई एंटीना। एंटीना होगा ना, 700 से कम पे एंटीना काम करता है इसका। फिर हम लिख, लिख देते हैं मान लो 700 नैनोमीटर, तो इस पे तो ये काम कर ही नहीं सकता। यस काम करेगा, रिएक्शन सेंटर एब्जॉर्ब करेगा, क्योंकि रिएक्शन सेंटर सन से भी कर सकता है, डायरेक्ट कर सकता है, और PS1। और अगर मैं 701 नैनोमीटर लिख दूं तो दोनों काम नहीं करेगा। तो आप ऐसे दिमाग लगा सकते हो कि कौन सी वेवलेंथ पे कौन सा फोटो सिस्टम काम करता है। PS2 680 और उससे कम पे काम करता है, PS1 700 और 700 से कम पे। अगर वेवलेंथ लेस देन 680 नैनोमीटर आती है तो दोनों फोटो सिस्टम काम करेंगे। क्या यह बात समझ में आ रही है? अगर वेवलेंथ हम लिख देते हैं यहां पर, अगर वेवलेंथ लेस देन 680 आती है, लेस देन क्या आती है 680, तो मेरे पास बोथ फोटो सिस्टम काम करेंगे, बोथ पीएस क्या होगा, एक्टिव होगा। क्या यह समझ में आ रही है? सोचो सोचो, क्या यह समझ में आ रही है? बिल्कुल आ रही है। अब आओ बेटा देखो, फोटो सिस्टम 1 एंड 2 की हमने बात कर ली है, उसके बाद हम आगे जाएंगे और इसके बाद का डिस्कशन करते हैं, ठीक है। हाँ, इसके बाद की बात करते हैं। अब देखो जरा क्लोरोप्लास्ट में फोटो सिस्टम देखते हैं। आपको बता दिया मैंने कि ये PS2 है और ये मेरे पास PS1 है और ये PS1 है। अब जरा सोच के बताओ, ये वाला थाइलाकॉइड कौन सा था? ग्रैनल। तो ग्रैनल वाले पर PS2 और PS1 दोनों होता है और स्ट्रोमल वाले पर सिर्फ PS1 होता है। ये स्ट्रोमल लैमेली है। मैं आपको अब क्या दिखाने वाला हूं, मैं आपको यह समझाऊंगा कि किस तरीके से लाइट रिएक्शन होता है, मैं आपको यह पढ़ाने वाला हूं। तो लाइट रिएक्शन में क्या होगा, मैं इन दोनों फोटो सिस्टम से काम कराऊंगा, इन दोनों फोटो सिस्टम को एक्टिव करके दिखाऊंगा कि कैसे फोटोसिंथेसिस का लाइट रिएक्शन होता है। अभी तक हमने लाइट रिएक्शन में यह पढ़ा कि पिगमेंट एक ऐसे केमिकल कंपाउंड होते हैं जिनके इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके वापसी जब आते हैं तो वो दूसरे पिगमेंट को मिलता है हायर वेवलेंथ पे, ऐसा एंटीना में होता है। अगर मेरे पास रिएक्शन सेंटर है तो रिएक्शन सेंटर में क्या होता है आप बताओ। रिएक्शन सेंटर जो होता है वो बेसिकली क्या करता है, रिएक्शन सेंटर जो होगा वो हाईएस्ट वेवलेंथ पे काम करता है। दो फोटो सिस्टम है, PS2 PS1, granal वाले पर ये होगा, स्ट्रोमल वाले पर सिर्फ PS1 होगा। यहां तक मुझे लग रहा है आपको बात समझ में आ गई। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम इलेक्ट्रॉन फ्लो पढ़ेंगे दोनों फोटो सिस्टम पे।
ये मैंने क्या किया है, जैसे ये थाइलाकॉइड था, यहां पर P S two, P S one था, ऐसे करके मैंने बना दिया। तो इस थाइलाकॉइड के अंदर की जगह को ल्यूमन कहते हैं। इधर देखो फिर से, इस थाइलाकॉइड के अंदर की जगह को ल्यूमन कहते हैं, दोनों के, इसके भी और इसके भी, दोनों, ये ल्यूमन कहलाता है। और ये जगह कौन सी है? स्ट्रोमल, स्ट्रोमा है, स्ट्रोमल नहीं स्ट्रोमल, स्ट्रोमा, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, इस तरीके से डायग्राम बनाया है पी एस टू का और पी एस वन का। ध्यान से देखना, इनके बीच में कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं, ये रहे, ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना। मान लो मैं ऐसे लिखता हूं, अगर लाइट लेस देन 680 नैनोमीटर आती है तो PS2 और PS1 दोनों एक्टिव होंगे। बताओ जल्दी से, PS2 एंड PS1 दोनों एक्टिव होंगे कि नहीं? सोचो, बोथ एक्टिव, दोनों हमारे पास क्या हो जाएंगे? एक्टिव हो जाएंगे। PS2 और PS1 दोनों हमारे पास एक्टिव हो जाएंगे अगर लाइट लेस देन 680 नैनोमीटर आती है। अब हमने क्या किया, सुनना ध्यान से, अब हमने क्या किया, हमने देखा कि इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गया। होता क्या है, हम चाह रहे थे कि इलेक्ट्रॉन वापसी इस पे आ जाए, पर क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स में काफी एनर्जी थी, वो इसको वापसी ना आकर इसको मिल जाता है। इसे हम नाम देते थे पीए। पीए की फुल फॉर्म है प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। जरा पूरी बात समझना, मैंने कहा है कि लाइट लेस देन 680 आई है, दोनों फोटो सिस्टम के इलेक्ट्रॉन एक्साइट होंगे। पॉइंट यह है कि इलेक्ट्रॉन एक्साइट, देखो ये मान लो फोटो सिस्टम है, तो सबसे पहले आपको पता है कि वेवलेंथ फाइनली रिएक्शन सेंटर पे आ गई। तो ये जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए हैं, इलेक्ट्रॉन एक्साइट किसके होंगे बताओ? एक्साइट होंगे किसके? रिएक्शन सेंटर के। तो रिएक्शन सेंटर के जो क्लोरोफिल ए है उसके फाइनली इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गए दोनों में, दोनों में क्लोरोफिल ए। इसमें कौन से वाला एक्साइट हुआ भाई? इसमें हुआ है 680 वाला। इसमें कौन सा हुआ होगा? इसमें हुआ होगा 700 वाला। मेरी बात समझ में आ रही है? दोनों के क्लोरोफिल ए के इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गए। होता यह है, जरा फोकस करना, देखो ये यहां PS2 है, यहां PS1 है। PS2 का भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट, PS1 का भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट। हमने आपको यह समझाया था कि एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन वापसी उसी पिगमेंट के पास आना चाहिए, लेकिन है क्या कि इलेक्ट्रॉन्स में काफी एनर्जी है, वो डायरेक्टली इस पिगमेंट के पास नहीं आ रहे, वो वहां से किसी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास चले गए जो थोड़ी सी कम एनर्जी, मतलब जो एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है। इसका नाम है प्राइमरी एक्सेप्टर। प्राइमरी एक्सेप्टर कौन सा पिगमेंट, खुद पिगमेंट होता है, उसका नाम होता है फियोफाइटिन। फियोफाइटिन किसका प्राइमरी एक्सेप्टर है? PS2 का।
ये क्या करता है, एक्सेप्ट करता है इलेक्ट्रॉन इन एक्साइटेड स्टेट। इसकी बात कर रहे हैं, इसकी, इसने एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन ले लिया, ठीक है। फियोफाइटिन है इसका नाम, पीएच लिख दिया। फियोफाइटिन से इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं प्लास्टोक्यूनॉन पे। नाउ पीक्यू की फुल फॉर्म है प्लास्टोक्यूनॉन, ये एक और पिगमेंट है। अब यहां से आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, जैसे मान लो इसके ये क्लोरोफिल ए का इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ था, उसकी बात कर रहा हूं, वो इलेक्ट्रॉन एक प्राइमरी एक्सेप्टर को मिला, वहां से वो लो एनर्जी की तरफ जा रहा है इलेक्ट्रॉन, इसको ना मिलने की बजाय वो चला गया पी एस वन पे, यहां पे चला गया। इसके बीच में देखो पी एस टू का इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ, प्राइमरी एक्सेप्टर को मिला, किसके प्राइमरी एक्सेप्टर को, पी एस टू के। वो इलेक्ट्रॉन आ तो डाउन हिल रहा है, मतलब हाई एनर्जी से लो पर आ रहा है, पर वो वापसी इस पर नहीं आ रहा, वो पी एस वन पे चला जाता है, ठीक है। और पी एस वन पे कैसे जा रहा है, डाउन हिल जा रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? डाउन हिल मतलब हाई एनर्जी से लो की तरफ, ठीक है। उसके बीच में कुछ ऐसे कैरियर्स हैं जिसमें ए प्लास्टोक्विनोन, ठीक है, उसके बाद साइटोक्रोम बी सिक्स एफ और इसका नाम है प्लास्टोसाइनिन। तो हमने यहां पर क्या क्या लिखा, देखो हमने लिखा है प्राइमरी एक्सेप्टर इसका फियोफाइटिन है, ये रहा, ये रहा, ठीक है। उसके बाद है प्लास्टोक्विनोन, ये रहा। फिर साइटोक्रोम, साइटोक्रोम क्या होता है, आयरन कंटेनिंग पिगमेंट होता है, बी सिक्स एफ हो गया, ये रहा। फिर पीसी का मतलब है प्लास्टोसाइनिन। उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन डाउनहिल जा रहे हैं ऐसे, डाउनहिल मतलब हाई एनर्जी से लो, और फाइनली किसको मिल गए, पी एस वन को। ऐसे ही इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट था, वो मिला है एफ ई एस को। Now what is F E S? F E S क्या है, प्राइमरी एक्सेप्टर है किसका सर, प्राइमरी एक्सेप्टर है किसका मेरे पास, पी एस वन का, ठीक है। उसके बाद वो मिला है एफ डी को। एफ डी क्या है सर, एफ डी है फेरोडेक्सिन। अच्छा फेरोडेक्सिन ये भी पिगमेंट है। उसके बाद वो इलेक्ट्रॉन किसको मिले हैं, सुनना ध्यान से, देखो ये एक कंपाउंड होता है एन ए डी पी, ठीक है। अगर मैं इसमें इलेक्ट्रॉन जोड़ूं और H plus दूं तो ये रिड्यूस हो जाएगा किसमें, एन ए डी पी एच में। लेकिन अगर ये ऑलरेडी एन ए डी पी प्लस हो यहां पर, मतलब एक इलेक्ट्रॉन कम है, तो दो इलेक्ट्रॉन और जब दो H plus दूंगा तो मैं इसको लिखूंगा एन ए डी पी एच और साथ में H plus, क्योंकि एक ही H plus जुड़ेगा, क्योंकि भाई एक इलेक्ट्रॉन तो इस प्लस चार्ज को बैलेंस करने में लग जाएगा इसमें से, और एक इलेक्ट्रॉन जुड़ेगा और एक H plus जुड़ पाएगा, ऐसे लिखेंगे। तो हमें यह समझ में आना चाहिए एफडी क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉन देता है किसको, एन ए डी पी प्लस को, और फाइनली मेरे पास क्या बन जाता है, एन ए डी पी एच बन जाता है, ये कंपाउंड बन गया, ठीक है। जरा पूरी बात ध्यान से सुनेंगे, क्या हो क्या रहा है।
अगर हम इस चित्र पर वापसी जाएं, हमें दिख रहा है कि क्लोरोप्लास्ट है, ये क्लोरोप्लास्ट पर थाइलाकॉइड पर PS2, PS1 दोनों लगे हुए हैं, यहां पर सिर्फ PS1 है। ग्रेनल थाइलाकॉइड पे हमने ये देखा, जब लाइट लेस देन 680 नैनोमीटर आएगी, दोनों के इलेक्ट्रॉन एक्साइट होंगे, दोनों के, इसका भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गया, इसका भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गया। जब दोनों के इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गए, एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन वापसी ग्राउंड स्टेट पर ना आकर पहले प्राइमरी एक्सेप्टर को मिलेगा और फिर डाउन हिल जा रहा है, मतलब हाई एनर्जी से लो की तरफ जा रहा है, और बीच में ये इलेक्ट्रॉन कैरियर्स हैं। Now what are electron carrier? मान लो मैं एक इलेक्ट्रॉन कैरियर हूं, यहां से इलेक्ट्रॉन लूंगा और आगे पास करूंगा, इसका मतलब मैंने इलेक्ट्रॉन लिया तो मैं रिड्यूस हो गया, आगे पास किया तो ऑक्सीडाइज हो गया। तो कहीं ना कहीं आपको यह समझना पड़ेगा कि ये इलेक्ट्रॉन जो है, ये इलेक्ट्रॉन जो है वो डाउनहिल मूव कर रहे हैं। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि हम क्या करेंगे, PS2 जो है, PS2 का इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ और वो किसने एक्सेप्ट किया, accepted by pheophytin, accepted by किसने किया, फियोफाइटिन ने एक्सेप्ट किया। उसके बाद क्या होगा, वो पास हो रहा है डाउनहिल, डाउनहिल का मतलब हाई एनर्जी टू लो, किसके थ्रू, थ्रू इलेक्ट्रॉन कैरियर्स, किसके थ्रू, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स। अब ये इलेक्ट्रॉन कैरियर्स कौन है, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स हैं, देखो PS2 से गया किसके पास, फियोफाइटिन, पीएच मतलब फियोफाइटिन, फिर गया प्लास्टोक्विनोन, फिर गया साइटोक्रोम B6F, फिर गया प्लास्टोसाइनिन, और फाइनली चला गया कहां पर, PS1 के पास। तो ये जो पूरी चेन बनी इसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन कहते हैं, एक तरीके से इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट की चेन बन गई। तो हमने यहां पर यह सीखा कि ठीक है, PS2 का इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर वो डायरेक्टली PS2 पर नहीं आया, वो एक प्राइमरी एक्सेप्टर को मिला और उसने उसे डाउनहिल हाई एनर्जी से लो एनर्जी की तरफ भेजा और किसको दे दिया, PS1 को दे दिया। PS1 का जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ था वो मिला FeS को, तो FeS किसका प्राइमरी एक्सेप्टर है, PS1 का। फिर मिला FD को, ये भी एक पिगमेंट है, ठीक है, ये भी एक पिगमेंट है जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है। और फाइनली, फाइनली क्या हुआ, NADP plus को मिला और उसने NADPH बना लिया। यहां पर एक एंजाइम काम करता है जो ये इसको बनवाता है। अब आप मुझे बताओ, NADP की रिडक्शन हो रही है, ऑक्सीडेशन हो रही है? खुद देखो, NADP plus पे हाइड्रोजन जुड़ना, रिडक्शन हो रही है। एंजाइम का नाम है फेरोडेक्सिन से इलेक्ट्रॉन आए और NADP को रिड्यूस कर दिया, तो फेरोडेक्सिन NADP रिडक्टेज, ये वो एंजाइम है जिसको शॉर्ट में FNR कहते हैं। ये वो एंजाइम है जो NADPH बनाता है, और वो एंजाइम किसके पास होना चाहिए, PS1 के पास। जैसे हमने कहा था ना कि फोटो सिस्टम में कुछ एंजाइम होंगे, ये देख बेटा PS1 में हमने कहा था ना कुछ एंजाइम होंगे, वो ये रहे, ये प्राइमरी एक्सेप्टर है, ये क्या FeS है PS1 में। PS2 में एंजाइम पानी तोड़ने वाला होगा और इलेक्ट्रॉन कैरियर क्या है, फियोफाइटिन हो सकता है। यहां तक समझ में आ गई कि नहीं बताओ? तो यहां से आपको यह समझ में आना चाहिए, फिर से देखेंगे, PS2 PS1, light less than 680 nanometre आई, दोनों के इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गए। एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन जो PS2 का था वो प्राइमरी एक्सेप्टर को मिला और एक एक चेन के थ्रू, जिसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन कह रहे हैं, इलेक्ट्रॉन हाई एनर्जी से लो की तरफ जा रहा है और फाइनली PS1 को मिल गया। आपको पता है PS2 और PS1 में PS1 की वेवलेंथ ज्यादा, एनर्जी कम है। यहां तक समझ में आ गया, ये क्लियर है। PS1 को मिल गया। अब जो PS1 को मिला है इलेक्ट्रॉन, है ना, और किसके थ्रू आया, PQCP। इसको याद करने का तरीका क्या है, फियोफाइटिन, प्लास्टोक्यूनॉन का Q, फिर प्लास्टो सर PQ, C का मतलब साइटोक्रोम B6F और प्लास्टोसाइनिन, PQCP, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है। ठीक है सर, अब आगे चलते हैं। आगे की कहानी ये है कि यार ये तो समझ में आ गया कि हमारे पास ये बीच में कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर आपने बना दिए, ठीक है। आपने ये भी बोला कि इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट होगा और वो इसको मिल गया, फिर यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां और यहां से यहां। ये मेरे पास, ध्यान देंगे, ये मेरे पास PS2 था और ये मेरे पास PS1 था, ठीक है। PS2 जो है वो काम किया है किस पे, वो काम किया है 680 पर, इसका क्लोरोफिल है, और इसका काम किया है 700 पर, ये भी ठीक है। पॉइंट ये है, अच्छा इनके नाम भी लिख देते हैं, ये है pheophytin, plastoquinone, cytochrome B six F, plastocyanin और ये PS1 आ गया। पॉइंट ये है, ध्यान से सुनना, पॉइंट ये है कि भाई इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके इस पे आ गया, ठीक है। इसका इलेक्ट्रॉन जो एक्साइट हुआ वो मिला किसको, FES को, फिर मिला FD को, और फाइनली मिल गया किसको, NADP plus को। और NADP plus ने क्या बना दिया, NADPH। और आपको एंजाइम का नाम पता है FNR। ये सारी बात समझ में आ गई। अब जरा बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना। PS2 का इलेक्ट्रॉन चला गया PS1 के पास और PS1 का इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी NADP plus को मिल गया। जरा समझो, जब लाइट पड़ी थी तो दोनों के इलेक्ट्रॉन एक साथ एक्साइट हुए थे। PS2 का इलेक्ट्रॉन आ गया PS1 के पास, पर PS1 जो है ये, इसका इलेक्ट्रॉन किसके पास है, NADP plus के पास, और NADPH आ गया, बन गया। क्या PS2 electron deficient नहीं हो गया? अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जो आदमी पहले से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है क्या उसके इलेक्ट्रॉन को दोबारा एक्साइट कर पाओगे? नहीं कर सकते। तो हम ये समझते हैं कि जो PS2 है, PS2 के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो मूव कर गए, मूव टू PS1, ठीक है, अब हम ये समझ रहे हैं कि PS2 जो है नाउ इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है उसको हम कहते हैं ऑक्सीडाइज स्टेट में है। इतनी केमिस्ट्री तुम्हें आती है, ठीक है, इतनी केमिस्ट्री तुम्हें आती है। तो PS2 जो है वो ऑक्सीडाइज स्टेट में है, वो क्या करेगा सोचो, वो क्या करेगा? PS2 break करेगा पानी को, क्या करेगा? ब्रेक करेगा वाटर को। पानी को तोड़ने को हम बोलेंगे ऑक्सीडाइज कर देगा पानी को। जब वो पानी को तोड़ देगा PS2, PS2 ने पानी को तोड़ दिया, जब उसने पानी को तोड़ा, यहां से पानी को तोड़ा तो यहां पर H plus आया और साथ में हाफ O2 आ गया। आप समझ पा रहे हो? पानी टूट गया, पानी टूट गया तो प्रोटॉन बने और ऑक्सीजन बनी, और जो साथ में दो इलेक्ट्रॉन बने वो इस PS2 ने ले लिए। क्यों ले लिए? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट था। तो उन्होंने पानी तोड़ा और उससे क्या कर लिया? इलेक्ट्रॉन निकाल लिए, एक्सट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन। अब पानी तोड़ने को हमने ब्रेकडाउन ऑफ वाटर, ये लाइट की वजह से हुआ है क्योंकि लाइट से इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए थे, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? फोटोलिसिस कहते हैं। और वो किसने करी है? बाई PS2 हुआ है। और किधर हुआ है देख बेटा, और हुआ किधर है, इधर देख, ये चीज समझ, वो हुआ इस साइड है, इधर की तरफ, मतलब ल्यूमन के अंदर प्रोटॉन बनेंगे, यहां, यहां हुआ है, ठीक है। इसको कहा फोटोलिसिस ऑफ वाटर। और इसके लिए मुझे दो आयन चाहिए होते हैं, Mn plus two और Cl minus. और ये कहां होता है? ल्यूमन के साइड होता है। ल्यूमन के साइड का मतलब इसके ल्यूमन के अंदर की तरफ होता है, और वहीं पर मेरे पास H plus form होते हैं। क्या ये बस बात समझ में आ रही है? तो हमने यहां पर यह देखा कि PS2 PS1 दोनों के इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए, PS2 के PS1 पे आ गए PQCP के थ्रू। और उस केस में क्या हुआ है, उस केस में क्या हुआ, PS2 electron deficient हो गया, उसने पानी को तोड़ा। क्या PS2 बिना इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हुए पानी तोड़ सकता था? नहीं, जब तक उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी नहीं थी वो पानी नहीं तोड़ सकता था। इसका मतलब जो पानी है उसके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो किस पर गए हैं? PS2 पे गए हैं। PS2 के इलेक्ट्रॉन किस पे गए हैं? PS1 पे गए हैं। और PS1 के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फाइनली गए हैं NADP plus के पास, और वो क्या बना है? NADPH। इसका मतलब ये है NADPH के पास किसके इलेक्ट्रॉन है? पानी के। और अगर आप ध्यान से देख सको, ये NADPH आगे जाकर CO2 को रिड्यूस करके ग्लूकोज बनाएंगे। तो इस ये अपने इलेक्ट्रॉन किसको देंगे? CO2 को। ये कब होगा? डार्क रिएक्शन में। तो आपको ये समझना पड़ेगा ये पानी के इलेक्ट्रॉन है जो NADPH के पास है, और वो फाइनली CO2 को मिलकर ग्लूकोज बनाते हैं। तो ग्लूकोज जो बनता है ना बेटा, उसमें इलेक्ट्रॉन पानी के होते हैं, वो हम आगे बात करेंगे। पर आपको फोटोलिसिस समझ में आ गई, फोटोलिसिस समझ में आ गई। तो अगर आपसे मैं पूछूं क्या क्या बना है, ध्यान से सुनेंगे। PS1 ने, PS1 ने क्या है, उसके पास एक एंजाइम है, उस एंजाइम का नाम है एफएनआर, फेरोडेक्सिन एनएडीपी रिडक्टेस। उसने क्या बनाया? प्रोड्यूस एनएडीपीएच, ठीक है। PS2 ने ल्यूमन की साइड क्या किया? फोटोलिसिस करी। फोटोलिसिस में एक तो प्रोटॉन बना, साथ में ऑक्सीजन बनी जो बाई प्रोडक्ट है। इसका मतलब अभी तक आपने दो प्रोडक्ट देख लिए। तीसरा यह समझो कि यहां पर बीच में एटीपी भी बनती है, यहां पर कहीं एटीपी भी बनती है एडीपी से, यहां बीच में कहीं बनेगी, तो कहीं ना कहीं प्लास्टोक्विनोन से रिलेट करके एटीपी भी बनाते हैं। तो तीसरा क्या होता है, PS2 और PS1 के बीच में जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है वो एटीपी बनाती है। तो मेरे पास टोटल तीन प्रोडक्ट हो गए। अगर आप ध्यान से देखो टोटल मेरे पास तीन प्रोडक्ट हो गए। तीन प्रोडक्ट कौन से हो गए? पहला, पहला हो गया एनएडीपीएच जो डार्क रिएक्शन में यूज होगा। दूसरा एटीपी जो PS2 से PS1 में जब इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं उस एनर्जी से बना है, तो दूसरा हो गया मेरे पास एटीपी। ये कहां यूज होंगे? यूज इन डार्क रिएक्शन, ये डार्क रिएक्शन में यूज होंगे। और इसके अलावा तीसरा प्रोडक्ट ऑक्सीजन है जो एक तरह का बाई प्रोडक्ट है। क्या यहां तक समझ में आ रही है? तीसरा प्रोडक्ट क्या है? ऑक्सीजन है जो एक तरह का क्या है? बाई प्रोडक्ट है। तो ये चीज क्लियर होनी चाहिए आपको कि हमारे पास तीन प्रोडक्ट कौन से बने हैं, तीन प्रोडक्ट कौन से बने हैं, आपको ये चीज क्लियर होनी चाहिए। एनएडीपीएच, एटीपी और ऑक्सीजन जो बाई प्रोडक्ट है। क्या यहां तक क्लियर हो गया? सोचो, क्या यहां तक क्लियर हो गया आपको? बताओ। तो हमने यहां पर बिल्कुल क्लियर किया है, हमने यहां पर बिल्कुल क्लियर किया है कि PS2 और PS1 के बीच में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन हुई है जिसने एटीपी बनाया है और NADPH, ATP, oxygen by product ये कर लिया हमने। क्या यहां तक क्लियर है? तो अभी तक आपने क्या-क्या पढ़ा? आपने पढ़ा PS2, PS1 दोनों के इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए, PS2 के आगे PS1 के पास, PS1 ने क्या किया है? एनएडीपीएच बनाया, PS2 ने पानी तोड़ के ऑक्सीजन बना दी। PS2 और PS1 के बीच में जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे थे उसकी एनर्जी से हमने क्या बना दी? एटीपी बना दी। अब यहां पर आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो है वो साइक्लिक है कि नॉन साइक्लिक है, इसको जरा आपको समझना पड़ेगा। ध्यान दें बेटा, जैसे अगर मैं यहां पर ऐसे बनाऊं, ठीक है, ये मेरे पास यहां पर PS2 था, ये मेरे पास यहां पर PS1 था। अगर आप ध्यान से देखो यहां पर ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए, ये इलेक्ट्रॉन कैरियर थे पी क्यू सी पी, ये इलेक्ट्रॉन इसको मिले, फिर इसको भी, इसके भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए, फिर किसको मिले? एफईएस को, एफडी को और फाइनली एनएडीपी प्लस को। पॉइंट ये है कि जब इलेक्ट्रॉन जो है, मुझे बताओ इलेक्ट्रॉन का फ्लो साइक्लिक है या नॉन साइक्लिक है? नॉन साइक्लिक। मतलब क्या हुआ कि जो PS2 का इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ, क्या उसके पास आया था? नहीं आया। तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो क्या है? नॉन साइक्लिक है। दूसरा, इस प्रोसेस में क्या एटीपी सिंथेसिस हो रही है? यस। एटीपी सिंथेसिस हो रही है? यस। तो हम क्या करते हैं, इसको पूरा नाम दे देते हैं प्रोसेस को नॉन साइक्लिक फोटो। फोटो का मतलब लाइट, फॉस्फोराइलेशन का मतलब एटीपी सिंथेसिस। तो ये जो हमने पूरा प्रोसेस पढ़ा, इसका नाम हमने क्या रख दिया? Non cyclic. नॉन साइक्लिक क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो है वो नॉन साइक्लिक है, मतलब इलेक्ट्रॉन्स वापसी नहीं आ रहे। फोटो मतलब लाइट की प्रेजेंस में, फॉस्फोराइलेशन मतलब एटीपी सिंथेसिस हो रही है। अब हमने क्या किया बेटा, अब हमने क्या किया, हमने ये देखा कि जब मैं एक स्केल पर, एक तरह का स्केल है जिस पर मैं क्या बोल रहा हूं, इलेक्ट्रॉन का यहां फ्लो दिखा रहा हूं, मैं यहां PS2 बना रहा हूं और यहां बना रहा हूं PS1। मैं ये देख रहा हूं कि इलेक्ट्रॉन ऐसे जाकर फिर ऐसे डाउन हिल आ रहा है, फिर ऐसे एक्साइट होकर थोड़ा ऐसे जा रहा है। वो कह रहा है, ये मैंने एक स्केल बनाया है कि कौन किसको इलेक्ट्रॉन देगा, इसे रिडॉक्स स्केल कहते हैं। होता यह है कि रियलिटी में PS2 और PS1 तो थाइलाकोइड की मेम्ब्रेन पर ऐसे होता है। अगर मैं किसी स्केल पर कि कौन किसको इलेक्ट्रॉन देगा PS2 और PS1 को ड्रॉ करूं, तो इसे हम क्या बोलते हैं, जेड शेप आती है। ऐसे देखो जेड शेप। तो जेड स्कीम क्या है कि जब हम क्या करते हैं, when we draw, when we draw PS2 and PS1 on redox scale, अगर मैं उसको रिडॉक्स स्केल पर ड्रॉ करूं तो मुझे क्या दिखेगी, जेड शेप दिखेगी। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि जेड स्कीम और ये नाम दोनों सेम है। नॉन साइक्लिक का मतलब इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो नॉन साइक्लिक है, फोटो का मतलब लाइट, फॉस्फोराइलेशन का मतलब एटीपी बन रही है, ठीक है। और जब मैं इन दोनों को किस पे बनाता हूं, एक स्केल पे ड्रॉ करता हूं, तो मैं कहता हूं कि मेरे पास जेड शेप आती है, इसे हम क्या नाम दे देते हैं, जेड स्कीम का नाम दे देते हैं। क्या यहां तक क्लियर है बताओ? ठीक है, ठीक है, क्लियर है, हाँ सही है, हाँ ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब देखो मेरी बात सुनो ध्यान से, मैं आपको दो तीन कंडीशन बताता हूं। मुझे बताओ ये कौन सा थाइलाकोइड है? सर ग्रैनल है। ये कौन सा है? स्ट्रोमल है। अब मुझे एक चीज बता, ध्यान से सुन के बताइए बेटा, यहां पी एस वन है, यहां PS2 है और PS1 दोनों है। ध्यान सुनिए, अगर हम बात करते हैं ऑन स्ट्रोमल लेमिली, अगर हम स्ट्रोमल लेमिली की बात करते हैं तो वहां पर ओनली PS1 active होगा कि नहीं बता? सिर्फ PS1 active होगा, यहां पर तो PS2 है ही नहीं। दूसरा, अगर मैं ग्रेनल थाइलाकॉइड की बात करता हूं, उस पर अगर लाइट मोर देन 680 आ जाए, लाइट क्या आ जाए, मोर देन 680 नैनोमीटर आ जाए, ध्यान से सुनना बेटा, अगर लाइट मोर देन 680 नैनोमीटर आ जाए, ये हमारे पास PS2 है, ये हमारे पास PS1 है, ठीक है। हमने यहां पर क्या लिखा सुनना, हमने यहां पर क्या लिखा, हमने यहां पर लिखा ये स्ट्रोमल लेमिली है, स्ट्रोमल लेमिली मतलब इसकी बात कर रहे हैं, इस पे मेरे पास यहां PS1 आ गया, ठीक है। तो यहां पर तो ओनली PS1 ही एक्टिव होगा, और अगर ग्रेनल थाइलाकॉइड इसकी बात करें जिस पर PS2 PS1 दोनों है, अगर मोर देन 680 आएगी तो भी ओनली PS1 active होगा, PS2 तो एक्टिव हो ही नहीं सकता। यहां तक समझ आ रही है? उस केस में क्या होगा सुनना, देखो मान लो मोर देन 680 तो इसी के इलेक्ट्रॉन एक्साइट होंगे, वो इलेक्ट्रॉन मान लो FES को मिले। अब क्या है बेटा, मेरी बात समझना, यहां पर ये मान लेते हैं ये कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर लगे हुए हैं P Q C P। Point ये है, सुनना इसको बहुत ध्यान से, पॉइंट ये है FES अपना इलेक्ट्रॉन FD को भी देख सकता था, लेकिन होता क्या है, क्योंकि PS2 काम नहीं कर रहा, PS2 से इलेक्ट्रॉन PS1 पे नहीं आ रहे, सिर्फ PS1 का इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ है क्योंकि यहां पर सिर्फ PS1 है, या लाइट मोर देन 680 आई है तो सिर्फ PS1 active है। तो FES क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन प्लास्टोक्विनॉन को दे देता है और वो इलेक्ट्रॉन घूमकर वापसी PS1 पर आ जाते हैं। इसे हम कहते हैं साइक्लिक फ्लो। तो क्या होगा, when only PS1 is active, उस केस में क्या होगा, FES, FES क्या करेगा, गिव इलेक्ट्रॉन टू प्लास्टोक्विनॉन। किसको दे दिया, प्लास्टोक्विनॉन को। उससे क्या होगा, साइक्लिक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, साइक्लिक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। इस प्रोसेस में यहां एटीपी तो बन जाएगी, पर क्या पानी टूटेगा? नहीं। क्या एनएडीपीएच बनेगा? नहीं। ये दोनों नहीं होगा, पानी भी नहीं टूटेगा, एनएडीपीएच भी नहीं बनेगा। तो कहीं ना कहीं आपको यह बात समझ में आ जाएगी कि when only PS1 is active, ठीक है, FES give electron to plastoquinone, उसने इलेक्ट्रॉन दे दिए किसको, प्लास्टोक्विनॉन को, तो साइक्लिक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, साइक्लिक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। क्या यह बात समझ में आ रही है? साइक्लिक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। क्लियर है? तो मेरे पास प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट क्या बनेगा, सिर्फ एटीपी। ठीक है सर, एटीपी। तो इसे हम लिख सकते हैं साइक्लिक, फोटो, फोटो मतलब लाइट, फॉस्फोराइलेशन मतलब साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन का मतलब साइक्लिक प्रोसेस से एटीपी बनना, ठीक है। अब आपको समझना पड़ेगा इस फियोफाइटिन का कुछ नहीं होगा एफईएस से डायरेक्टली, तो इसको कैसे याद करोगे? एफ क्यू सी पी, यहां क्या लिखोगे? पी एस वन, यहां क्या लिखोगे? दोबारा पी एस वन। तो ये हो गया साइक्लिक फ्लो, डन है, है ना। चलो आगे चलते हैं। अब जरा ये देखो, अगर आपको ये समझ में आ गया है तो आप क्या कर सकते हो, साइक्लिक नॉन साइक्लिक को एक बार कंपेयर कर लो खुद से। इधर लिख लो साइक्लिक, इधर लिख लो नॉन साइक्लिक, ठीक है। मुझे जरा कंपैरिजन बता देना, इसमें क्या होगा? प्रोडक्ट साइक्लिक में सिर्फ एटीपी, इसमें प्रोडक्ट क्या है सर? एटीपी है, एनएडीपीएच है और क्या है? ऑक्सीजन है, ठीक है। इसमें फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन साइक्लिक क्या सीक्वेंस है? पी एस वन से एफ ई एस फिर क्यू सी पी। इसमें क्या है? पी एस टू से फियोफाइटिन, पी क्यू सी पी, फिर पी एस वन है, फिर वहां से F E S, F D और फाइनली N A D P plus. ये फ्लो है, ये डायरेक्ट सीक्वेंस पूछता है एग्जाम में, है ना, ध्यान रखना। दूसरा क्या है बेटा, ये कहां होगा? ऑन ग्रेनल, जब लाइट क्या होगी? मोर देन 680, है ना। और किस पर हो सकता है? स्ट्रोमल लेमिली पे। ये किस पर होगा? ऑन स्ट्रोमल, ठीक है, ऑन स्ट्रोमल। क्या ये समझ में आ रही है? बोलो बेटा, ये समझ में आ रही है? अरे नहीं, स्ट्रोमल में कैसे हो जाएगा? ये होगा ग्रेनल पे। और कब होगा? व्हेन लाइट क्या आएगी? लेस देन 680, दोनों फोटो सिस्टम एक्टिव चाहिए, 680 नैनोमीटर, जब P S one and P S two both active. कर लोगे नहीं? बताओ जल्दी से, कर लोगे ना? ठीक है सर, आगे की कहानी बात कर लेते हैं। तो अब क्या है बेटा, आपने ये पढ़ लिया कि साइक्लिक नॉन साइक्लिक में कैसे होगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए बेटा, अब हम यहां से क्या पढ़ेंगे, आ, इसका अगला जो टॉपिक है ये है हमारे पास एटीपी सिंथेसिस कैसे होती है। आपने ये देखा है कि साइक्लिक और नॉन साइक्लिक दोनों में हमारे पास एटीपी सिंथेसिस होती है। अब आपको ये जानना पड़ेगा कि एटीपी सिंथेसिस एक्चुअली होती कैसे है। तो सबसे पहले ये देखो कि मान लो मेरे पास ये कंपाउंड है जिसका नाम एडीपी है, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। अगर मैं इस पे फॉस्फेट अटैच कर देता हूं तो एटीपी बन जाती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट।
अब ये एटीपी में एनर्जी कहां होती है? एडीपी में जो ये फॉस्फेट अटैच होता है, इस बॉन्ड में हमारे पास एनर्जी होती है। तो कहीं ना कहीं आपको ये बात समझ में आ गई कि ये जो फॉस्फेट जुड़ता है, इस जुड़ने को हम कहते हैं फॉस्फोराइलेशन। तो हम यहां पर यूज कर सकते हैं word phosphorylation for ATP synthesis. तो नेक्स्ट टॉपिक में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि एटीपी सिंथेसिस कैसे होती है PHOTOSYNTHESIS में। तो सबसे पहले आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि किसी भी तरह के सेल में, चाहे रेस्पिरेशन हो रहा हो चाहे PHOTOSYNTHESIS हो रहा हो, किसी भी तरह के सेल में तीन मेथड मैक्सिमम पॉसिबल है एटीपी सिंथेसिस के। तीनों मेथड में फॉस्फेट जुड़ता है जिसे फॉस्फोराइलेशन कहते हैं। एक मेथड हमारे पास होता है, ध्यान देंगे बेटा, एक मेथड होता है जिसमें डायरेक्ट एटीपी बनती है। डायरेक्ट एटीपी, डायरेक्ट एटीपी का क्या मतलब होता है जरा समझना। डायरेक्ट एटीपी का मतलब होता है कि कहीं ना कहीं क्या हुआ है, डायरेक्ट एटीपी में कहीं ना कहीं क्या हुआ है, एक सबस्ट्रेट, एक सबस्ट्रेट मतलब जैसे मान लो ये ग्लाइकोलिसिस में होता है, फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट पाइरुवेट में बदलता है, तो उसे हम डायरेक्ट एटीपी सिंथेसिस कहते हैं। उसको शॉर्ट में लिखते हैं हम एसएलपी, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। इसमें क्या होता है, एक सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में बदलता है और जो उस एनर्जी से एटीपी बना लेते हैं, तो ये डायरेक्ट एटीपी होती है। दूसरा हमारे पास एक एटीपी सिंथेसिस और होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन। जिसे हम क्या बोलेंगे बेटा, जिसे हम बोलेंगे सेकंड मेथड है जो, जो लाइट की प्रेजेंस में होता है, जिसे हम फोटोफॉस्फोराइलेशन बोलेंगे। ये मेरे पास, आ, कहां होती है, PHOTOSYNTHESIS में होता है। ये कहां होती है, PHOTOSYNTHESIS में, क्लोरोप्लास्ट में होती है ना, ये क्लोरोप्लास्ट में होती है। दूसरा हमारे पास क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है, उसे कहते हैं ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। आपको एक बात यहां पर समझ में आ रही होगी, तीनों प्रोसेस में मैंने वर्ड यूज किया है फॉस्फोराइलेशन। इसका मतलब यह है कि एडीपी पर अगर फॉस्फेट जुड़ेगा, इस बॉन्ड के अंदर एटीपी बन जाएगा और बॉन्ड के अंदर एनर्जी होगी। अगर डायरेक्ट एटीपी बनती है जहां पर एक सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है, वहां जो एनर्जी रिलीज होती है उससे डायरेक्ट एटीपी बनने को एसएलपी कहते हैं। एक एटीपी सिंथेसिस, अ, क्लोरोप्लास्ट में होती है और एक माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में जो एटीपी सिंथेसिस होती है उसका बेसिस सेम है। जैसे मान लो ये क्लोरोप्लास्ट है, ये इसकी आउटर मेम्ब्रेन है, ये इसकी इनर मेम्ब्रेन है और ये इसका थाइलाकॉइड है। पॉइंट ये है कि यहां पर प्रोटॉन इकट्ठा हो जाता है। जब यहां प्रोटॉन इकट्ठा हो जाता है, यहां प्रोटॉन इकट्ठा हो जाएगा और ऐसे ही माइटोकॉन्ड्रिया में यहां प्रोटॉन इकट्ठा हो जाता है। जब ये प्रोटॉन एक हमारे पास चैनल होता है जिसे एफ नॉट कहते हैं मेम्ब्रेन पर, ऐसे एक चैनल होता है और उस पर एक हेड होता है एफ वन, जैसे ये मैंने बताया, ये एक एफ नॉट है और यहां एफ वन है। मैं आपको ये समझा रहा हूं कि चाहे क्लोरोप्लास्ट में हो चाहे माइटोकॉन्ड्रिया में हो, दोनों में हमारे पास एक कॉमन मैकेनिज्म यूज होता है एटीपी सिंथेसिस का। वो कॉमन मैकेनिज्म क्या है कि क्लोरोप्लास्ट में थाइलाकॉइड के ल्यूमन में H plus इकट्ठा हो जाता है। जब ये H plus वापसी जाता है किससे, एफ नॉट नाम के चैनल से, और वहां पर एक हेड होता है, तो फिर एटीपी बनती है। ये कहां से जाता है, इस ल्यूमन से स्ट्रोमा में जाता है, और इसमें कहां से जाएगा, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से प्रोटॉन वापसी आएगा किसमें, मैट्रिक्स में, तो एटीपी सिंथेसिस होगी। तो हमें यहां पर एक चीज समझ में आ रही है कि क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में कुछ कॉमन प्रोसेस है। इस कॉमन प्रोसेस को हम, हम एक हाइपोथेसिस के थ्रू बताते हैं, जिसे हम कहते हैं केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस। तो केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस क्या करती है, वो एक्सप्लेन करती है, क्या करती है, वो एक्सप्लेन करती है कि how ATP synthesis, how ATP synthesis occur in mitochondria and chloroplast. Synthesis occur in किसमें, माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। माइटोकॉन्ड्रिया वाले का नाम है ओपी, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, और क्लोरोप्लास्ट वाले का नाम है पीपी। ये वही एटीपी सिंथेसिस है जो मैं यहां पे बात कर रहा था, जो मैंने आपको यहां दिखाई थी, है ना, यहां दिखाई थी, और मैंने आपको जैसे ये देखो यहां पर एटीपी दिखाई थी वो, या साइक्लिक वाले में दिखाई थी, आप समझ रहे हो, चाहे साइक्लिक वाले में यहां हमने एटीपी दिखाई थी। तो जो भी एटीपी हमने क्लोरोप्लास्ट में दिखाई वो किस पर बनती है, किस हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग बनती है, केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस। ये एक्सप्लेन कर रहा है कि किस तरीके से एटीपी सिंथेसिस होती है किसमें, माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट में। ये हाइपोथेसिस कहती है कि मेरे पास चार रिक्वायरमेंट है एटीपी सिंथेसिस की। मेरे पास क्या है, चार रिक्वायरमेंट है एटीपी सिंथेसिस की। उसमें मेरे पास सबसे पहली रिक्वायरमेंट है, ध्यान से सुनेंगे, सबसे पहली रिक्वायरमेंट है H plus का ग्रेडियंट। Now what is difference between, what is gradient? Gradient का मतलब है जैसे मान लो यहां अंदर 100 H plus हो, यहां 10 H plus हो, तो H plus की कंसंट्रेशन का जो अंतर आता है उसे ग्रेडियंट कहते हैं। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है H plus का ग्रेडियंट। दूसरी रिक्वायरमेंट है intact membrane. Now what is intact membrane? Intact membrane का मतलब होता है एक ऐसी मेम्ब्रेन, जैसे ये वाली मेम्ब्रेन इंटैक्ट है, इसमें से प्रोटॉन बिना बात के बाहर नहीं आएगा, उसको चैनल से जाना पड़ेगा, इस तरह के चैनल से प्रोटॉन को जाना पड़ेगा, वो मेम्ब्रेन से डायरेक्ट नहीं जा सकता। ऐसी मेम्ब्रेन को कहते हैं इंटैक्ट मेम्ब्रेन। वो होती है यहां पर ये वाली इनर मेम्ब्रेन, और सॉरी इसमें है ये थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन, और माइटोकॉन्ड्रिया में ये इनर मेम्ब्रेन। देखो प्रोटॉन यहां लाते हैं, फिर जब वापसी ले जाते हैं, वापसी वो हमेशा किसके थ्रू जाता है, ऐसा एक चैनल होता है ये जरा को एफ नॉट जैसा, और यहां पर हेड होता है ऐसा, तो इसके थ्रू जाता है। इंटैक्ट मेम्ब्रेन चाहिए। तीसरा हमें चाहिए F naught F one particle. ये F naught F one particle को नाम देते हैं एटीपी सिंथेज। ये एफ नॉट एफ वन क्या है, ध्यान से सुनो बेटा। देखो हमारे पास ये एफ नॉट एफ वन कहां होगा, ये थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पर होगा क्लोरोप्लास्ट में, और इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। ये है क्या, एफ नॉट एक तरह का चैनल होता है।
जहां पर ज्यादा प्रोटॉन है वहां से कम प्रोटॉन की तरफ वो जाता है। ये F1 क्या होता है, ये एक तरह का हेड होता है। तो जब F0 में से प्रोटॉन जाता है ज्यादा से कम की तरफ, ज्यादा कहां होगा, इसके अंदर ज्यादा होगा, और कहां ज्यादा होगा, यहां ज्यादा होगा। तो जब F0 यहां से यहां जाता है, ध्यान सुनेंगे, F0 जब मूव करता है, समझो इस बात को, तो ये जो हेड है वो घूम जाता है। तो आपको समझना पड़ेगा कि F0 क्या है, एक चैनल है, उसमें से क्या होगा, H प्लस मूव करता है। F1 क्या है, हेड है, उस हेड में क्या होता है, कंफर्मेशन चेंज। कंफर्मेशन चेंज मतलब वो वो बदल जाता है, कुछ घूम जाता है। जब ये हेड ऐसे घूम जाता है तो एटीपी सिंथेसिस होती है। तो हमने यहां पर यह चीज सीखी कि भाई एटीपी बनाने के तीन मेथड होते हैं किसी भी प्रकार के सेल में, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे हो सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है, तीन तरह होते हैं। डायरेक्ट एटीपी एसएलपी कहलाती है, वो ग्लाइकोलिसिस में बनती है। माइटोकॉन्ड्रिया में जो एटीपी बनती है एनएडीएच से, उसका नाम ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन होता है। और जो क्लोरोप्लास्ट में बन रही है वो कैसे बन रही है, इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट से। इलेक्ट्रॉन्स मूव करके किसी तरीके से प्रोटॉन्स को यहां इकट्ठा कराते हैं। जब ये प्रोटॉन यहां इकट्ठे हो जाते हैं और फिर वो F naught F one से वापसी यहां स्ट्रोमा में आते हैं, यहां इकट्ठा हुआ प्रोटॉन जब वापसी स्ट्रोमा में आएगा, किससे, इस चैनल से, ये हेड जो होता है ये ऐसे घूम जाता है और एटीपी बना देता है। क्या इतनी बात समझ में आ गई है आपको? ठीक है, तो कैसे एटीपी सिंथेसिस होती है मैंने ये बोर्ड पे आपको समझा दिया। अब क्योंकि हम क्लोरोप्लास्ट पढ़ रहे हैं, हमारा ज्यादा फोकस यहां पर है, पर एटीपी बनने के लिए चार रिक्वायरमेंट थी। पहली हमने लिखी H प्लस का ग्रेडियंट, दूसरी हमने इंटैक्ट मेम्ब्रेन, तीसरी F naught F one particle, और फोर्थ हमने यहां पर जो लिखा है वो फोर्थ है हमारे पास प्रोटॉन पंप। मतलब किसी तरीके से मैं प्रोटॉन को यहां पंप करूं, किसी तरीके से प्रोटॉन को यहां पंप करूं। क्लियर है कि नहीं? सही है। तो अब आपको यह जानना पड़ेगा, अब आपको यह जानना पड़ेगा, ध्यान से सुनेंगे, हमने यहां पर क्या-क्या चीजें पढ़ी हैं, आप समझो हमने यहां पर क्या-क्या चीजें पढ़ी हैं। क्लियर है? ठीक है, क्लियर है, सुन लो ध्यान से। अब मैं, मैं इस चीज को जरा समझने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले ध्यान सुनो, सबसे पहले हमने क्या-क्या चीजें पढ़ी, हाउ प्रोटॉन ग्रेडियंट जनरेटेड। ठीक है, मैं आपको क्या-क्या चीजें पढ़ा रहा हूं, मैं आपको यह समझा रहा हूं कि क्लोरोप्लास्ट में कैसे एटीपी बनती है। उसके लिए हमने कहा कि मेरे पास यहां पर ये थाइलाकोइड है बेटा, देखो ये, ये क्लोरोप्लास्ट की मान लो मेम्ब्रेन है, डबल मेम्ब्रेन होगी, दो मेम्ब्रेन आप अलग-अलग यहां बना सकते हो ऐसे। ठीक है सर। अब ये मेरे पास पी एस वन है, ये मेरे पास पी एस टू है।
मुझे यह समझना है कि यहां प्रोटॉन कैसे बढ़ेंगे, इधर प्रोटॉन बढ़ेंगे कैसे। तो एनसीईआरटी ने बताया है कि तीन तरीके हैं, थ्री मेथड है जिसके थ्रू प्रोटॉन यहां इंक्रीज होते हैं। प्रोटॉन इंक्रीज होते हैं किसके अंदर? Inside lumen. Inside lumen हमारे पास प्रोटॉन इंक्रीज होते हैं, मतलब यहां पर प्रोटॉन बढ़ेंगे कैसे? जैसे मान लो यहां, यहां दस है तो यहां मैं सौ कैसे, डिफरेंस कैसे बढ़ाऊंगा, नब्बे का डिफरेंस, डिफरेंस कैसे बढ़ाऊंगा, ये मुझे समझना है। तो मुझे ये कैसे करेंगे सुनना ध्यान से। एनसीईआरटी कहती है कि जो पी एस टू है वो पानी को अंदर की तरफ तोड़ता है, मतलब वो जो फोटोलिसिस करता है उसके लिए जो भी एंजाइम है वो अंदर की तरफ है, इसलिए प्रोटॉन यहां बनता है। तो हम यहां पर ये पहला पॉइंट लिखेंगे कि पी एस टू की जो फोटोलिसिस होती है वो कौन सी साइड होती है? Luminal side. तो जो भी ऑक्सीजन बनाता है ल्यूमिनल साइड, उससे क्या होगा? Proton H plus and oxygen inside lumen produce होगी। क्या ये बात समझ में आ रही है? उससे H plus वहां बढ़ जाएगा। ठीक है सर। दूसरा तरीका बताओ। दूसरा तरीका क्या है कि जो पी एस वन एनएडीपी से क्या बनाता है? एनएडीपीएच बनाता है। तो इसमें मेरे पास प्रोटॉन खर्च होगा, इसमें मेरे पास क्या होगा? प्रोटॉन खर्च होगा। क्या यह समझ में आ रहा है? क्या यह समझ में आ रहा है? ध्यान से देख लो बेटा, इसमें हमारे पास प्रोटॉन खर्च होगा। तो हमने यहां पर क्या बात कर दी, हमने यहां पर यह बात कर दी कि एनएडीपी प्लस से जब H plus जोड़ते हैं तो एनएडीपीएच बनता है। एनएडीपीएच जब बनता है तो ये प्रोटॉन यहां पर खर्च हो जाता है। क्या ये क्लियर है? तो इसका मतलब क्या होगा, प्रोटॉन, प्रोटॉन हमारे पास क्या होगा, प्रोटॉन अटैच होगा या प्रोटॉन यूज होगा, यूज इन स्ट्रोमा। क्यों? क्योंकि एफएनआर इस साइड है। एफएनआर जो है ना, एफएनआर एंजाइम वो होता है जो ये बनाता है एनएडीपीएच को, यूज इन स्ट्रोमा, क्योंकि एफएनआर जो होता है वो किस साइड होता है? स्ट्रोमल साइड होता है। उससे क्या होगा, हमारे पास प्रोटॉन घटेगा। अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि मुझे यहां प्रोटॉन बढ़ाना है, यहां कम करना, अंतर डिफरेंस बढ़ाना, एक तरीका है प्रोटॉन बना दो, दूसरा तरीका है प्रोटॉन खर्च कर दो, तीसरा तरीका क्या होता है कि जो फियोफाइटिन है वहां से इलेक्ट्रॉन प्लास्टोक्विनोन को मिलते हैं, वहां से क्या करता है प्लास्टोक्विनोन आगे किस, जब किसको देता है, देखो P Q C P, C P मेरे पास क्या है, साइटोक्रोम बी सिक्स एफ। जब ये इसको आगे इलेक्ट्रॉन पास करता है तो ये प्रोटॉन को अंदर मूव कर देता है। तो अगर मैं आपसे कहूं, ध्यान से सुने, मैं आपसे कहूं कि प्रोटॉन यहां बढ़ाने के तीन तर-, अंतर डिफरेंस बढ़ाने के तीन तरीके हैं। पहला प्रोटॉन यहां बनाओ, दूसरा प्रोटॉन यहां खर्च करो, तीसरा प्रोटॉन को यहां से यहां पर लाओ। तो तीसरा तरीका मैं लिख रहा हूं कि प्राइमरी, एनसीईआरटी ने लिखा है कि primary acceptor of P S two, primary acceptor of P S two transfer its electron, transfer its electron not to an electron carrier, ठीक है, not to an electron carrier but to a hydrogen carrier. अब ये हाइड्रोजन कैरियर और इलेक्ट्रॉन कैरियर क्या है, इस पे बात कर लेते हैं। जो क्या करेगा, ट्रांसफर करेगा प्रोटॉन को। अब कैसे करेगा जरा समझते हैं, ध्यान से सुने बेटा। मेरे पास इसका प्राइमरी एक्सेप्टर फियोफाइटिन है, इसने अपने इलेक्ट्रॉन प्लास्टोक्विनोन को दिए। प्लास्टोक्विनोन ने क्या किया, इससे दो इलेक्ट्रॉन लिए फियोफाइटिन से और यहां से उठाए दो प्रोटॉन। भाई मैं, मैं यहां पे, यहां पे बात कर रहा हूं, कहां से उठाए, ये स्ट्रोमा से, स्ट्रोमा से लिए दो प्रोटॉन और वो कन्वर्ट हो गया प्लास्टोक्विनोन रिड्यूस फॉर्म। देखो पीक्यू के बाद यहां हाइड्रोजन आ गई, उसके बाद ये अंदर की तरफ आ जाता है, ऐसे अंदर की तरफ आ जाता है और क्या करता है, यहां पर जुड़ा रहता है साइटोक्रोम बी सिक्स एफ। तो साइटोक्रोम बी सिक्स एफ को जब ये इलेक्ट्रॉन देता है तो ये प्रोटॉन अंदर फ्री हो जाते हैं। मेरी बात समझो ध्यान से, फियोफाइटिन ने जो इलेक्ट्रॉन दिए हैं ये, ये इसको दिए है प्लास्टोक्विनोन को। प्लास्टोक्विनोन एक तरह का हाइड्रोजन कैरियर है क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन के साथ प्रोटॉन को अटैच करके ये बना देता है पी क्यू एस टू। अब ये जो पी क्यू एस टू है ये क्या करता है, अंदर की तरफ मूव करता है और ये क्या करेगा बेटा, ये दो इलेक्ट्रॉन जब आगे देगा किसको, साइटोक्रोम बी सिक्स एफ को, ये वाले दो प्रोटॉन अंदर आ जाएंगे ल्यूमन में। यही चीज एनसीईआरटी लिखती है कि प्राइमरी एक्सेप्टर ऑफ पीएस टू जो कि फियोफाइटिन है वो अपने हाइड्रोजन कैरियर प्लास्टोक्विनोन को देता है जो प्रोटॉन को मूव कर देता है ल्यूमन में जब वो इलेक्ट्रॉन पास कर रहा था साइटोक्रोम बी सिक्स एफ को। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो हमारे पास तीन तरीके हो गए, अ, यहां प्रोटॉन बढ़ाने के। पहला पानी तोड़ना, दूसरा एनएडीपीएच बनाना, तीसरा प्लास्टोक्विनोन एक हाइड्रोजन कैरियर है, एक ऐसा इलेक्ट्रॉन कैरियर है जो प्रोटॉन को बाहर से मूव करता है। ऐसे हाइड्रोजन कैरियर ईटीएस में यूबीक्विनोन और एफएमएन होते हैं, जब आप वो पढ़ोगे रेस्पिरेशन में। यहां पर हाइड्रोजन कैरियर का क्या नाम है, प्लास्टोक्विनोन। अब आपको एनसीईआरटी ने इसके बाद बोला है कि क्यों खुश हो रहे हो ये ग्रेडियंट बना के, क्योंकि जब ये ग्रेडियंट बन जाएगा तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस मेम्ब्रेन पर ये मेरे पास एफ नॉट है और ये एफ वन है। तो जब ये प्रोटॉन आएगा इधर तो ये एफ वन ऐसे घूम जाएगा और मेरे पास क्या बनेगा, मेरे पास क्या बनेगा, ध्यान से सुने, मेरे पास क्या बनेगा, आ, यहां पर एटीपी, आ, मत बनने लगेगी, ये हेड ऐसे घूम जाएगा। क्या यहां तक ठीक है? क्या ये चीजें क्लियर हैं? जल्दी बता दो, जल्दी बताओ बेटा, क्या ये चीजें क्लियर हैं? ठीक है, ठीक है, यहां पर ठीक है, नेक्स्ट करें, आगे देखो अब क्या है बेटा, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, आ, हमने यहां पर बोला भी है वाई ग्रेडियंट इज इंपॉर्टेंट। आपको मैं लिख देता हूं कि क्या होगा जब H प्लस इंक्रीज होगा ल्यूमन में, तो आपको यह पता होना चाहिए, मान लो ये ल्यूमन है, यहां H प्लस बढ़ गया और ये स्ट्रोमा है, तो हमारे पास क्या होगा, आपको ये पता होना चाहिए कि यहां पर मेरे पास ये लगा हुआ है एक चैनल जिसका नाम सी एफ नॉट है। क्लोरोप्लास्ट की वजह से इसका नाम क्या है, C F naught. C F naught क्या है, चैनल है। किसका चैनल है, प्रोटॉन का चैनल है। तो जब ये प्रोटॉन इस ल्यूमन से कहां आएगा, स्ट्रोमा में आएगा, ठीक है। तो जब ये प्रोटॉन मूव करेगा, मेरे पास ये प्रोटॉन मूव करेगा, तो हम यहां लिख सकते हैं प्रोटॉन मूव करेगा थ्रू चैनल, है ना, प्रोटॉन मूव थ्रू चैनल। उससे क्या होगा, उससे हमारे पास क्या होगा, H प्लस जो है, H प्लस सॉरी, उससे क्या होगा, जो हेड है, हेड जिसका नाम सी एफ वन है, वो क्या होगा, चेंज हो जाएगी उसकी कंफर्मेशन। चेंज इन कंफर्मेशन का मतलब है वो घूम जाएगा हेड। यहां पर ये जो हेड है ना बेटा, ये घूम जाएगा, उससे एक एंजाइम एक्टिव होगा जो एडीपी और पीआई को जोड़कर एटीपी बना देगा। क्या यहां तक बात क्लियर हो गई है? जल्दी बता दो, यहां तक क्लियर हो गई, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा। अब क्या है बेटा, हमने क्या क्या बना लिया, मेरी बात सुनो, ध्यान से सुनना। हमने PHOTOSYNTHESIS को दो स्टेप में डिवाइड किया था, ध्यान देना एक बार फटाफट से फोकस करना। हमने PHOTOSYNTHESIS को क्या किया था, PHOTOSYNTHESIS को दो स्टेप में डिवाइड किया था, PHOTOSYNTHESIS को दो स्टेप में डिवाइड किया था, ठीक है, क्लियर है। तो यहां पर जो दो स्टेप थे PHOTOSYNTHESIS के, सबसे पहला हमारे पास था लाइट रिएक्शन, एक था हमारे पास लाइट रिएक्शन, दूसरा हमारे पास क्या था, डार्क रिएक्शन था, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या था, डार्क रिएक्शन था। ध्यान सुनेंगे, हमने PHOTOSYNTHESIS में जो लाइट रिएक्शन पढ़ा था उसका जो प्रोडक्ट बना था, लाइट रिएक्शन को हमने एक और नाम दिया था फोटोकेमिकल फेज। यहां तक कोई डाउट है? फोटोकेमिकल फेज में जो प्रोडक्ट बना था एक ऑक्सीजन था जो कि बाई प्रोडक्ट था, ठीक है सर। लेकिन उसके अलावा जो एटीपी थी और एनएडीपीएस था, ये हमारे पास क्या था, एक ऐसा प्रोडक्ट था जो हमारा यूज होगा, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं डार्क रिएक्शन की। उससे पहले अब मैं आपको जरा एक छोटा सा टॉपिक बता देता हूं जिसमें एनसीईआरटी ने दिया है, जिसे उसने एक्शन एंड एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम की बात करी है।
एक ऐसा टॉपिक है जिसमें एक्शन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम की उसने डिस्कस किया है, ठीक है। ये पिगमेंट को लेकर है, है ना, पिगमेंट को लेके एक्शन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम, ठीक है। जरा एक बार देख लेते हैं फटाफट से ये है क्या, ध्यान से सुनो बेटा। देखो एनसीईआरटी ने क्या किया, देखो क्या बताया कि मान लो आपके पास लीफ है, ये लीफ है, ध्यान देना, पूरा फोकस करेंगे इस पे, ठीक है। ये जो लीफ है मेरे पास, ध्यान दो, इस लीफ को मैंने क्रश कर दिया, मैंने क्या किया, क्रश कर दिया, ठीक है, क्रश कर दिया, इसमें, इसमें क्रश कर दिया, किससे, मोर्टल पेस्टल से, ठीक है, इससे कर दिया मोर्टार एंड पेस्टल से, इससे मैंने इसको क्रश कर दिया, ठीक है। उसके बाद ध्यान देंगे, ध्यान दो, हमारे पास ये लीफ है, लीफ है, उसके बाद मैंने इसको क्रश कर दिया मोर्टार पेस्टल से। अब मैंने जो ये जो था बेटा पेपर एक, इसकी फिर मैंने क्या करी, क्रोमेटोग्राफी करी, इसमें पिगमेंट है, है ना, इसमें पिगमेंट है कौन कौन से, क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल बी है, फिर मेरे पास कैरोटीन है जिसे कैरोटीनॉइड कहते हैं, और फिर मेरे पास जेंथोफिल है। एनसीईआरटी ने कैरोटीन को कैरोटीनॉइड लिख दिया है, जेंथोफिल है, ये चार पिगमेंट है, ठीक है, उसमें क्रश करके पेस्ट बना लिया। अब एक प्रोसेस होता है जिसे कहते हैं पेपर क्रोमेटोग्राफी। पेपर क्रोमेटोग्राफी एक सेपरेशन टेक्निक होती है। मतलब क्या हुआ, पेपर क्रोमेटोग्राफी से हम क्या करते हैं, क्रोमेटो, क्रोमेटोग्राफी से हम क्या करते हैं बेटा, हम पिगमेंट्स को क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। हम पिगमेंट्स को क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। ध्यान से सुनना, हम पेपर क्रोमेटोग्राफी से पिगमेंट्स को, ध्यान सुनेंगे बेटा, पिगमेंट्स को आपस में अलग करते हैं, अलग करते हैं, पिगमेंट्स को आपस में क्या करते हैं, अलग करते हैं, ठीक है सर। अब यहां पर क्लियर मैं आपको कुछ चीजें बता देता हूं। ये मेरे पास पेपर है, ठीक है, ये मेरे पास पेपर है, यहां पर हम ऐसे पिगमेंट्स लगा देते हैं ये वाले सारे। फिर क्या करते हैं, एक सॉल्यूशन होता है जिसमें जो सॉल्यूशन इस पेपर पे ऐसे ऊपर चढ़ता है और वो पिगमेंट्स को अलग कर देता है आपस में, वो पिगमेंट्स को क्या करता है, सेपरेट कर देता है। तो पिगमेंट्स मेरे पास क्या हो जाते हैं, पिगमेंट्स हमारे पास क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? पिगमेंट्स हमारे पास क्या हो गए, सेपरेट हो गए। क्या ये समझ में आ रही है? तो हमने आपको ये समझाना है, सबसे पहले आपको ये समझो मैं क्या पढ़ा रहा हूं। मैं एक टॉपिक पढ़ा रहा हूं जिसका नाम एक्शन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम है। इस टॉपिक का मान लो आपको कोई बेसिक नहीं आता, चलेगा, आप सिर्फ इतना याद रखो कि लीफ के अंदर चार तरह के पिगमेंट होते हैं। मैंने उस पिगमेंट को एक प्रोसेस के थ्रू अलग कर लिया, उस प्रोसेस का सिर्फ नाम जानो, paper chromatography. Paper chromatography school में कराई जाती है। पिगमेंट क्या होते हैं, अलग-अलग स्पीड में दौड़ते हैं पेपर पे, जिससे वो अलग हो जाते हैं। मान लो चार लोग हैं, चारों एक साथ खड़े हैं, अगर अलग-अलग स्पीड में दौड़ेंगे तो कुछ टाइम के बाद आगे पीछे दिखेंगे ना, ऐसे ही पिगमेंट अलग हो जाते हैं। तो हम क्या, हमारे पास क्या होता है, मान लो चार अलग-अलग टेस्ट ट्यूब में मैंने ये पिगमेंट्स अलग कर लिए, है ना, मैंने क्या किया, ये पिगमेंट्स अलग कर लिए चार अलग-अलग टेस्ट ट्यूब में।
और उन पिगमेंट्स में मेरे पास क्या क्या है, मान लो इसमें क्लोरोफिल ए है, इसमें क्लोरोफिल बी है, इसमें कैरोटीन है जिसे कैरोटीनॉइड कह रहे हैं, और इसमें क्या है मेरे पास जेंथोफिल है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, सुनना ध्यान से। अगर मैं यहां से लाइट पास करूं, इसके अंदर लाइट पास करूं, लाइट डालूं, व्हाइट लाइट डालूं, तो मुझे बताओ जो लाइट बाहर निकलेगी वो वही होगी ना कि जैसे मान लो व्हाइट है और इसमें से क्या होगा, कुछ लाइट एब्जॉर्ब हो जाएगी, तो बाहर वही निकलेगी ना जो एब्जॉर्ब नहीं हुई इस पिगमेंट से। जैसे क्लोरोफिल ए लाइट कुछ वेवलेंथ एब्जॉर्ब करता है, तो व्हाइट लाइट में सारी वेवलेंथ है, इसके अंदर सारी वेवलेंथ गई, बाहर वही निकलेगी जो एब्जॉर्ब नहीं होगी। तो हम क्या कर सकते हैं, एक ग्राफ प्लॉट कर लेंगे सभी पिगमेंट का। ध्यान दो बेटा, हम क्या कर लेंगे, इस तरीके से ग्राफ प्लॉट कर लेंगे, जहां पर यहां पर हम क्या लिख देंगे, यहां लिख देंगे वेवलेंथ, यहां क्या लिख देंगे, वेवलेंथ लिख देंगे, और यहां लिख देंगे एब्जॉर्प्शन। हमें कैसे पता चलेगा कि जो लाइट बाहर निकली वो माइनस कर देंगे, जो लाइट अंदर आई वो पता चल जाएगा। तो हम ये, हमने जब ये ग्राफ प्लॉट किया तो हमने देखा कि क्लोरोफिल ए जो है, क्लोरोफिल ए का ये जो ग्राफ है ये कुछ ऐसा आ रहा है, जो यहां पर ब्लू और रेड वेवलेंथ पे ज्यादा एब्जॉर्प्शन दिखा रहा है। ये क्लोरोफिल ए का ग्राफ है जो ये बता रहा है कि कौन सी वेवलेंथ एब्जॉर्ब हो रही है ज्यादा। तो क्लोरोफिल ए के इस ग्राफ को हमने नाम दिया एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। क्या नाम दिया? एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम का नाम दिया। ये जो क्लोरोफिल है ये मिडल में दूसरी वेवलेंथ लगभग ना के बराबर एब्जॉर्ब कर रहा है। ऐसा ही ग्राफ हमने क्लोरोफिल बी का देखा, थोड़ा आगे से आया ऐसा करके, ये क्लोरोफिल बी का देखा जो थोड़ा मैच कर रहा था। फिर कैरोटिनॉइड और जेंथोफिल जो देखे वो सेंटर वाले पार्ट में एब्जॉर्ब कर रहे थे। तो मेरा पॉइंट ये है, इस एक्सिस पर वेवलेंथ लिखी है, यहां लिखा है एब्जॉर्प्शन। तो क्लोरोफिल ए ब्लू और रेड में, same chlorophyll B blue red में एब्जॉर्ब कर रहा है, बाकी के जो कैरोटिनॉइड और जेंथोफिल है वो सेंटर वाले पार्ट में एब्जॉर्ब कर रहे हैं। ऐसा ग्राफ जिसमें कौन सा पिगमेंट कौन सी वेवलेंथ एब्जॉर्ब करता है, इसे कहते हैं एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। इस ग्राफ से हमें यह पता चला कि क्लोरोफिल ए और बी, बी हमारे पास ब्लू और रेड रीजन में एब्जॉर्ब करते हैं। क्या यह बात समझ में आ रही है? इस ग्राफ को हमने नाम दिया एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। क्या यह क्लियर है? ठीक है। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम जो था एक ग्राफ था जो वेवलेंथ वर्सेस एब्जॉर्प्शन के बीच में बनाया गया। हर एक पिगमेंट पर क्या डाली गई, एक लाइट डाली गई। उसके अलावा इन पिगमेंट्स के आप कलर याद कर सकते हो कैसे, जैसे मान लो मैं विबग्योर लिखता हूं तो विबग्योर में मेरे पास ध्यान देंगे जो ब्लू ग्रीन है ये क्लोरोफिल ए का कलर होता है, ब्लू ग्रीन क्लोरोफिल ए का कलर है। फिर ग्रीन येलो जो है, ग्रीन येलो मेरे पास क्या है, क्लोरोफिल बी का कलर है। फिर ऑरेंज, ध्यान सुनेंगे, ऑरेंज जो है मेरे पास, ठीक है देखो एक मिनट रुको, येलो कलर जो है फिर मेरे पास येलो है और एक है येलो ऑरेंज, ठीक है। तो जो येलो कलर हमारे पास आएगा वो आएगा जेंथोफिल का मान लेते हैं, और येलो ऑरेंज आएगा कैरोटीन का। तो ये आपके कलर हैं जो आपको याद करना है। ऐसे blue green chlorophyll A, green yellow ऐसे करके आप याद करोगे, ठीक है। तो ये कलर है अलग-अलग पिगमेंट के। तो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम समझ में आया, एक ग्राफ है जो वेवलेंथ और इसके बीच में है। अब now what is action spectrum, ये भी समझना आपने। ये एक्शन स्पेक्ट्रम क्या होता है इसकी बात कर लेते हैं। ध्यान दो बेटा, ध्यान दो। एक्शन स्पेक्ट्रम क्या होता है? एक्शन का मतलब मुझे बताओ क्या होगा सर? एक्शन का मतलब होता है काम। प्लांट क्या काम करेगा? प्लांट कोई गाड़ी चलाएगा? प्लांट, आ, मतलब क्या काम करेगा? ऑफिस जाएगा? नहीं। प्लांट के लिए अगर हम बात करते हैं एक्शन की, एक्शन का मतलब होता है प्लांट के लिए PHOTOSYNTHESIS. अगर आपको PHOTOSYNTHESIS की बात करनी है तो उसको आप रिलेट कर सकते हो ऑक्सीजन रिलीज से। तो इसका मतलब यह है कि अगर आप कोई ग्राफ बनाओगे प्लांट के लिए तो उस ग्राफ में आपको क्या करना है, सुनना, आपको क्या करना है, ये ग्राफ में इधर आपने एक्शन लिखना है, इधर, इधर क्या लिखोगे वेवलेंथ, इधर क्या लिखोगे वेवलेंथ, और इधर क्या लिखोगे एब्जॉर्प्शन। क्लियर है, एब्जॉर्प्शन लिखोगे। अब यहां पर आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, नहीं यहां पर आप एक्शन लिखोगे, तो जब आप यहां एक्शन लिखोगे तो एक्शन की जगह आप क्या लिखोगे, ऑक्सीजन रिलीज, है ना। तो आप ये देखोगे, ध्यान दो बेटा, आप ये देखोगे कि क्लोरोफिल ए का जो एक्शन स्पेक्ट्रम है कुछ ऐसा ही आ रहा है जैसा उसका एब्जॉर्प्शन आ रहा है। ये क्लोरोफिल ए का क्या है, एक्शन स्पेक्ट्रम है, एक्शन स्पेक्ट्रम क्लोरोफिल ए का है। दूसरी चीज, आप अगर उसका एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम क्लोरोफिल ए का देखो तो कुछ ऐसा है, ये एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम है। यहां पर आपको दो बातें अपने दिमाग में रखनी है। पहला, क्लोरोफिल ए जो है रिएक्शन सेंटर है, इसीलिए हमने इसका एक्शन स्पेक्ट्रम ड्रॉ किया है, तो ये रिएक्शन सेंटर है, ठीक है। दूसरा क्या है, इस सेंटर वाले पार्ट में एब्जॉर्प्शन नहीं है लेकिन एक्शन है। इसका मतलब क्या होगा कि जो एंटीना है, एंटीना मॉलिक्यूल्स जो हैं, जो कौन से पिगमेंट है आप बताओ, एंटीना मॉलिक्यूल क्लोरोफिल क्या, कौन कौन सा बताओ जल्दी से, बी कैरोटीन या कैरोटीनॉइड और जेंथोफिल। ये हमारे पास क्या करते हैं, ये जो हमारे पास पिगमेंट्स हैं ये क्या करते हैं बेटा, ये क्या करते हैं, ये ट्रांसफर करते हैं वेवलेंथ किसको, transfer wavelength to chlorophyll A. ये बात समझ में आ रही है, transfer wavelength to chlorophyll A. तो पॉइंट ये है, पॉइंट ये है कि सेंटर वाले पार्ट में आपको ये एक्शन दिख रहा है, एब्जॉर्प्शन नहीं दिख रहा। कहीं ना कहीं यहां पर एब्जॉर्प्शन नहीं किया क्लोरोफिल ए ने, पर एक्शन किया क्योंकि बाकी वेवलेंथ ने उन्हें ट्रांसफर किया। एनसीईआरटी इस बात को लिखती भी है कि हम एक्शन स्पेक्ट्रम जो क्लोरोफिल ए का ड्रॉ करते हैं उसकी वन टू वन ओवरलैप होती है, मतलब वो ब्लू और रेड में एक्शन दिखाता है, ठीक है। जो वेवलेंथ उसने एब्जॉर्ब करी उस पर वो कुछ काम करता है, ठीक है। दूसरा हम ये कहते हैं कि सेंटर वाले पार्ट में उसने एब्जॉर्ब नहीं किया पर एक्शन दिखाया क्योंकि एंटीना ने वहां पर वेवलेंथ ट्रांसफर करी। एंटीना मॉलिक्यूल क्या करते हैं, लीफ को जलने से बचाते हैं क्योंकि जो दूसरी वेवलेंथ है अगर उसे कोई पिगमेंट एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो हीट प्रोड्यूस होगी और पिगमेंट जल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं हम ये बोल सकते हैं कि जो एंटीना है, एंटीना जो है, एंटीना पिगमेंट जो है वो प्रिवेंट करते हैं, प्रिवेंट करते हैं क्लोरोफिल ए को कहां से, फ्रॉम फोटो ऑक्सीडेशन। कहां से प्रिवेंट करते हैं, फोटो ऑक्सीडेशन से प्रिवेंट करते हैं। क्या ये चीज समझ में आ रही है? ठीक है। तो अभी हम यहां पर क्या कह रहे हैं, सुनना ध्यान से। हम ये कह रहे हैं कि एंटीना जो है वो प्रिवेंट करता है क्लोरोफिल ए को कहां से, फोटो ऑक्सीडेशन से प्रिवेंट करता है। क्या ये चीज समझ में आ रही है? तो हमने यहां पर दो बातें करी, हमने बात करी एब्जॉर्प्शन और एक्शन स्पेक्ट्रम की, है ना, एक्शन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम की बात करी। हमने यहां पर यह देखा कि जो क्लोरोफिल ए है उसका एक्शन और absorption spectrum one to one overlap कर रहा है, मतलब उसकी शेप सेम आ रही है। दूसरा हम ये कह रहे हैं कि जो एंटीना है वो बचाता है फोटो ऑक्सीडेशन से। तो ये ग्राफ बेस्ड टॉपिक दे रखा था। अब हम यहां से डार्क रिएक्शन पे मूव कर जाएंगे। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। हम वापसी आते हैं एक बार इस पॉइंट पर जहां पर हमने दो बातें कही थी। पहला कि जो लाइट रिएक्शन था उसमें उसे हम फोटोकेमिकल फेज कहते हैं, जिसपे मेरे पास ये जो दो कंपाउंड बने हैं ये हाई एनर्जी इंटरमीडिएट है, मतलब इनमें एनर्जी है और साथ में प्रोटॉन भी है एनएडीपीएच में। हाई एनर्जी इंटरमीडिएट है जो यूज होंगे किसमें, डार्क रिएक्शन में, यूज इन डार्क रिएक्शन। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब जो डार्क रिएक्शन होता है उसमें एग्जैक्टली क्या होता है? डार्क रिएक्शन में इसे हम नाम देते हैं बायोसिंथेटिक फेज। बायोसिंथेटिक का क्या मतलब होता है? इसमें हमारे पास CO2 convert होती है किसमें, ग्लूकोज में। CO2 किसमें कन्वर्ट होती है, ग्लूकोज में। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? CO2 convert होती है किसमें, ग्लूकोज में कन्वर्ट होती है। क्लियर है? यहां तक समझ में आ रही है? ठीक है, क्लियर है? जल्दी बताओ।
क्लियर है बेटा, बताओ। ठीक है, अब मेरी बात सुनो, हम CO2 को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने के लिए इनको यूज करते हैं। अब जरा समझना, डार्क रिएक्शन एक तरह का मिसनोमर है। मिसनोमर का मतलब गलत नाम है। डार्क रिएक्शन ऐसा नहीं है कि रात में होता है। डार्क रिएक्शन को डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए, not require direct light, not require direct light. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो डार्क रिएक्शन को डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए, समझ लो इस बात को। डार्क रिएक्शन को डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए, समझ लो, उसको डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए, but it require product of light reaction. उसको प्रोडक्ट चाहिए लाइट रिएक्शन का। हम गलती से उसे डार्क रिएक्शन कहते हैं। डार्क रिएक्शन का यह मतलब नहीं है कि वो रात में होता है, है ना। डार्क रिएक्शन का मतलब है कि उसे लाइट नहीं, सॉरी, उसको डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए, लाइट का प्रोडक्ट चाहिए। अब इस बात को हम प्रूव भी करेंगे। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आपने कभी घर में फील किया होगा कि यार घर में जो किचन होता है उसमें आप डिनर के लिए जब पास में बैठते हो तो डिनर कैसे स्टार्ट होता है कि पहले किचन में खाना बनना शुरू हो जाता है, उसके 10 मिनट के बाद आप खाना खाते हो। ऐसे ही क्या होता है, लाइट रिएक्शन में जब ये चीजें बनती हैं, इसके कुछ टाइम के बाद डार्क रिएक्शन क्या होता है, स्टार्ट होता है। इसका मतलब डार्क रिएक्शन लाइट रिएक्शन पे डिपेंड है। दूसरा क्या है, किचन में गैस बंद कर दी है, तीन चार रोटी एक्स्ट्रा बन गई है, जब तक वो रोटी खत्म नहीं होती आप खाना बंद नहीं करते। मतलब लॉजिकली हम ये कह रहे हैं कि ऐसे ही लाइट रिएक्शन ने जो प्रोडक्ट बनाए वो कहां यूज होते हैं, डार्क रिएक्शन में यूज होते हैं। अब डार्क रिएक्शन तब रुकता है जब लाइट रिएक्शन रुकने के बाद उसके प्रोडक्ट खत्म हो जाए। मेरी बात समझो ध्यान से, डार्क रिएक्शन तुरंत नहीं रुकता जब लाइट रिएक्शन रुकता है, जब उसके सारे प्रोडक्ट खर्च हो जाएंगे तभी रुकता है। क्या यह बात समझ में आ रही है? इससे यह प्रूफ होता है कि डार्क रिएक्शन लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट पर डिपेंड है, है ना, उसको डायरेक्ट लाइट नहीं चाहिए। इसीलिए जब दिन होता है, सुबह होती है, तो पहले लाइट रिएक्शन स्टार्ट होता है, उसके कुछ समय के बाद डार्क रिएक्शन शुरू होता है। ऐसे ही जब इवनिंग आती है तो पहले क्या होगा बेटा, पहले लाइट रिएक्शन रुकता है और उसके बाद जब तक सारा प्रोडक्ट खत्म नहीं होता तब तक डार्क रिएक्शन स्टॉप नहीं होता। अब हम क्या करेंगे, डार्क रिएक्शन को डिटेल में पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे, ध्यान देंगे आप लोग। डार्क रिएक्शन को हम बायोसिंथेटिक फेज कहते हैं क्योंकि यहां पर सिंथेसिस ऑफ क्या हो रही है, ग्लूकोज बना रहे हैं, सिंथेसिस ऑफ ग्लूकोज हम कर रहे हैं। क्लियर है? दूसरा हमने क्या किया है, सुनना ध्यान से, दूसरा हमने क्या किया है, जो डार्क रिएक्शन का प्रोडक्ट है, सुनना, जो डार्क रिएक्शन का प्रोडक्ट है वो हमारे पास ग्लूकोज है।
ग्लूकोज एक तरह का शुगर है। शुगर कन्वर्ट होती है किसमें? सुक्रोज में, और उस फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होती है। मेरी बात समझ में आ रही है? या वो स्टोर होती है किसमें? स्टार्च की फॉर्म में, ये स्टोर होती है। क्या ये क्लियर है? अगर डार्क रिएक्शन की लोकेशन की बात करें, ये स्ट्रोमा, तो डार्क रिएक्शन की लोकेशन स्ट्रोमा है क्योंकि वहां पर एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। डार्क रिएक्शन के क्या प्रेजेंट है? एंजाइम प्रेजेंट है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है। अब हम बात करते हैं डार्क रिएक्शन की डिस्कवरी की। डार्क रिएक्शन की डिस्कवरी कैल्विन के नाम से रिलेटेड हम करते हैं। कैल्विन, मेलविन, कैल्विन एक साइंटिस्ट थे, है ना, उनके नाम पे करते हैं। सुन लो पहले कैल्विन के नाम से क्यों करते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध या सेकंड वर्ल्ड वॉर उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में चल रहा था, 1939 से 1945 के बीच में चल रहा था। सिचुएशन ये थी कि जो जापान है वो आसानी से हार मानने वाला नहीं था। तो यूएस ने क्या किया था, 1945 में रेडियो एक्टिविटीज को यूज करके एटॉमिक बम हिरोशिमा नागासाकी में अगस्त के दिन थे, 9 और 6 अगस्त को गिराया था। तो वो रेडियो एक्टिविटी का एक ऐसा यूज था जो नेगेटिव यूज था। कैल्विन ने क्या किया, रेडियो एक्टिविटी का एक पॉजिटिव यूज दिखाया उसी ईयर्स के आसपास। उन्होंने क्या किया, रेडियो एक्टिविटी को यूज किया क्या पता करने के लिए कि किस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स होती है डार्क रिएक्शन में। मेरी बात समझ में आ रही है, किस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स होती है डार्क रिएक्शन में। यह काम किसने किया, यह काम किया कैल्विन ने। तो कैल्विन ने यूज किया, देखो यूज किया रेडियो आइसोटोप। आपको समझ में आना चाहिए कि रेडियो आइसोटोप का क्या मतलब होता है। कार्बन का नॉर्मल आइसोटोप होता है नॉर्मल सी ट्वेल्व, लेकिन अगर मैं सी फोर्टीन लूंगा ये रेडियो आइसोटोप है। तो रेडियो आइसोटोप वाली जो है ये सी फोर्टीन वाली सी ओ टू है, तो ये रेडियो एक्टिव हो गई। ये कैसी हो गई, रेडियो एक्टिव। अब इसको क्या कर सकते हैं, ट्रेस कर सकते हैं। ट्रेस का मतलब इसको हम पता लगा सकते हैं ये कहां जा रही है। तो एक तरीके से कैल्विन ने क्या किया, एल्गी की फोटोसिंथेसिस स्टडी करी। उन्होंने क्या किया, स्टडी करी एल्गी की फोटोसिंथेसिस, स्टडी एल्गल फोटोसिंथेसिस, और उस एल्गल फोटोसिंथेसिस में क्या पता लगाया कि किस तरीके से CO2 fix होती है। तो पूरा क्या किया बेटा उन्होंने, उन्होंने क्या-क्या पता लगाया, उन्होंने वर्कआउट किया। वर्कआउट किया क्या, complete pathway, complete dark reaction, पूरा डार्क रिएक्शन के जो स्टेप्स थे उनका पता लगाया, उनका पता लगाया। इसीलिए उस स्टेप्स को कैल्विन साइकिल कहते हैं। और उसका पहला प्रोडक्ट, पहला प्रोडक्ट जो है 3 कार्बन का है, इसीलिए उसको सी थ्री साइकिल भी कहते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? तो कैल्विन ने क्या किया, एल्गल फोटोसिंथेसिस को पढ़ा और वहां पर रेडियो एक्टिव आइसोटोप यूज करे, सी फोर्टीन वाली सी ओ टू यूज करी, उससे उन्होंने रेडियो एक्टिविटी का एक पॉजिटिव यूज दिखाया। तो कहीं ना कहीं उन्होंने डार्क रिएक्शन के पूरे स्टेप पता करे। दूसरा उन्होंने कहा कि डार्क रिएक्शन में पहला प्रोडक्ट, मान लो मैं कार्बन डाइऑक्साइड देता हूं और वो पहले किसमें जाती है, मान लो ये, ये मार्कर है और मेरे हाथ में ये बॉटल है, मान लो दो चीजें हैं, मैंने क्या किया, रेडियो एक्टिव कार्बन डाइऑक्साइड दी, भाई वो बॉटल में गई, मार्कर में गई, वो भी तो रेडियो एक्टिव हो जाएँगे। तो ऐसे उन्होंने कहा कि जो पहला प्रोडक्ट है, पहला प्रोडक्ट है वो तीन कार्बन का पीजीए है। तीन कार्बन का क्या है, पीजीए, जिसे हमने नाम दिया फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। तीन कार्बन का पीजीए है जिसको मैंने नाम दे दिया फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? फॉस्फोग्लिसरिक एसिड हमने नाम दे दिया तीन कार्बन का, वो पीजीए था, ये पहला प्रोडक्ट था, ये पता लगाया। अब क्या हुआ बेटा, अब क्या हुआ, कहानी ऐसी थी कि कैल्विन ने एल्गल photosynthesis में कहीं ना कहीं ये पता लगा लिया कि डार्क रिएक्शन के पूरे स्टेप क्या है, और इन्हें पता चला कि डार्क रिएक्शन जो है वो एक साइक्लिक प्रोसेस है, मतलब साइकिल है। दूसरी चीज उन्हें पता चली कि पहला प्रोडक्ट तीन कार्बन का एक एसिड है जिसे हम पीजीए कहते हैं, ठीक है। फिर ये हुआ, क्या सारे प्लांट्स में तीन कार्बन का बनता है? नहीं। हुआ ये कि in most plant, in most plant पहला प्रोडक्ट, फर्स्ट प्रोडक्ट जो मिला वो तीन कार्बन का मिला। फर्स्ट प्रोडक्ट कितने कार्बन का मिला? तीन कार्बन का, जो क्या था, पीजीए, ठीक है। क्या हुआ, इन सम प्लांट्स, कुछ प्लांट्स ऐसे थे जिनमें first product, first product different scientist ने किया, फर्स्ट प्रोडक्ट चार कार्बन का था जो ओए था। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जो क्या था, ओए था। अब मैं जो आपको बता रहा हूं वो समझते हुए चलना। पहला प्रोडक्ट तीन कार्बन का पीजीए है, दूसरा प्रोडक्ट जो है in some plant first product जो है चार कार्बन का मिला ओए। ओए की फुल फॉर्म है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है, ओए की फुल फॉर्म है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। क्या मेरी बात समझ में आ रही है, बताइए। ओए की फुल फॉर्म है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, चार कार्बन का प्रोडक्ट है, चार कार्बन का प्रोडक्ट है ओए का, चार कार्बन का प्रोडक्ट है ओए का ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। अब मैं आपसे यह जानना चाह रहा हूं कि ऐसे प्लांट जिनमें चार कार्बन का पहला प्रोडक्ट बन रहा हो, इन्हें कहा गया सी फोर प्लांट और इन्हें कहा गया सी थ्री प्लांट, ठीक है सर। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, बड़ा मतलब ऐसा हुआ कि यार ठीक है चलो पहला प्रोडक्ट मान लेते हैं बहुत सारे प्लांट्स में तीन कार्बन का, मैं आपसे ये कहता हूं कि ऐसा मान लेते हैं कि पहला प्रोडक्ट तीन कार्बन का है पीजीए, और वो बना कैसे है, CO2 मैं इस कंपाउंड में जोड़ रहा हूं और तीन कार्बन का फर्स्ट प्रोडक्ट बन रहा है। अब आपसे मैं अगर पूछूँ कि इसको क्या बोलोगे, इसको, इसको बोलोगे प्राइमरी CO2 acceptor, मतलब जिसने CO2 लिया पहली बार, यही तो बोलोगे भाई इसने CO2 लिया, भाई इस कंपाउंड ने CO2 लिया तो इसे कहोगे प्राइमरी पहला CO2 acceptor, और उससे तीन कार्बन का बन गया। साइंटिस्ट क्या करते रहे फॉर मैनी ईयर्स, कई सालों तक, फॉर मैनी ईयर्स वो क्या करते रहे, वो सर्च करते रहे, सर्च ऑफ मेरे पास पाँच कार्बन का, sorry search of two carbon, दो कार्बन का प्राइमरी एक्सेप्टर वो सर्च करते रहे। मतलब मैं आपसे ये समझाना चाह रहा हूं, अगर मैं आपसे सिंपल पूछूं, मुझे बताओ अगर पहला प्रोडक्ट तीन कार्बन का है, CO2 जोड़ के बनाए, तो आपके हिसाब से प्राइमरी CO2 acceptor कितने कार्बन का होगा? आप कहोगे सर दो कार्बन का। तो साइंटिस्ट लोग भी तो यही खोजते रहे, वो खुद खोजते रहे यार दो कार्बन का कोई प्राइमरी CO2 acceptor दिखाओ, पर उनको मिला नहीं। उनको प्राइमरी CO2 acceptor दो कार्बन का मिला नहीं। फाइनली उन्होंने क्या किया, फाइनली फाइनली आरयूबीपी मिला। अब ये आरयूबीपी क्या है? आरयूबीपी पांच कार्बन का है। इसकी फुल फॉर्म सुनना, राइब्यूलोज। आपने राइबोज सुना है? हां सर सुना है। राइबोज में एल्डिहाइड ग्रुप होता है, राइब्यूलोज में कीटोन ग्रुप होता है। होती ये भी पांच कार्बन की शुगर है। तो राइब्यूलोज वन फाइव पहली और पांचवी कार्बन पर बिस फॉस्फेट, बिस का मतलब दो फॉस्फेट है, इसे हम आरयूबीपी कहते हैं। तो आरयूबीपी एक ऐसी शुगर है जिसमें दो फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है। तो पहला जो मिला ना मुझे वो आरयूबीपी मिला जिससे CO2 जोड़ के। पर ऐसे कैसे हुआ? हुआ यह होगा कि आरयूबीपी पांच कार्बन था, उससे CO2 जुड़ती थी, टोटल छह कार्बन हो गया। पीजीए जो बनते थे वो तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल बनते थे, ऐसा होता रहा होगा। तो अब हम क्या करते हैं, पूरा प्रोसेस पढ़ते हैं, पर मेरे दिमाग में मोटा मोटा एक आइडिया बन गया है कि डार्क रिएक्शन, इसे बायोसिंथेटिक फेज कहते हैं, ये स्ट्रोमा में होता है, इसके सभी एंजाइम स्ट्रोमा में होते हैं। कैल्विन ने क्या किया, काफी ज्यादा मेहनत करके पूरा स्टेप फाइंड आउट किया, पूरी साइकिल फाइंड आउट करी। उन्होंने बताया कि ये साइक्लिक प्रोसेस है और इसमें पहला प्रोडक्ट हमारे पास पीजीए बनता है। काफी सारे प्लांट्स में डिफरेंट साइंटिस्ट ने पीजीए खोजा, लेकिन कुछ प्लांट्स को मिला, कुछ प्लांट्स में उन्हें ओए मिला, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। तो उन्होंने कहा कि कुछ प्लांट्स में पहला प्रोडक्ट जो है वो चार कार्बन का भी बनता है, इसलिए उन प्लांट्स को सी फोर प्लांट्स बोला गया। साइंटिस्ट लोगों ने सोचा कि क्यों ना प्राइमरी CO2 acceptor पता किया जाए। वो काफी सालों तक दो कार्बन का प्राइमरी CO2 acceptor खोज रहे थे, पर उन्हें मिला नहीं। उन्हें फाइनली पता चला कि यार ये जो प्राइमरी CO2 acceptor है ये दो कार्बन का ना होके पांच कार्बन का होता है। तो ये जो पांच कार्बन का प्राइमरी CO2 acceptor है, इसके साथ अगर आप जोड़ देंगे तो फाइनली हमारे पास क्या बन जाएगी, ये बन गया। तो आ जाते हैं कैल्विन साइकिल पे। Now what is Calvin cycle, ध्यान से सुने, व्हाट इज कैल्विन साइकिल. ठीक है, कैल्विन साइकिल क्या है, जो आ, किसने बताई है बेटा, आपके कैल्विन ने जो बताई वो क्या है कैल्विन साइकिल, सुनो। इसका एक और नाम सी थ्री साइकिल है, क्योंकि पहला प्रोडक्ट तीन कार्बन का। यहां पर देखना बेटा, ये आपके पास आरयूबीपी है, आरयूबीपी पांच कार्बन की शुगर है। हम स्ट्रक्चर भी देख सकते हैं, मैं पांच कार्बन आपके लिए ड्रॉ कर देता हूं। आप सभी को पता, अगर इस पे कीटोन ग्रुप बनाना है तो कीटोन कहीं बीच में बना दिया। यहां सी एच टू ओ एस था, पर इस एच की जगह, इस एच की जगह यहां फॉस्फेट जुड़ गया। ऐसे यहां सी एच टू ओ एस था, एच की जगह फॉस्फेट जुड़ गया, बाकी यहां ओ एच, ओ एच और एच और एच। तो इसका मतलब यह है कि ये पांच कार्बन की फर्स्ट और फाइव दोनों पे फॉस्फेट है। तो इसकी फुल फॉर्म हो गई राइब्यूलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट। अब आपको एक बात समझ में आ गई यहां पर कि राइब्यूलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट क्या है, एक तरह की शुगर है।
हमने क्या किया, हमने इस शुगर पर सबसे पहले CO2 लाकर जोड़ा, ऐसे CO2 लाकर शुगर पर जोड़ा। जब आप शुगर पर CO2 जोड़ेंगे उस स्टेप को आप नाम देंगे कार्बोक्सिलेशन। तो आपने किसकी कार्बोक्सिलेशन करी? आरयूबीपी की। आरयूबीपी पे CO2 जोड़ने को कार्बोक्सिलेशन कहेंगे, ठीक है। अब यहां पर जो कंपाउंड बना उसका नाम बना पीजीए। पीजीए कितने कार्बन है? तीन कार्बन। पीजीए कितने कार्बन है भाई? तीन कार्बन है पीजीए। तीन कार्बन के कितने मॉलिक्यूल बने? दो। आप खुद देख सकते हो पीजीए तीन कार्बन है, तो पीजीए मेरा स्टेबल प्रोडक्ट है, पहला स्टेबल प्रोडक्ट है, है ना। पीजीए एसिड है, हाँ, शुगर नहीं है, एसिड है, ठीक है सर। अब क्या है, मेरे को आपको समझना पड़ेगा, मुझे पीजीए से शुगर बनानी है। हमेशा याद रखो बेटा, आपको कुछ कुछ आइडिया होना चाहिए। पीजीए एक तरह का एसिड है, ठीक है। उस एसिड से अगर आपको शुगर बनाने है, शुगर की डेफिनेशन होती है या तो उस पे एल्डिहाइड ग्रुप हो या कीटोन ग्रुप हो और एक से ज्यादा OH हो। अगर मैं आपको पीजीए का स्ट्रक्चर दिखाऊं तो आपको आइडिया हो जाएगा। ये देखो COH है, ठीक है, उसके बाद यहां CH2 के साथ OS था, यहां OH है और यहां H है, ठीक है। इस कंपाउंड का नाम है ग्लिसरिक एसिड, लेकिन यहां पर इस तीसरी कार्बन पर फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, तो एक OH ये रहा और यहां एक OH था, दो तो OH होकर ये एसिड हो गया। अगर इस एसिड को रिड्यूस करके एल्डिहाइड बना दो तो पीजीए एक एसिड शुगर में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है, पीजीए क्या है? एसिड है। अगर किसी एसिड को आप एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर दो इस ग्रुप को, तो ये शुगर बन जाएगी, उस पर OH होने चाहिए दो बस। तो मुझे यहां पे क्या करनी पड़ेगी? रिडक्शन करनी पड़ेगी, क्योंकि रिडक्शन के बिना बनेगा नहीं। रिडक्शन करने के लिए मेरे पास रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए दो NADPH, और वो यूज हो गया है। दो NADPH जो मैंने बनाया था ना लाइट रिएक्शन में, वो ये यहां पर यूज हो गया। उसके अलावा मुझे दो एटीपी भी खर्च करनी पड़ेगी, यहां दो एडीपी आ गया। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि मुझे इस एसिड से क्या बनानी है, शुगर बनानी है, और वो जो शुगर बनेगी वो तीन कार्बन की बनेगी, क्योंकि एसिड तीन कार्बन का है। तो उस शुगर का नाम है ट्रायोज फॉस्फेट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ट्रायोज फॉस्फेट तीन कार्बन की शुगर है, और वो बनी कैसे है? रिडक्शन से। रिडक्शन में दो NADPH और दो एटीपी खर्च होंगे। क्या यहां तक क्लियर है? अब सुनो ध्यान से, आपने यहां पर कितनी कार्बन फिक्स करी है? एक, ठीक है। अब क्या करोगे, क्योंकि ये साइकिल चलती रहे, क्योंकि ये साइक्लिक प्रोसेस है, दोबारा से प्रोसेस पूरा चलता रहे, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक स्टेप और करना पड़ेगा जिसे रीजनरेशन कहते हैं। सर क्या कह रहे हो, मतलब आपने कहा था कि कैल्विन साइकिल में शुगर बनती है, ग्लूकोज की बात करी थी, वो कहां है? ये देख बेटा, ये तीन कार्बन की है, यहां नीचे इससे ग्लूकोज बनेगा, ठीक है, ग्लूकोज में कन्वर्ट होगा। लेकिन मुझे इस ट्रायोज फॉस्फेट से यह भी बनाना है आरयूबीपी, ताकि पूरा प्रोसेस चलता रहे। इसमें मैं क्या खर्च करूंगा, इसमें एक एटीपी खर्च करूंगा और यहां एडीपी बनेगा। इसका मतलब क्या हुआ, सुनना ध्यान से। इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप ध्यान से देखो हम क्या कर रहे हैं, हम एक शुगर है 5 कार्बन की, उस पे लाकर CO2 जोड़ रहे हैं कार्बोक्सिलेशन, उससे एक एसिड मिल रहा है जिसकी रिडक्शन करके हम शुगर बना रहे हैं। ये शुगर तो 3 कार्बन की है, इसको फिर कन्वर्ट करते हैं ग्लूकोज में, बता रहा हूं कैसे। फिर इससे रीजनरेशन भी करते हैं ताकि साइकिल चलती रहे। एक एटीपी यहां लगती है, एक यहां। तो इसका मतलब अगर आप ध्यान से देखें तो एक CO2 fix करने में, इसको फिक्स करने में हमने क्या किया, 3 एटीपी खर्च करी, इसमें से 2 रिडक्शन में और एक रीजनरेशन में। आपको समझ में आ रही है, एक रीजनरेशन में हमने खर्च की। अब आप एक चीज समझो, यहां पर कितने एनएडीएच लग गए आपको समझ में आ गई, ठीक है, और 2 एनएडीपीएच खर्च किए, और ये दोनों कहां बने थे, लाइट रिएक्शन में बने थे। क्या याद आ रहा है ये बात, दोनों कहां बने थे, लाइट रिएक्शन में, ठीक है सर। सर इसमें बस ये वाला पॉइंट थोड़ा सा क्लियर नहीं है, एक रीजनरेशन और ग्लूकोज वाली बात, उस पर आ रहा हूं मैं, ठीक है। पर एक, एक आइडिया लग गया, ये शुगर है, ये भी शुगर है, सिर्फ ये एसिड है, एसिड की रिडक्शन करके शुगर बनाते हैं, ठीक है। अब आपके पास अगर आप ध्यान से देखो, कार्बोक्सिलेशन किसकी कर रहे हैं, आरयूबीपी की। आरयूबीपी पे CO2 जोड़ा तो क्या बनाया, पीजीए। यही स्टेप था, ये पहला स्टेबल प्रोडक्ट है। कितने कार्बन है, 3 कार्बन। कितने मॉलिक्यूल बने थे, 2, ठीक है। ऐसे ही यहां पर, यहां पर भी इसके कितने मॉलिक्यूल बनेंगे, 2। आगे चलो, आगे देखो, अब बात कर रहे हैं रिडक्शन की, तो पीजीए को रिड्यूस किया है और क्या बनाया है, ट्रायोस फॉस्फेट। रीजनरेशन, किसकी रीजनरेशन कर रहे हैं, ट्रायोस फॉस्फेट से हम क्या बना रहे हैं, आरयूबीपी बना रहे हैं, और ट्रायोस फॉस्फेट से शुगर भी बना रहे हैं, ठीक है सर। थोड़ा सा आइडिया दो क्या हो क्या है। मैं आपसे पूछता हूं आरयूबीपी कितने कार्बन है, सर 5 कार्बन है। इधर देखिए बेटा, आरयूबीपी कितने कार्बन है, सर 5 कार्बन है। पीजीए कितने कार्बन है, 3 कार्बन। इसके कितने मॉलिक्यूल बने थे, 2, ठीक है। यहां आपने क्या जोड़ी थी, CO2। ध्यान से देखना। अब मैं आपसे क्या कहता हूं, आप एक काम करो, आरयूबीपी के 6 मॉलिक्यूल ले लो, टोटल कार्बन 30 हो गई, हाँ सर। इसके भी 6 मॉलिक्यूल ले लो, ठीक है। तो आपने 6 से मल्टीप्लाई किया, इसे भी 6, इसे भी 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो 12 हो जाएगा। टोटल कार्बन क्या हो गई यहां, 36, 6 ये और 30 ये, है ना, 36 आ गई। अब ध्यान से सुनना, ट्रायोस फॉस्फेट के भी 12 मॉलिक्यूल बन गए, उसमें से 2 मॉलिक्यूल नीचे ले आओ, इसका मतलब छह कार्बन नीचे ले आए, आप ग्लूकोज बन गए। कितने मॉलिक्यूल रह गए? दस मॉलिक्यूल। दस मॉलिक्यूल रह गए किसके? ट्रायोज फॉस्फेट के। इसका मतलब कितनी कार्बन रह गई? तीस कार्बन रह गई। तो तीस ही तो चाहिए यहाँ पर। आप खुद देखो, ये थर्टी कार्बन है ना, तो आपको यह समझना पड़ेगा कि अगर मुझे बैलेंस फॉर्म में देखना है तो मुझे छह CO2 से बात करनी पड़ेगी, क्योंकि छह CO2 ही तो एक ग्लूकोज बनाएगा। तो ट्रायोज फॉस्फेट के बारह में से दो मॉलिक्यूल नीचे आते हैं, दस वापसी जाते हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज और समझनी पड़ेगी कि अगर मुझे एक ग्लूकोज बनाना है, देखो एक CO2 जब फिक्स करनी थी तो मेरे पास तीन एटीपी और दो एनएडीपीएच लगे थे, इस बात में कोई डाउट है नहीं सर। लेकिन अगर मुझे छह CO2 fix करनी है तो मेरे पास कितने 18 एटीपी और 12 एनएडीपीएच लगेंगे। कोई डाउट है इस बात को देख लो, क्लियर है कि नहीं बताओ। ठीक है, तो मेरे पास 18 एटीपी और 12 एनएडीपीएच लगेंगे, 18 एटीपी और 12 एनएडीपीएच लगेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बोलो बोलो जल्दी से। तो हमारे पास क्लियर होना चाहिए कि कार्बोक्सिलेशन, ध्यान देंगे बेटा, कार्बोक्सिलेशन और रिडक्शन और रीजनरेशन, ये तीन स्टेप है। ठीक है, आप देख लो ग्लूकोज बनाने के लिए यहाँ छह CO2 लगा, मैंने सिक्स से मल्टीप्लाई करके ये वैल्यू लिखी है। क्लियर है, आप देख सकते हो। ठीक है, तो कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन और रीजनरेशन, ये हमारे पास तीन स्टेप हमने यहाँ लिखे हैं। ठीक है, तो ये कैल्विन साइकिल हो गई। ठीक है, अब कैल्विन साइकिल में जो मेन एंजाइम है, ध्यान सुनेंगे बेटा, तीन स्टेप थे, कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन, रीजनरेशन। ठीक है, मेन एंजाइम जो है, जो पहला स्टेप करा रहा है, कौन सा मेन एंजाइम, कौन सा स्टेप? कार्बोक्सिलेशन वाला। कार्बोक्सिलेशन कराने वाले एंजाइम का नाम क्या है? रुबिस्को। मतलब मेरा पॉइंट ये है यहाँ पर कि जैसे हमने क्या किया है बेटा, ध्यान देंगे, हमने क्या किया है, आप इस चीज को समझो, हमने क्या किया, हमने कहा कि यहाँ डार्क रिएक्शन हो रहा है, ये देखो स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन हो रहा है, तो इस लोकेशन पर एंजाइम प्रेजेंट है रुबिस्को। ये रुबिस्को एंजाइम जो है ना, नाम देखो इसका क्या है, रुबिस्को। रुबिस्को की फुल फॉर्म है ribulose, ribulose one five bisphosphate carboxylase, carboxylase और साथ में ऑक्सीजनेज। मतलब क्या हुआ, रुबिस्को एक ऐसा एंजाइम है जो कार्बोक्सिलेशन स्टेप कराया, जिसने क्या किया, आरयूबीपी को कंबाइन किया CO2 के साथ और क्या बनाया, पीजीए बनाया। इस, ये मेन एंजाइम है, ये मेन एंजाइम है कैल्विन साइकिल का, इसका नाम रुबिस्को है। ये दिखने में कुछ ऐसा है, जिस पर दो साइट है, एक साइट जिस पर ये आरयूबीपी बाइंड करता है, एक साइट जिस पे CO2 बाइंड करता है। तो हम ये समझते हैं कि when RuBP combine with CO2, combine with CO2, तो रुबिस्को कैसे काम कर रहा है? Rubisco acting as carboxylase. Clear है? रुबिस्को कैसे काम कर रहा है? Acting as carboxylase. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो हमने यहां पर क्या बात करी, सुनना ध्यान से। हमने यहां पर क्या बात करी है समझो। हमने यहां पर यह देखा कि आरयूबीपी और CO2, ठीक है, आरयूबीपी और CO2 जो है ये दोनों अगर लगते हैं तो रुबिस्को एज अ कार्बोक्सिलेज काम कर रहा है। पर रुबिस्को की एक प्रॉपर्टी और होती है, रुबिस्को क्या कर सकता है, आरयूबीपी के साथ, आरयूबीपी के साथ ऑक्सीजन को भी कंबाइन कर सकता है। तो RuBP can combine with oxygen, तो रुबिस्को कैसे काम कर रहा है, एक्टिंग एज ऑक्सीजनेज। तो इसीलिए इसके नाम में दो पार्ट है, कार्बोक्सिलेज, ऑक्सीजनेज। तो रुबिस्को क्या है बेटा, मोस्ट अबंडेंट एंजाइम होता है अर्थ पे, सबसे ज्यादा मात्रा में मिलने वाली प्रोटीन या एंजाइम रुबिस्को ही है। रुबिस्को एक ऐसा एंजाइम है जिसके पास ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि वो आरयूबीपी के साथ CO2 और ऑक्सीजन दोनों को कंबाइन कर सकता है। पर रुबिस्को क्या ऐसा है कि जिसका मन कर रहा है अपनी मर्जी से करेगा? ऐसा तो नहीं है, रुबिस्को इंसान तो है नहीं। तो क्या कंडीशन होती है कि रुबिस्को कार्बोक्सिलेज की तरह काम करता है और क्या कंडीशन होती है एज अ ऑक्सीजनेज काम करता है? यहां पर दो तीन सवाल मेरे मन में आ रहे हैं। सबसे पहले रुबिस्को है कहां पर? रुबिस्को स्ट्रोमा में है। रुबिस्को जब CO2 के साथ कंबाइन करता है तो हमारा एक फायदा है, हमारे पास पीजीए बनता है और उसके भी दो मॉलिक्यूल बनते हैं जो कहां यूज होते हैं, शुगर बनाने में यूज होते हैं। पर हमारे मन में यह सवाल उठता है कि जब रुबिस्को आरयूबीपी को ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है तो क्या कोई फायदे की चीज बनती है, क्या हमें फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है? इस टॉपिक को हम बोलते हैं फोटो रेस्पिरेशन। फोटो रेस्पिरेशन एक ऐसा टॉपिक है जिसमें हम ये जानते हैं, हम ये पढ़ते हैं कि रुबिस्को कुछ स्पेशल कंडीशन में आरयूबीपी को ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है। उस स्पेशल कंडीशन में जो प्रोडक्ट बनते हैं वो हमारे फायदे के नहीं है, प्लांट के फायदे के नहीं है। लेकिन क्या ऐसा है कि रुबिस्को को मजबूरी हो गई कि ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करना पड़ा। यहां पर जो पॉइंट है, इस टॉपिक को हम फोटो रेस्पिरेशन कहते हैं। तो हमने यहां पर कुछ ऐसी बातें सीखी, हमने यहां पर कुछ ऐसी बातें सीखी कि व्हाट इज फोटो रेस्पिरेशन। तो हमने सबसे पहले यह देखा कि जो मेन एंजाइम है फोटोसिंथेसिस का, मेन एंजाइम उस एंजाइम का नाम रुबिस्को है। रुबिस्को की एक परेशानी है कि वो क्या करता है, can act as carboxylase and oxygenase दोनों। वो कार्बोक्सिलेज की तरह भी काम कर सकता है और ऑक्सीजनेज की तरह भी काम कर सकता है। मन में जो सवाल आ रहा है कि जब rubisco, when rubisco act as oxygenase कुछ नुकसान होगा क्या? फिर हम बात करेंगे कब काम करता है, कुछ नुकसान पहुंचेगा, मैं ये जानना चाह रहा हूं, मैं कुछ नुकसान पहुंचेगा ये जानना चाह रहा हूं। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? ठीक है बेटा। तो हमें क्या देखना है कि रुबिस्को कब एज अ ऑक्सीजनेज काम करता है। तो पहले जरा ये देख लो कि जब ऑक्सीजनेज की तरह काम करेगा तो क्या होगा, जरा समझना इस बात को। ऑक्सीजनेज की जरा जिस तरह जब काम करेगा तो क्या होगा एग्जैक्टली। देखो ये आरयूबीपी है, ठीक है, उसके साथ ऑक्सीजन कंबाइन कर दी हमने, तो जब ऑक्सीजन कंबाइन करेंगे तो पीजीए बनेगा, ये बड़ी स्ट्रेंज बात है, पर साथ में एक और कंपाउंड बन रहा है जिसका नाम फॉस्फोग्लाइकोलेट है। अब आपको यहां पर एक प्रॉब्लम समझ में आएगी, वो क्या था कि जब एज अ कार्बोक्सिलेज काम कर रहा था, मतलब आरयूबीपी के साथ जब मैं CO2 combine कर रहा था, समझो इसे, तो मेरे पास दो मॉलिक्यूल बन रहे थे किसके, मेरे पास क्या बन रहे थे, दो मॉलिक्यूल बन रहे थे किसके, फॉस्फोग्लाइकोलेट है, दो मॉलिक्यूल बन रहे थे किसके, पीजीए के। मतलब पूरी की पूरी देखो पांच कार्बन ये और एक कार्बन ये, पूरी की पूरी यूज हो जा रही थी पीजीए बनाने में। लेकिन यहां पर आप देखोगे कि तीन कार्बन तो चलो यूज हो गई पीजीए बनाने में, पर दो कार्बन का एक वेस्ट प्रोडक्ट बन गया जिसका नाम फॉस्फोग्लाइकोलेट है। तो हमें यहां पर यह समझ में आ रहा है कि यार रुबिस्को जब एज अ कार्बोक्सिलेज काम करता है तो फायदे की बात है, क्योंकि पूरी छह कार्बन, पांच जो पहले से थी और एक जो नई आई, वो पीजीए में यूज हो गई बनाने में, और उससे हम शुगर बना लेंगे। लेकिन जब आरयूबीपी ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर रहा है तो एक वेस्ट प्रोडक्ट बन रहा है फॉस्फोग्लाइकोलेट, वो छह में से सिर्फ तीन कार्बन यूज हो पाई। और फिर क्या करते हैं बेटा, कोशिश करता है प्लांट कि चलो किसी तरीके से इसको पीजीए में कन्वर्ट कर ले, पर उसके लिए वो क्या करता है, इसके भी दो मॉलिक्यूल लेता है, मतलब पीजी के दो मॉलिक्यूल लेने पड़ते हैं। इसका मतलब क्या होगा कि अगर वो दो मॉलिक्यूल लेता है किसके, पीजी के, तो उससे वापसी एक पीजीए मिल जाता है और एक CO2 लॉस हो जाती है। थोड़ा सा इसको और प्रॉपर समझते हैं। मतलब क्या हुआ, अगर मैं दो आरयूबीपी लूंगा, दो आरयूबीपी लूंगा, इस दो आरयूबीपी से दो ऑक्सीजन कंबाइन करूंगा तो मेरे पास दो पीजीए बनेंगे और साथ के साथ दो पीजी बनेंगे। ये दो पीजी कितनी कार्बन है? दो, टू इंटू टू, मतलब दो कार्बन का कंपाउंड है ये, और दो से मल्टीप्लाई करा तो टोटल ये चार कार्बन है। ये तीन ऑर्गेनल में घूमते हैं, क्लोरोप्लास्ट में तो ये पहले से है, उसके बाद ये जाते हैं किसमें? परऑक्सीजोम में, फिर किसमें जाते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में, है ना, माइटोकॉन्ड्रिया में जाते हैं। फिर ये वापसी जाकर पीजीए बना तो लेते हैं, लेकिन मेरे पास एक CO2 का लॉस हो जाता है। मतलब मेरा पॉइंट यहां पर यह समझाने का है कि आरयूबीपी के दो मॉलिक्यूल टोटल कार्बन कितनी हो गई? दस, ठीक है। दस कार्बन में से मेरे पास यहां पर पीजीए छह कार्बन वापसी आ गई, ठीक है। फिर दो पीजी बने, तीन कार्बन फिर से वापसी आ गई, एक पीजी और आ गया। नुकसान क्या हो गया? एक कार्बन डाइऑक्साइड लॉस हो गई। तो आपको यह समझना पड़ेगा what is photo respiration. Light की प्रेजेंस में ये CO2 release हो रही है और ये माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। हो क्या रहा है कि क्लोरोप्लास्ट है, ये क्लोरोप्लास्ट का ये स्ट्रोमा है, इस स्ट्रोमा में मेरे पास क्या हो रहा है जरा समझना। ये हमारे पास स्ट्रोमा है, समझो इस बात को, ये हमारे पास स्ट्रोमा है। तो जब हम स्ट्रोमा की बात करेंगे, जब हम स्ट्रोमा की बात करेंगे तो हमारे पास क्या एग्जैक्टली हो रहा है कि ये जो हमारे पास स्ट्रोमा है यहां पर, ये जो हमारे पास स्ट्रोमा है यहां पर, इस स्ट्रोमा के अंदर जो रुबिस्को एंजाइम है वो नॉर्मली तो किससे कंबाइन करता है? CO2 से कंबाइन करता है। कुछ स्पेशल कंडीशन में वो ऑक्सीजन से कंबाइन कर देता है। वहां पर एक बाई प्रोडक्ट बनता है फॉस्फोग्लाइकोलेट। उस बाई प्रोडक्ट को तीन ऑर्गेनल यूज करके क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, हम वापसी पीजीए बना तो लेते हैं, पर एक CO2 का नुकसान हो जाता है। इसीलिए इसे रेस्पिरेशन कह रहे हैं। इसे क्या बोल रहे हैं? रेस्पिरेशन। अब यहां पर एक चीज बच्चों को अजीब लगेगी कि यार फिर हम कंबाइन क्यों कर रहे हैं? ऐसा क्या हो रहा है कि प्लांट की मजबूरी है कि रुबिस्को को ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करना पड़ रहा है आरयूबीपी के साथ, क्योंकि अच्छा ये होता कि आरयूबीपी CO2 से कंबाइन होती। आपको नुकसान ये क्यों फील होगा? क्योंकि कुछ बच्चे कहेंगे कि यार पीजीए मिल तो गया, नहीं, एक कार्बन डाइऑक्साइड का नुकसान हो गया, और ये कार्बन डाइऑक्साइड आरयूबीपी की है जो ऑलरेडी फिक्स हो चुकी थी। आपको समझ में आ रहा है? तो फोटो रेस्पिरेशन एक तरह का नुकसान है, आप समझो फोटो रेस्पिरेशन क्या है, एक तरह का लॉस है बेटा, लॉस है। और ये लॉस क्यों हो रहा है आपको समझना पड़ेगा। तो फोटो रेस्पिरेशन क्या होता है, किन कंडीशंस में होता है? तो फोटो रेस्पिरेशन जो है उसका एग्जैक्ट मीनिंग ये है कि when Rubisco काम करेगा ऑक्सीजनेज की तरह, एक्ट एज ऑक्सीजनेज। ये ऐसा रेस्पिरेशन है जिसमें एनर्जी नहीं बनती। इसमें क्या CO2 form होती है? यस। इसमें पीजी बनता है, दो कार्बन का पहला प्रोडक्ट फॉस्फोग्लाइकोलेट ये बनता है। इसमें एटीपी नहीं बनती, एटीपी नहीं बनती, not form. एक तरीके से इनडायरेक्टली यूज हो रहा है एटीपी, क्योंकि आरयूबीपी खराब कर रहे हैं, यूज हो रहा है, ठीक है। किन कंडीशंस में ये होता है, कंडीशन सुन लो।
कंडीशन ये है कि मेरे पास ये रुबिस्को है, यहां पर मेरे पास आरयूबीपी लगता है, CO2 और ऑक्सीजन कंपीट करते हैं। ऑल्दो रुबिस्को की प्रेफरेंस CO2 के लिए है, पर CO2 oxygen compete करते हैं। तो हमें समझना पड़ेगा कि CO2 and oxygen compete करता है, compete with binding on rubisco, binding on rubisco. जबकि रुबिस्को की भले ही प्रेफरेंस किसके लिए है, रुबिस्को को प्रेफर है क्या, रुबिस्को प्रेफर करता है CO2, rubisco prefer करता है क्या, CO2 को प्रेफर करता है, CO2 को क्या करता है, प्रेफर करता है। आप समझे ध्यान से, CO2 और ऑक्सीजन, ध्यान से सुने बेटा, CO2 को प्रेफर करता है रुबिस्को। तो हमने यहां पर क्या किया, हमने यहां पर क्या किया, CO2 और ऑक्सीजन है ना कंपीट करते हैं बाइंडिंग ऑन रुबिस्को, समझो इससे कंपटीशन करते हैं। चलो देख लेते हैं। तो हम क्या करेंगे बेटा, हम यहां पर यह करेंगे कि हम आ, ये देखेंगे, कंडीशंस की बात कर रहे हैं, किन कंडीशन में ऑक्सीजन से बाइंड करता है। पहला, when oxygen की कंसंट्रेशन आसपास हाई हो। ऐसा कब होता है, ये बड़े-बड़े ट्रीज हैं, इनके नीचे ऑक्सीजन ज्यादा होती है क्योंकि ऑक्सीजन बनाते हैं, तो इसको कहते हैं कैनोपी। उसके अलावा हाई लाइट इंटेंसिटी में, जब हाई लाइट इंटेंसिटी हो, ऐसी कंडीशन कहां होगी, इक्वेटर के पास। High light intensity, high temperature हो, हाई टेम्परेचर हो और CO2 की कंडीशन, CO2 क्या हो, लो हो मेरे पास। इन कंडीशन में रुबिस्को कैसे काम करेगा, एज अ ऑक्सीजनेस की तरह काम करेगा। क्लियर है कि नहीं? तो रुबिस्को एज अ ऑक्सीजनेस की तरह काम करेगा, कैसे, कैसे काम करेगा? तो रुबिस्को एज अ ऑक्सीजनेस की तरह काम करेगा। कंडीशन क्या है, जब ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज्यादा हो, high temperature, high light intensity हो, और ऐसा मेरे पास कहां होता है, अर्थ पे इक्वेटर के पास, इक्वेटर, इक्वेटर के पास, जिसे हम ट्रॉपिकल कंडीशन कहते हैं। अब आपको यहां पर एक बात समझ में आ रही है कि सर आपने कैल्विन साइकिल पढ़ाई जिसे सी थ्री साइकिल कहते हैं, उसका मेन एंजाइम रुबिस्को है। रुबिस्को के साथ एक दिक्कत है कि रुबिस्को कैसे काम करने लगता है, ऑक्सीजनेस की तरह से। उससे एटीपी खर्ची हो रहा है, बन तो रहा नहीं है, CO2 भी बन रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि वो ऑक्सीजन से कंबाइन कर रहा है, और ये कुछ कंडीशन से इन्हीं में होता, हमेशा नहीं होता। अगर मान लो कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन हाई हो तो ये नहीं करेगा, ये एज अ कार्बोक्सिलेज की तरह ही काम करेगा। तो एक तरीके से photosynthesis की एफिशिएंसी घट रही है, कहीं ना कहीं आप CO2 fix कर रहे हो और वो वेस्ट हो रही है। जैसे कुछ ये कुछ ऐसा हो रहा है कि जैसे मान लो मेरे पास ये बॉटल है, इस बॉटल में ऊपर से पानी भर रहे हो और यहां छेद है, उस, उस होल से पानी निकल रहा है, तो एक तरीके से पानी भरने का प्रोसेस लेस एफिशिएंट हो रहा है। ऐसे ही मैं CO2 fix करता हूं, लेकिन फोटो रेस्पिरेशन से CO2 waste हो रही है, तो कहीं ना कहीं प्रोसेस लेस एफिशिएंट हो गया। और ये कंडीशन ऐसा नहीं कि हमेशा हो रही है। ये क्यों हो रही है? क्योंकि रुबिस्को एज अ ऑक्सीडे, ऑक्स, ऑक्सीजनेज की तरह काम कर रहा है स्पेशल कंडीशन में। अब सॉल्यूशन क्या है? तो जो ट्रॉपिकल प्लांट है उन्होंने देखा क्यों ना क्या करे, रुबिस्को के आसपास ऑक्सीजन ना आने दे। इसको लेकर एक खास तरह के प्लांट आए जिन्हें सी फोर प्लांट कहते हैं। तो सी फोर प्लांट वो होते हैं जिनमें रुबिस्को एज अ ऑक्सीजनेज की तरह काम नहीं करता। तो सी फोर प्लांट क्या होते हैं? When rubisco not act as oxygenase, इनमें एज अ ऑक्सीजनेज काम नहीं करता। इन सी फोर प्लांट में क्या होता है, CO2 fixation के लिए दो सेल होते हैं। CO2 fixation occur in two cell, दो अलग-अलग सेल में CO2 fixation की जाती है। जैसे मान लो एक सेल ये है, इससे ये दूसरा सेल जुड़ा हुआ है, और दूसरा सेल कैसे जुड़ा हुआ है? कनेक्शंस के थ्रू। कनेक्शन का क्या मतलब है? प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन के थ्रू। तो हमने क्या किया है, हमने क्या किया, इस सेल में हमने रुबिस्को रख दिया है और कोशिश करते हैं कि यहां ऑक्सीजन ना आए। तो हमने उसके लिए क्या किया, इस सेल की वॉल बहुत मोटी कर दी, यहां बाहर से तो ऑक्सीजन नहीं आएगी, और यहां पर बाहर से मैंने क्या डाला, CO2 डाला। इस CO2 को किसी कंपाउंड के साथ फिक्स करके अंदर ले आए। यहां तक समझो, अंदर ले आए। ये क्लियर है कि नहीं? ठीक है। तो हम यहां पर क्या कर रहे हैं इसको समझेंगे हम। हमने क्या किया है, हमने rubisco not act as a oxygenase ये बोला। Fixation occur in two cell, fixation हमारे पास दो सेल में हो रही है। ये पहला सेल है और ये दूसरा सेल है, समझो ध्यान से। पहले सेल में हमारे पास क्या हो रहा है, एक, एक सेकेंड रुके, एक सेकेंड रुके बेटा, ठीक है बेटा। तो सी फोर प्लांट है हमारे पास, ध्यान से सुनेंगे, सी फोर प्लांट है। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, देखो क्या करना क्या चाह रहे हैं। हम क्या करेंगे, ये जो सेल है ना, इसमें CO2 बाहर से लाएंगे और उस CO2 को इस रुबिस्को के पास ले आएंगे। यहां किसी भी तरीके से ऑक्सीजन आने नहीं देंगे। देखो ऑक्सीजन कैसे आती है, मान लो ऑक्सीजन कैसे आती है कि जैसे मान लो ये नॉर्मल सेल है जो मीजोफिल सेल होता है, उसमें एक क्लोरोप्लास्ट है, यहां मेरे पास ये थाइलाकॉइड है, यहां ऑक्सीजन बनती है और यहां रुबिस्को होता है। ऑक्सीजन बाहर निकलती है, रुबिस्को को मिलती है और ऑक्सीजन बाहर से अंदर आ सकती है। देखो ये क्लोरोप्लास्ट है, इसमें ये स्ट्रोमा है, ये रुबिस्को है। तो रुबिस्को जो है बेटा, उसके पास ऑक्सीजन कहां से आती है, ल्यूमन में बन के आती है। तो हमने क्या किया, कुछ ऐसी अरेंजमेंट करते हैं जिसमें एक सेल में बाहर से CO2 लाएंगे और वहां से अगर बाहर से ऑक्सीजन आ भी रही है तो रुबिस्को के पास नहीं आएगी। दूसरा हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो ऑक्सीजन बनती है थाइलाकॉइड के ल्यूमन में, वो यहीं से बाहर चली जाए। तो हम क्या कर रहे हैं, एक ऐसा सेल लाएंगे जिसमें रुबिस्को को रखेंगे, उसके पास आसपास ऑक्सीजन ना आए। ऐसा हमारे पास सी फोर प्लांट में होता है जिसमें एक सेल होता है, उसे मीजोफिल सेल कहते हैं।
मीजोफिल सेल जो होता है बेटा उसमें रुबिस्को नहीं होता, नॉट हैव रुबिस्को, है ना, उसमें रुबिस्को नहीं होता। और एक दूसरा सेल होता है जिसे बंडल शीथ सेल कहते हैं। बंडल शीथ का मतलब होता है कि वो वास्कुलर बंडल के आसपास होता है। जैसे आप क्या करोगे, आप ऐसे समझो, ये वास्कुलर बंडल है, ठीक है, इसके अराउंड मेरे पास ये थोड़े से ये वाले सेल्स है, इन्हें हम बंडल शीथ सेल्स कह रहे हैं। ये बंडल शीथ सेल्स इसके अराउंड है, इनके, इनकी जो वॉल होती है थोड़ी सी मोटी होती है, थोड़ी सी थिक वॉल होती है। ये बंडल शीथ सेल होते हैं ऐसे गोल सर्कल की फॉर्म में लगे होते हैं, इनकी थोड़ी सी वॉल हमारे पास क्या होती है, थिक होती है, ठीक है। और इनके पास मेरे पास कौन से सेल्स लगे रहते हैं, मीजोफिल सेल। ये मीजोफिल सेल इसके बाहर होते हैं। ये वाले सेल्स कौन से हैं, बंडल शीथ सेल। इस अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, क्रेन्स एनाटॉमी। क्रेन्स एनाटॉमी क्या होती है जरा समझना। मैं आपको यह समझा रहा हूं कि सी फोर प्लांट जो इक्वेटर के पास जो प्लांट थे उन्होंने एक तरीका निकाला कि किसी तरीके से रुबिस्को को ऑक्सीजनेस की तरह काम नहीं करने देंगे। उन्होंने क्या किया, CO2 को फिक्स करने के लिए दो अलग-अलग सेल का यूज किया। पहले सेल में CO2 लाएंगे, फिर दूसरा उसमें रुबिस्को के पास ले जाएंगे। तो ऐसे प्लांट को हमने सी फोर प्लांट्स बोला। इनमें क्या मिला, इनकी लीफ के अंदर मैं जब ध्यान से देखा माइक्रोस्कोप में तो मुझे एक अलग अरेंजमेंट मिली। मुझे दिखा कि वास्कुलर बंडल के चारों तरफ ये बंडल शीथ सेल माला की फॉर्म में, माला मतलब उसे रीथ कहते हैं, रीथ, रीथ मतलब माला की फॉर्म में ये बंडल शीथ सेल है, और मीजोफिल सेल जो है वो उसके बाहर प्रेजेंट है। इस अरेंजमेंट को हम क्रेन्स एनाटॉमी कहते हैं जो इनकी लीफ में मिली। तो हमें दिखा कि यार इसमें तो अलग अरेंजमेंट है। ये जो सी फोर साइकिल है या सी फोर प्लांट है, इनमें दो सेल से कैसे फिक्स करते हैं वो मैं बता रहा हूं, पर अपने दिमाग में ये रखना है कि रुबिस्को के आसपास क्या नहीं आने देनी, ऑक्सीजन नहीं आने देनी। तो जरा ध्यान दो बेटा इधर, ये वाला जो सेल है, इस वाले सेल को हमने नाम दिया है, इस वाले सेल को हमने नाम दिया है मीजोफिल सेल, इस वाले सेल को हमने नाम दिया है बंडल शीथ सेल। ठीक है सर, क्लियर है? ठीक है। अब ये जो मीजोफिल सेल है, ध्यान से सुनना इसमें क्या कर रहे हैं। इसके क्लोरोप्लास्ट में मैंने ये जो क्लोरोप्लास्ट है, इसके क्लोरोप्लास्ट में मैंने यहां पर रुबिस्को रखा हुआ है। ये मेरे पास क्या है, रुबिस्को। ठीक है। अब मैं जो पॉइंट आपको बोलने जा रहा हूं, मैं जो पॉइंट बोलने जा रहा हूं ये जरा समझना ध्यान से, ये पॉइंट ध्यान से समझना जो मैं यहां पर बोलने जा रहा हूं। मैं क्या करूंगा, रुबिस्को मैंने यहां इस वाले सेल में रखा हुआ और इसकी वॉल जो है इसको इंपरवियस बना रखा है। इंपरवियस का मतलब है यहां से कोई भी वो नहीं जाएगा। अब देखो, मीजोफिल सेल में इनिशियल फिक्सेशन होती है, इनिशियल फिक्सेशन का मतलब है कि CO2 यहां आता है। दूसरा, इसमें लाइट रिएक्शन भी होता है। लाइट रिएक्शन का मतलब क्या है, इसमें PS2 and PS1 होंगे और साथ के साथ इसमें ऑक्सीजन भी फॉर्म होती है। ठीक है सर, थोड़ा सा बताएं कि इनिशियल CO2 fixation का क्या मतलब। इधर देखो बेटा सारे, मेरे पास मान लो बाहर से CO2 आती है, वो CO2 एक कंपाउंड से कंबाइन होती है जिसका नाम पीईपी है। अब ये पीईपी की फुल फॉर्म मैं अभी बता रहा हूं आपको, पर पीईपी तीन कार्बन का है, ये एक कार्बन है, दोनों कंबाइन होके एक प्रोडक्ट बनाते हैं जो OA होता है। OA क्या है बेटा, चार कार्बन का एसिड है। तो पीईपी की फुल फॉर्म है फॉस्फो, फॉस्फो इनॉल पायरुवेट। ये तीन कार्बन का एक तरह का पायरुवेट है जो इनॉल फॉर्म है, तीन कार्बन का। OA क्या है बेटा, चार कार्बन का एसिड है और ये फर्स्ट प्रोडक्ट है। ये क्या है, फर्स्ट प्रोडक्ट है। अब आप खुद से सोचो, ये फर्स्ट प्रोडक्ट है चार कार्बन का, इसलिए सी फोर साइकिल कहते हैं। और ये प्राइमरी CO2 acceptor है। जैसे आरयूबीपी होता था ना, प्राइमरी CO2 acceptor यहां है। कोई डाउट है यहां पर? ठीक है सर। यहां पर जो एंजाइम है उसका नाम पेपकेज है। पेपकेज की फुल फॉर्म है phosphoenol pyruvate carboxylase. What is PEPcase? Rubisco नहीं है, पेपकेज, फॉस्फो इनॉल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज। ठीक है, कार्बोक्सिलेज समझ में आ रहा है। तो हमने यहां पर क्या करा है, ध्यान देंगे, हमने यहां पर CO2 और पीईपी को कंबाइन किया है, पेपकेज दिया और चार कार्बन का OA किया। सही है सर। अब ये जो चार कार्बन का OA मेरे पास है, चार कार्बन का OA है, ये कन्वर्ट हो जाता है मैलिक एसिड में। सर मैलिक एसिड कितने कार्बन का? ये भी चार कार्बन का है। अच्छा, ऐसा क्यों किया अभी बताएंगे। अब ये मैलिक एसिड का यहां ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू कर रहे हैं आप देख लो। ये मैलिक एसिड का यहां ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं साइटोप्लाज्म के थ्रू। मैलिक एसिड को वापसी कन्वर्ट करते हैं OA में। OA चार कार्बन का होता है, इस OA में से CO2 निकालकर रुबिस्को को दे देते हैं। इसका मतलब यहां पर C3 cycle चल रही है, क्योंकि रुबिस्को को अगर आप CO2 दोगे तो RUBP के साथ CO2 को कंबाइन करेगा। तो रुबिस्को यहां रखा हुआ है जिसे CO2 दे दिया, ऑक्सीजन नहीं आने दे रहे। अब क्या हो गया, यहां पर C3 acid बन जाएगा। क्या बन जाएगा? पायरुवेट बन जाएगा, पायरुविक एसिड बन गया जो तीन कार्बन का है। इसको वापसी ले गए पायरुविक एसिड को, और पायरुविक एसिड से जब मैं पीपी बनाऊंगा, यहां दो एटीपी खर्च होंगे। यहां क्या होंगे? दो एटीपी खर्च होंगे। ये पूरी साइकिल को सी फोर साइकिल कह रहे हैं। सर दोबारा बता दो, एक बार फिर से बता रहा हूं, सुनना ध्यान से। मीजोफिल सेल ये है, मीजोफिल सेल में CO2 की शुरुआती फिक्सेशन हो रही है, जिसमें वो पीपी तीन कार्बन के साथ कंबाइन होकर चार कार्बन का ओए दे रहा है। जो ओए मेरे पास है, जो ध्यान से सुनना, जो ओए मेरे पास है वो चार कार्बन का है और वो पहला प्रोडक्ट है, इसलिए सी फोर साइकिल कहते हैं। दूसरा, ये जिसके साथ कंबाइन हो रहा है वो तीन कार्बन का, तो उसे प्राइमरी CO2 एक्सेप्टर कहते हैं। जो ओए है उसको मैलिक एसिड में कन्वर्ट किया, फिर यहां लाए, मैलिक एसिड को वापसी ओए में कन्वर्ट किया। मैंने CO2 निकाल दिया, CO2 दे दिया मैंने इसको रुबिस्को को, और मैंने यहां पर पायरुविक एसिड किया। और ये चीज, मेरी बात सुनो, देखो मुझे बताओ जरा, ये वाला सेल जो है bundle sheath cell, bundle sheath cell, इसमें रुबिस्को है कि नहीं बताओ? इसमें रुबिस्को है? हां सर रुबिस्को है। इसमें हमारे पास रुबिस्को है। रुबिस्को होने की वजह से इसमें सी थ्री साइकिल चलेगी। तो सर सी फोर साइकिल किसे कहेंगे? इसे। ये जो है ना ये वाली, देखो हमने क्या किया, इस कंपाउंड को यहां लाए, ये रहा, और इसमें से CO2 निकाल दी, तो चार में से एक CO2 गई तो तीन कार्बन का कंपाउंड, इसको वापसी ले गए और दो एटीपी। अगर आप ध्यान से देखो, एक CO2 फिक्स करने में सर ये दो एटीपी लगे, नहीं दो नहीं, इसके भी तो काउंट करोगे कैल्विन साइकिल के। एक CO2 फिक्स करने में मेरे पास, चलो एटीपी की बात बाद में करते हैं, पर आपको यह समझ में आ गया है, यह समझ में आ गया है कि हमने क्या किया है, मीजोफिल सेल में इनिशियल CO2 फिक्सेशन करी है, पर सी थ्री साइकिल इसी में हो रही है। किसमें, किसके क्लोरोप्लास्ट में? बंडल शीथ के। यह समझ में आ रहा है। हमने ओए बनाया, ओए को मैलिक एसिड में कन्वर्ट किया, मैलिक एसिड को यहां लाए, मैलिक एसिड से वापसी ओए बनाया, उसमें से CO2 निकाला और पायरुविक एसिड आया, पायरुविक एसिड ऊपर चला गया। क्लियर है? आगे चलते हैं, दोबारा देखो, ये वाले सेल की वॉल इंपरवियस है ताकि इसमें कोई गैस आ सके ना जा सके। इसका ये क्लोरोप्लास्ट है जिसमें रुबिस्को रखा हुआ है, इसका मतलब इसमें सी थ्री साइकिल हो रही है। बाहर से जो CO2 आई, उस CO2 को पीपी के साथ कंबाइन किया, क्या बना? पहला प्रोडक्ट चार कार्बन का ओए, उसको कन्वर्ट किया मैलिक एसिड में, मैलिक एसिड को यहां लाए, मैलिक एसिड को वापसी ओए में कन्वर्ट किया। ठीक है सर, ओए चार कार्बन का था, इससे हमने जब CO2 निकाला और वो रुबिस्को को दे दिया, तू भाई सी थ्री साइकिल कर। फिर यहां आ गया पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड को हम वापसी ले गए, ये तीन कार्बन का है, यहां ले गए पायरुविक एसिड तीन कार्बन का, और यहां पर मैंने दो एटीपी खर्च करी। अब जरा स्टेप्स की बात करते हैं, स्टेप्स की बात करते हैं।
सबसे पहला स्टेप ये रहा यहां पे, दिस वन। पहला है कार्बोक्सिलेशन, कार्बोक्सिलेशन जिसमें क्या है, पीईपी कंबाइन हो रहा है CO2 से, एंजाइम का नाम पेप्केज है। तो मीसोफिल सेल में जो एंजाइम मिलता है उसका नाम क्या होता है, पेप्केज होता है। कोई डाउट है क्या? कोई डाउट है? नहीं सर, ठीक लग रहा है, पेप्केज होता है। ठीक है सर, आगे की बात कर लेते हैं। ये हो गया कार्बोक्सिलेशन, पीईपी प्लस CO2। दूसरा हमने क्या लिखा है, दूसरा हमने लिखा है ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट हमने कहीं ना कहीं मैलिक एसिड को ट्रांसपोर्ट किया है, है ना, सी फोर एसिड को ट्रांसपोर्ट किया है, कहां से, मीसोफिल सेल से बंडल शीथ सेल में, mesophyll cell to bundle sheath cell, mesophyll cell से बंडल शीथ सेल में हमने ट्रांसपोर्ट कर दिया। सही है सर। अब यहां पर जब हमने इसको ट्रांसपोर्ट कर दिया तो थर्ड सुनेंगे ध्यान से क्या हुआ। थर्ड हमारे पास क्या हुआ, सुनना ध्यान से, ट्रांसपोर्ट हो गया। थर्ड हमारे पास हो गया डी कार्बोक्सिलेशन। डी कार्बोक्सिलेशन होता है CO2 रिमूव करना। तो ये तीसरा स्टेप है। देखो, this was second step and this one third step, CO2 remove कर दिया। तो CO2 रिमूव हुआ और किसको दे दिया, गिवन टू रुबिस्को। वो रुबिस्को को दे दिया ताकि वो वहां क्या कर सके, सी थ्री साइकिल कर सके। सही है सर, सी थ्री साइकिल करेगा यहां पे, बढ़िया है। अब क्या करोगे, अब जो सी, सी थ्री एसिड है उसका फिर से ट्रांसपोर्ट करो। तो ट्रांसपोर्ट अब किसका कर रहे हैं, पहले चार कार्बन वाले का करा था, अब सी थ्री एसिड का किसमें, from bundle sheath cell to mesophyll cell. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? सोचें सोचें सोचें, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। फिफ्थ हम जो बात कर रहे हैं, फिफ्थ है हमारे पास डी कार्बोक्सिलेशन, सॉरी फिफ्थ है हमारे पास रीजनरेशन। रीजनरेशन का मतलब होता है सी थ्री एसिड से, सी थ्री एसिड से पीईपी बनाना। तो ये मेरे पास फोर्थ स्टेप है, this one, this one is fourth step, फिर से ट्रांसपोर्ट किया, ये फिफ्थ स्टेप है रीजनरेशन। ये पांच स्टेप होते हैं सी फोर प्लांट में, सी फोर साइकिल में। अब जरा सुनना ध्यान से, अगर मैं एटीपी की बात करूं, सुनना, सी थ्री साइकिल में कितने एटीपी लगते हैं सर? सर एक CO2 फिक्स करने में हमारे पास टोटल लगते हैं तीन एटीपी और साथ में दो एनएडीपीएच लगते हैं, ठीक है सर। लेकिन मेरे पास, मेरे पास यहां पर ये सी थ्री साइकिल तो हो ही रही है, पर मेरे पास सी फोर साइकिल का रीजनरेशन भी तो है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि सी फोर साइकिल में कितने एटीपी लगेंगे, ये वाले तो लेने ही है आपने, साथ में आपने दो एटीपी और ऐड कर देना है, तो टोटल पांच एटीपी और दो एनएडीपीएच लगेंगे। मतलब क्या हुआ कि जो ये वाला खर्चा है इसके अलावा और भी होगा। क्लियर है कि नहीं बताओ, क्लियर है?
क्लियर? ठीक है, समझ में आ रहा है? तो आपको यह समझ में आना पड़ेगा कि मैंने रुबिस्को यहां इसलिए रखा है क्योंकि यहां सी थ्री साइकिल हो सके और ये वाली पूरी सी फोर साइकिल कहलाती है। ठीक है सर, ये समझ में आ गया। अब देखो हमने रीजनरेशन भी बता दी। अब जरा आ जाओ, क्या क्या पॉइंट है। मुझे यहां पर एक चीज और समझनी पड़ेगी जो मैं आपको यहां पर एक्स्ट्रा बता रहा हूं, एक्स्ट्रा नहीं मतलब कि इंपॉर्टेंट बता रहा हूं आपको। ये पॉइंट आपको समझना पड़ेगा, ध्यान से देखेंगे बेटा, ये पॉइंट आपको समझना पड़ेगा। इधर देखो, देखो आपको ये पॉइंट समझना पड़ेगा कि ये मान लो मीजोफिल सेल है और ये बंडल शीथ सेल है। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि मैंने बाहर से क्या लाया है, सी ओ टू, और वो किसके साथ कंबाइन कर दिया, पीईपी के साथ, ये तीन कार्बन था। सही है सर। यहां मेरे पास ओए बन गया। मैं ओए से मैलिक एसिड बना क्यों रहा हूं, रीजन क्या है सुनना। मेरे पास इसमें ग्रैनल थाइलाकॉइड होते हैं जिसमें पी एस टू और पी एस वन दोनों होता है इस वाले क्लोरोप्लास्ट, इस वाले मीजोफिल सेल में। ऑक्सीजन जो बनती है ना वो यहां से बाहर चली जाती है, लेकिन यहां पर एन ए डी पी एच भी तो बना है। अब दिक्कत यह है कि एन ए डी पी एच मुझे इस सेल में चाहिए जहां पर रुबिस्को है और सी थ्री साइकिल हो रही है। ये जो एन ए डी पी एच इस सेल में बना है मीजोफिल सेल में, मुझे वो बंडल शीथ सेल में चाहिए। तो मैं क्या करता हूं, ओए से मैलिक एसिड वाले स्टेप में यहां एन ए डी पी एच खर्च कर देता हूं, एन ए डी पी प्लस बना देता हूं। मतलब यहां से ये बनाने में ये एन ए डी पी एच जो मेरा ला, ये लाइट रिएक्शन में बना था उसे खर्च कर दिया। अब जब मैं मैलिक एसिड को लाता हूं और वापसी ओए बनाता हूं तो कहीं ना कहीं मेरे पास एन ए डी पी एच बन जाता है। मतलब जो एन ए डी पी एच मैंने यहां खर्च किया था, जो लाइट रिएक्शन में बना था, उसको मैं यहां लाना चाहता हूं क्योंकि सी थ्री साइकिल में यूज होगा। उसको आप क्या करते हो, इस तरीके से यहां बना लेते हो। ये पॉइंट जो ओए से मैलिक एसिड मैंने इसलिए बनाया ताकि मैं एन ए डी पी एच जो यहां वाला है उसको इनडायरेक्टली यहां ला सकूं। ये समझ में आ गई बात आपको। फिर ओए में से आप सी ओ टू निकाल दो और फिर जो पायरुविक एसिड आया उसका रीजनरेशन करके ये ले आओ। तो आपको यहां पर समझना पड़ेगा कि जो ये वाला मीजोफिल सेल है इसमें आपके पास ग्रेनल थाइलाकॉइड होंगे क्योंकि पी एस वन और पी एस टू दोनों होगा, पी एस टू भी होगा और पी एस वन भी होगा। मेरी बात समझ में आ रही है? तो यहां ऑक्सीजन भी बनेगी, एन ए डी पी एच भी बनेगा और क्या बनेगा, ए टी पी भी फॉर्म होगा। लेकिन ये वाले में जो क्लोरोप्लास्ट होगा, क्या ग्रेनल थाइलाकॉइड हो सकता है? सर रख लो, अगर रख लिया तो क्या होगा, पी एस टू भी आ जाएगा। अगर पी एस टू इसके अंदर आ गया, पी एस टू इस क्लोरोप्लास्ट में आ गया तो क्या होगा, ऑक्सीजन बनाएगा। फिर रुबिस्को के आसपास ऑक्सीजन नहीं आएगी। इसका मतलब यह है कि मीजोफिल सेल में लाइट रिएक्शन होता है, उसके साथ साथ पेपकेज के थ्रू हम क्या करते हैं, सी ओ टू फिक्स करते हैं। इस वाले सेल में हमारे पास रियल में जो सी थ्री साइकिल होती है वो इस वाले सेल में होती है, और यहां पर हम क्या करते हैं, जो एनएडीपीएच यहां बना उसको इनडायरेक्टली लेकर आते हैं, ऑक्सीजन इस सेल में बनती है। तो इसका क्लोरोप्लास्ट कैसा होगा, स्ट्रोमल कर लो, क्योंकि स्ट्रोमल में सिर्फ क्या होगा, पीएस वन होगा, तो एटीपी तो बन जाएगी कम से कम। आ रही है बात समझ? ठीक है। तो अब मुझे कुछ कुछ बातें समझ में आ गई। मीजोफिल सेल और ड-, अ, बंडल शीथ सेल में एग्जैक्टली करा क्या है। मीजोफिल सेल में लाइट रिएक्शन कराते हैं, बंडल शीथ सेल में डार्क रिएक्शन कराते हैं। नॉर्मल प्लांट जो सी थ्री प्लांट होते थे उसमें एक ही सेल में हो जाता था ये दोनों प्रोसेस। मीजोफिल सेल में जो ऑक्सीजन बनती है वो यहीं से बाहर चली जाती है, पर मीजोफिल सेल में पैपकेस के थ्रू ये इनिशियल CO2 fixation करते हैं हम लोग। क्लियर है कि नहीं बताओ? क्लियर है? हाँ सर, ये समझ में आ गया। आगे चलो, अब देखो जरा, आपको यह समझ में आना चाहिए कि मीजोफिल और बंडल शीथ सेल में क्या डिफरेंस है। पहला, मीजोफिल सेल में पैपकेज होगा, इसमें रुबिस्को होगा बंडल शीथ में। दूसरा, इसकी वॉल इंपरवियस होगी, इसकी परवियस होगी गैसेस के लिए। तीसरा, इसमें PS2 PS1 होगा, मतलब ग्रेनल थाइलाकॉइड होगा, इसमें नहीं होगा। क्लियर है? सही है? देखो जरा डिफरेंस लिख देते हैं। सबसे पहले मीजोफिल सेल थिन वॉल है, परवियस है। अब मुझे बताओ इंटरसेलुलर स्पेस होगा इसमें? हाँ, गैस मूव करने के लिए इंटरसेलुलर स्पेस होना चाहिए। ये क्या है? इंपरवियस है, इसमें गैस नहीं होगी, इसमें नो स्पेस, सेल्स के बीच में स्पेस नहीं चाहिए। इसमें लेस क्लोरोप्लास्ट होंगे क्योंकि इसमें लाइट रिएक्शन हो रहा है। डार्क रिएक्शन किसमें हो रहा है? इसमें, इसमें ज्यादा क्लोरोप्लास्ट होते हैं क्योंकि, अ, डार्क रिएक्शन की स्पीड को मैच करने के लिए, सॉरी, लाइट रिएक्शन की स्पीड को मैच करने के लिए इसमें ज्यादा क्लोरोप्लास्ट होते हैं। इसमें ग्रेनल थाइलाकॉइड होते हैं। क्यों होंगे ग्रेनल थाइलाकॉइड? क्योंकि इसमें लाइट रिएक्शन हो रहा है, लाइट रिएक्शन हो रहा है। इसमें स्ट्रोमल लेमिली होंगी। अब जरा मुझे सोच के बताना, ऑक्सीजन इसमें बनेगी? इसमें कोई ऑक्सीजन नहीं बनेगी। इसमें जो एंजाइम होगा कौन सा होगा मीजोफिल में? पैपकेज। ये कौन सा मीजोफिल सेल है? सी फोर प्लांट का। ये बंडल शीथ है सी फोर प्लांट का। इसमें कौन सा होगा? रुबिस्को। रुबिस्को किसमें है? बंडल शीथ सेल में। आ रही बात समझ? आगे चलो, ये देखो, मान लो मैं रुबिस्को की बात करूं, कंपेयर करूं, ये तो कार्बोक्सिलेज भी है और ऑक्सीजनेज भी है, ये सिर्फ कार्बोक्सिलेज है। इसकी लोकेशन क्या है? सी फोर प्लांट का मीजोफिल सेल। इसकी लोकेशन क्या है? क्लोरोप्लास्ट ही है। सी थ्री प्लांट में मीजोफिल सेल और सी फोर प्लांट में बंडल शीथ सेल, ये लोकेशन है। ठीक है, इसका असेप्टर आरयूबीपी यूज करता है ये, ये क्या यूज करता है? पीपी यूज करता है, है ना। प्रोडक्ट क्या बनेगा इसका? प्रोडक्ट बताओ रुबिस्को का। प्रोडक्ट बनेगा पीजीए तीन कार्बन का, और जब रेस्पिरेशन करेगा पीजी बनेगा दो कार्बन का। इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा? इसका प्रोडक्ट बनेगा ओए चार कार्बन का, है कि नहीं? ठीक है। अब मान लो आपसे कोई कहे कि सी थ्री और सी फोर प्लांट में डिफरेंस बताओ, तो सी थ्री प्लांट में क्या होता है बेटा? सिंगल सेल होता है, एक ही सेल होता है, मीजोफिल सेल। ये इसी के क्लोरोप्लास्ट में यहां होता है लाइट रिएक्शन, और यही रुबिस्को होता है, यहां डार्क रिएक्शन होता है। तो सिंगल सेल होता है मीजोफिल सेल। इसमें दो सेल होते हैं, मीजोफिल सेल और बंडल शीथ सेल। इसमें क्या होगा, सम कंडीशंस में फोटो रेस्पिरेशन होगी, बताओ फोटो रेस्पिरेशन होगी कि नहीं होगी? हां सर होगी। फोटो रेस्पिरेशन अकर, इसमें क्या होगा? No photo respiration, photo respiration होती ही नहीं है इसमें, फोटो रेस्पिरेशन नहीं होगी बेटा। और इसमें क्या होगा, पांच एटीपी लगेंगी पर सीओ टू फिक्स करने में। इसमें क्या होगा, तीन एटीपी लगेंगी पर सीओ टू फिक्स करने में। ठीक है, है ना, ये डिफरेंस भी है, है ना। इसमें मेरे पास सिर्फ रुबिस्को होगा, इसमें मेरे पास पेपकेज प्लस रुबिस्को दोनों होगा। ठीक है। और सी फोर प्लांट जो है बेटा वो हाई टेम्परेचर पे काम करते हैं। हाई टेम्परेचर का मतलब क्या है, उनका 35 डिग्री से 40 डिग्री टेम्परेचर पे काम करते हैं ट्रॉपिकल कंडीशन में, जहां बारिश ज्यादा होती है उन कंडीशन में। और इसके एग्जाम्पल आपको ध्यान रखने हैं, मेज है, शुगर केन है और मेरे पास सॉर्गम है। क्लियर है? मेज है, शुगर केन है और मेरे पास क्या है, सॉर्गम है। ठीक है, क्लियर है। एक मैं जरा ये चीज आपको दिखा देता हूं। देखो आपके पास सी थ्री और सी फोर प्लांट को लेकर एक टेबल दे रखी है, ध्यान से सुनना। In Calvin cycle C three plant में पूछा है किस सेल में होती है, तो ये तो मीजोफिल सेल में होगी, और सी फोर प्लांट में बंडल शीथ सेल में। दूसरा सेल टाइप इनमें इनिशियल कार्बोक्सिलेशन, दोनों में मीजोफिल सेल में, दोनों में शुरुआती सीओ टू वहीं आता है। सी थ्री प्लांट में एक सेल है, इसमें दो सेल है। प्राइमरी सीओ टू एक्सेप्टर यहां पे क्या है, सी थ्री में आरयूबीपी, इसमें क्या है, पीईपी है। नंबर ऑफ कार्बन बताओ, इसमें पांच कार्बन है, इसमें तीन कार्बन है। Which is primary CO two fixation product, देख लो खुद से, प्राइमरी सीओ टू फिक्सेशन प्रोडक्ट, इसमें बनेगा क्या, पीजीए, इसमें क्या बनेगा, ओए। ठीक है, आगे देखो, which is primary CO two, अच्छा हो गया ये, प्रोडक्ट हो गया है ना। आगे आ जाओ, नंबर ऑफ कार्बन, इसमें पीजीए था ना ये, और ये क्या था ओए, इसमें तीन कार्बन है, इसमें चार कार्बन है। Plant rubisco yes yes, PEPcase C three है बेटा, सी थ्री सी फोर, इसमें नो, इसमें यस। रुबिस्को किसमें? इसमें मीजोफिल सेल में, इसमें बंडल शीथ सेल में रुबिस्को है। CO2 fixation high, मेरी बात सुनो, हाई लाइट कंडीशन में सी थ्री प्लांट में फोटो रेस्पिरेशन होगा, तो फोटो रेस्पिरेशन से CO2 fixation लो होगी, इसमें हाई होगी क्योंकि हाई लाइट में ही काम करता है। ठीक है, क्लियर है। आगे देखो, नेक्स्ट देखो बेटा, ये वाला देखो, ये वाला देखो। अब ये पूछ रहा है वेदर फोटो, देखो लो लाइट इंटेंसिटी में सी थ्री और सी फोर में दोनों में कोई फर्क नहीं है, नेग्लिजिबल आएगा। लो लाइट इंटेंसिटी है ना, हाई में ही होता है। Whether photo respiration present at high light intensity, हाँ हाई, और यहां नेग्लिजिबल। मेरी बात सुनो, यहां दोनों में नेग्लिजिबल क्यों है? क्योंकि लाइट इंटेंसिटी लो है, दोनों में फोटो रेस्पिरेशन होगा। हाई में इसमें क्या होगा? हाई होगा, इसमें नेग्लिजिबल होगा। सी फोर है ये, ये सी थ्री है, ठीक है। Whether would be present at low CO two में, लो सीओ टू में सी थ्री में फोटो रेस्पिरेशन हाई होगी और इसमें नेग्लिजिबल होगी क्योंकि होती ही नहीं है। हाई सीओ टू में दोनों में नेग्लिजिबल। मेरी बात सुनो, सी थ्री और सी फोर में डिफरेंस कहां आता है? डिफरेंस कहां आता है? जब लाइट इंटेंसिटी हाई होगी तो सी थ्री में फोटो रेस्पिरेशन होगी, सी फोर में होगी ही नहीं। लो लाइट इंटेंसिटी में तो दोनों में ही नहीं होगी। तो इसका मतलब सी थ्री और सी फोर प्लांट में फर्क तब आता है जब लाइट इंटेंसिटी हाई हो, टेम्परेचर हाई हो, ऑक्सीजन हाई हो और सीओ टू लो हो, नहीं तो कोई डिफरेंस नहीं आता। ठीक है, क्लियर है, सही है। तो एग्जाम्पल याद कर लेना, ठीक है। और इसके बाद हम लोग जो टॉपिक पढ़ रहे हैं बेटा, फैक्टर्स अफेक्टिंग photosynthesis पढ़ रहे हैं, जो इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। मेरी बात सुनना ध्यान से, हम यहां पर photosynthesis के रेट की बात करने वाले हैं। रेट समझ में आता है, स्पीड की बात करने वाले हैं, ठीक है, या अमाउंट की बात कर सकते हैं। असल में हमारे पास दो तरह के फैक्टर्स होते हैं जो photosynthesis को अफेक्ट करते हैं। इंटरनल फैक्टर का मतलब होता है प्लांट फैक्टर, मतलब ये फैक्टर प्लांट पे डिपेंड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ध्यान देंगे, फॉर एग्जाम्पल ध्यान दें सब लोग, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ध्यान दो, ध्यान दो सब लोग। फॉर एग्जाम्पल जैसे मेरे पास लीफ, लीफ है, ध्यान सुनेंगे। सबसे पहले मान लो लीफ का साइज हो गया, एरिया हो गया, क्लोरोफिल हो गया, ये सब प्लांट पे है। नंबर ऑफ स्टोमेटा हो गया, नंबर ऑफ स्टोमेटा हो गया, फिर ओरिएंटेशन ऑफ लीफ हो गई। ओरिएंटेशन समझ में आता है, लीफ ऐसे है या ऐसे है, इस तरीके से ओरिएंटेशन ऑफ लीफ हो गई। उसके बाद एरिया मतलब सरफेस एरिया। उसके बाद हम ये लिख सकते हैं कि बेटा inside leaf CO2, inside leaf CO2 मतलब लीफ के अंदर जो CO2 है वो भी एक तरह का प्लांट फैक्टर है। आ रही है समझ? वो भी है। एनसीईआरटी ने एक बात बोली, सुनो, कि जो इंटरनल फैक्टर है वो डिपेंड करते हैं, depend on genetic predisposition. Genetic predisposition का क्या मतलब है समझना। जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन का मतलब है जीन्स पे डिपेंड करते हैं, मतलब कौन सी जीन्स है हमारे पास जो मतलब कंट्रोल, मतलब होता क्या है बेटा, जीन्स के थ्रू कंट्रोल होता है हमारे पास जो फैक्टर्स होते हैं। तो जो इंटरनल फैक्टर्स होते हैं वो जीन्स के थ्रू कंट्रोल होते हैं। किसके थ्रू कंट्रोल होते हैं? जीन्स के थ्रू कंट्रोल होते हैं। तो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन की हम बात कर रहे हैं। हम किसकी बात कर रहे हैं? जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन की। मतलब क्या हुआ, जीन्स के थ्रू ये कंट्रोल होते हैं इंटरनल फैक्टर। ऐसा नहीं है कि अगर काफी लाइट पड़ेगी तो घास की लीफ जो है या घास का पौधा, ग्रास का पौधा बरगद जितना हो जाएगा, जीन्स पे डिपेंड होता है। इसमें size of leaf, age of leaf, आ, उसकी ओरिएंटेशन, ये सारी चीजें जो हैं ये प्लांट फैक्टर, इंटरनल फैक्टर कहलाता है। सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस आएंगे बेटा वो एक्सटर्नल फैक्टर्स पे आएंगे। देखो एक्सटर्नल फैक्टर्स में हमारे पास चार फैक्टर आपने पढ़ने हैं। एक पढ़ना है लाइट, दूसरा पढ़ना है CO2, तीसरा पढ़ना है टेम्परेचर और फोर्थ पढ़ना है आपने वाटर। यहां पर हमें एक लॉ की बात करनी है जिसका नाम है लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर। ध्यान से सुनना, लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर 1905 में एफ एफ ब्लैकमैन ने दिया था। सर ये क्या बता रहे हो, मैं आपको क्या बता रहा हूं बेटा, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम किसी भी प्लांट पर लाइट की वजह से या इनकी वजह से क्या फर्क पड़ता है, इसको पढ़ने से पहले एक लॉ जानना चाहते हैं जिसके थ्रू हम ये इफेक्ट पढ़ सकें। लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर ये बोलता है, ध्यान से सुनेंगे, आपने ये पढ़ा है केमिस्ट्री में भी, जिसे हम लिमिटिंग रिएजेंट कहते हैं, है ना, लिमिटिंग रिएजेंट बोल सकते हैं, या आपने केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ा है rate determining step, slowest step. NCERT कहती है कि जब एक से ज्यादा फैक्टर किसी बायोकेमिकल प्रोसेस जैसे कि फोटोसिंथेसिस को कंट्रोल करता है, तो उस फोटोसिंथेसिस की स्पीड वो फैक्टर डिटरमाइन करेगा जो इन चारों में सबसे कम होगा। मतलब ये हुआ कि अगर एक से ज्यादा फैक्टर किसी प्रोसेस को कंट्रोल करता है, क्योंकि चारों फैक्टर होंगे हमेशा, तो रेट किस पे डिपेंड करेगा, किसी गिवन टाइम पर जो फोटोसिंथेसिस की स्पीड है उस फैक्टर पे डिपेंड करेगी जो इनमें से सबसे कम है। अब क्योंकि ये चारों फैक्टर की यूनिट अलग-अलग है, क्या ऐसा थोड़ी कि सबकी यूनिट मीटर है, आप चारों को आपस में नाप लोगे, नहीं।
सबसे कम का मतलब है कि जैसे मान लो लाइट, लाइट की अच्छी वैल्यू 10 है, 10 से वो कितनी दूर है, मतलब 0 पे है। ऐसे ही पानी की अच्छी वैल्यू 10 है तो पानी 5 पे है, तो पानी अभी सिर्फ 5 कम है पर लाइट 10 कम है। तो पॉइंट ये है कि लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर क्या कहता है कि any biochemical process, any biochemical process control by, control by more than one factor, rate depend on, on factor which is most limiting. Rate उस पे डिपेंड करेगा जो फैक्टर सबसे ज्यादा लिमिटिंग होगा। क्या यह बात समझ में आ रही है? मोस्ट लिमिटिंग का मतलब जो सबसे कम होगा। फॉर एग्जाम्पल आपको क्वेश्चन ऐसा आएगा, in low light intensity, low light intensity increase in temperature, अब रेट पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? इफेक्ट पड़ेगा रेट पर। मेरी बात सुनना ध्यान से। अब आपको समझना पड़ेगा, क्वेश्चन में वो कह रहा है कि लो लाइट इंटेंसिटी, लाइट कम है और बढ़ा टेम्परेचर रहे हैं, तो रेट पर नो इफेक्ट आएगा क्योंकि बढ़ा लाइट थोड़ी रहे हैं, क्योंकि मेन फैक्टर जो रेट को डिसाइड कर रहा है वो लिमिटिंग फैक्टर क्या है, लाइट है। तो अगर आपको क्वेश्चन में वो ऑलरेडी बोल दे कि एट लो लाइट इंटेंसिटी, तो उसने क्वेश्चन में बता दिया है कि लिमिटिंग फैक्टर, वो फैक्टर जो रेट को डिसाइड करेगा वो लाइट है, तो बाकी को चेंज करने से थोड़ी बदलेगी रेट ऑफ photosynthesis. अगर आपको वो कह दे कि भाई मेरे पास लिमिटिंग फैक्टर ऐसे कह दे एट हाई लाइट इंटेंसिटी, तो रेट बाकी तीनों पे डिपेंड कर जाएगा लाइट को छोड़ के, क्योंकि उसने क्वेश्चन में बता दिया है कि लाइट पर डिपेंड नहीं कर रहा है। ऐसे क्वेश्चंस आप बना पाओगे। तो लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर कहता है, जैसे मैं आपको क्लियर कर देता हूं, मान लो मैं एक ग्राफ बना देता हूं, यहां पर मैं रेट लिख देता हूं और यहां पर लाइट लिख देता हूं। तो अभी अगर ये लाइट के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का ग्राफ है तो बाकी अगर CO2 के साथ रेट का ग्राफ उस टाइम पर कांस्टेंट का होगा, मतलब रेट CO2 के साथ चेंज नहीं हो रहा है, रेट अभी सिर्फ लाइट के साथ चेंज हो रहा है। तो किसी गिवन टाइम पर सिर्फ एक फैक्टर डिसाइड करेगा रेट ऑफ photosynthesis, बाकी फैक्टर कंट्रोल नहीं करेंगे। और वो कौन सा फैक्टर होगा जो सबसे कम होगा। बेस्ट एग्जांपल बात करते हैं ठंड की, विंटर्स की। विंटर की मॉर्निंग में लाइट बिल्कुल नहीं होती, 7-8 बजे लाइट आती है तो रेट ऑफ photosynthesis लाइट पर होती है, लेकिन उसके बाद भी जब ठंड रहती है तो रेट ऑफ photosynthesis टेम्परेचर पे चली जाती है। 11-12 बजे के आसपास अगर लाइट ठीक ठाक है लेकिन टेम्परेचर बहुत कम है तो रेट टेम्परेचर पर डिपेंड है। ठीक है, अगर हम समर की बात करें तो सुबह के समय लाइट बहुत कम है तो रेट लाइट पे डिपेंड है, पर जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता है तो रेट पानी पर आ जाता है। इसीलिए समर के समय जैसे ही बारिश होती है रेट ऑफ photosynthesis बढ़ती है और काफी ज्यादा खाना प्लांट बनाने लगता है। अब हम क्या करेंगे, चारों फैक्टर को अलग-अलग डील कर लेते हैं। सबसे पहले लाइट, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि लाइट में क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं। सबसे पहले एक होता है amount of light. Amount of light जिसे हम क्या बोलते हैं, डे लेंथ। डे लेंथ का मतलब होता है दिन की लंबाई, ठीक है सर। दूसरा हमारे पास होता है इंटेंसिटी, इंटेंसिटी ऑफ लाइट। अब आपको समझना पड़ेगा इंटेंसिटी का क्या मतलब है। तीसरा हमारे पास होता है वेवलेंथ, आप समझ रहे हो, वेवलेंथ। तो आपको यह देखना है कि लाइट में तीन चीजें होती है। पहला अमाउंट, वेवलेंथ आपको पता है ब्लू और रेड ज्यादा इफेक्टिव होती है। इंटेंसिटी का मतलब क्या होगा, आफ्टरनून में ज्यादा इंटेंस है, है ना, आफ्टरनून में मोर इंटेंस है, किसके कंपैरिजन में, इवनिंग के कंपैरिजन में, समर में ज्यादा इंटेंस है। तो आपको यह देखना पड़ेगा कि ये तीनों फैक्टर ये कंट्रोल करते हैं अमाउंट ऑफ photosynthesis. अमाउंट तो करते ही है, लेकिन अगर मुझे स्पीड कंट्रोल करवानी है, इसमें से एक ही फैक्टर है लाइट का जो स्पीड कंट्रोल करता है, वो इंटेंसिटी। मतलब इंटेंसिटी एक ऐसा फैक्टर है, इंटेंसिटी समझ में आता है, पर यूनिट एरिया में कितनी लाइट पड़ रही है। Intensity control rate of photosynthesis, किसको कंट्रोल करता है, रेट ऑफ photosynthesis को। तो इसका मतलब रेट का ग्राफ इंटेंसिटी के साथ हम बनाएंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब जरा देखो एक ग्राफ प्लॉट कर लेते हैं। ये हमने एक ग्राफ बना दिया, ठीक है सर। इसमें हमारे पास यहां पर हमने क्या लिख दिया, रेट ऊपर लिख दे, इधर लिख दें हम लोग इंटेंसिटी, किसकी इंटेंसिटी, लाइट इंटेंसिटी। और यहां हमने क्या लिख दिया, रेट ऑफ photosynthesis. आपको पता है रेट ऑफ photosyntheसिस मतलब किस स्पीड से photosynthesis हो रही है। अब आप ग्राफ को बनाओ, यहां पर आपको यह समझना पड़ेगा कि थोड़ी सी लाइट आने के बाद ही photosynthesis, एनसीईआरटी ने क्या किया है, इसको यहां से बना दिया, वैसे बनाना नहीं चाहिए, थोड़ी सी लाइट आने के बाद ही photosynthesis स्टार्ट होती है, थोड़ा आगे से लेते हैं और इसको ऐसे बनाते हैं। तो आपको यह समझ में आ रहा है, आपको यह समझ में आ रहा है कि जैसे जैसे मैं लाइट बढ़ा रहा हूं रेट बढ़ रहा है। एक पॉइंट के बाद ये रेट यहां से कांस्टेंट हो जाएगा ऐसे। इसका मतलब यह हुआ कि अब मेरे पास ये मैक्सिमम रेट आ गया, इसके बाद वो अब लाइट पे डिपेंड नहीं कर रहा है। तो अगर मैं इस पॉइंट को ए लिख दूं, इस पॉइंट को मान लो बी लिख दूं, तो हम ये लिख सकते हैं, मान लो और इसको जीरो लिख दूं, ओ लिख दूं, तो हम लिख सकते हैं ओ टू ए। ओ ए जो है उसमें रेट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटेंसिटी के। जब रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इंटेंसिटी के, उसे कहते हैं लो लाइट इंटेंसिटी। तो लो लाइट इंटेंसिटी वो इंटेंसिटी होती है जिसपे रेट जो है वो इंटेंसिटी पे डिपेंड है। लेकिन ए टू बी, ए टू बी में रेट कांस्टेंट हो गया। रेट कांस्टेंट होने का मतलब क्या हुआ कि अब क्या है, नाउ अदर फैक्टर लिमिटिंग हो जाएंगे, कोई और फैक्टर पे रेट डिपेंड कर जाएगा। ये समझ में आ रहा है कि नहीं? हम ये कह रहे हैं बेटा थोड़ी सी तो लाइट चाहिए ना photosynthesis स्टार्ट करने के लिए, यहां से स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे बढ़ता है और फिर एक पॉइंट पर आकर ये कांस्टेंट हो जाता है। अब आप चाहे कितनी भी इंटेंसिटी बढ़ा लो, रेट नहीं बढ़ेगा। बहुत आगे जाकर ये ग्राफ नीचे भी आ सकता है ऐसे जाके। क्यों? क्योंकि पिगमेंट डैमेज होने लगते हैं। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि रेट इंटेंसिटी पे जब डिपेंड कर रहा है उसे लो लाइट इंटेंसिटी कहते हैं यहां तक, ठीक है। ए टू बी, अच्छा एनसीईआरटी कहती है कि इवन टेन परसेंट लाइट काफी होती है, सफिशिएंट है किसके लिए? For saturation. सैचुरेशन का क्या मतलब होता है? सैचुरेशन का मतलब होता है जब ये कांस्टेंट हो गया, ये जो पॉइंट है ना, ये वाला बी वाला, या यहां पे, यहां पे लो, ये एक तरीके से सैचुरेशन पॉइंट है। तो सैचुरेशन लाने के लिए टोटल सनलाइट की दस परसेंट लाइट काफी होती है। इसका मतलब रेट, देखो मेरी बात समझना ध्यान से, सबसे पहले लाइट में तीन चीजें हैं, रेट है, सॉरी इंटेंसिटी है, वेवलेंथ है और अमाउंट है। जो इंटेंसिटी है वही रेट डिसाइड करती है। क्लियर है कि नहीं? सही है। अब हमने यहां पर यह बोला है कि रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटेंसिटी के। सही है सर, आपने ये बात ठीक बोल दी। हम आपको ये कह रहे हैं कि जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ा रहे हो रेट बढ़ रहा है, एक पॉइंट पर आकर कांस्टेंट हो गया, इस पॉइंट को हमने कह दिया सैचुरेशन पॉइंट। सही है सर, ये बात भी समझ में आ गई। अब हमने यहां पर यह बोला है कि रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इंटेंसिटी के, ए टू बी में रेट हमारे पास कांस्टेंट है, तो अदर फैक्टर क्या हो जाएंगे? लिमिटिंग। मतलब क्या हुआ, अब यहां पर रेट लाइट पे तो डिपेंड नहीं कर रहा है, तो किसी और फैक्टर पे करेगा। उसके साथ एनसीईआरटी कहती है कि दस परसेंट लाइट काफी होती है सन की। इसका मतलब लाइट बहुत कम ऐसा फैक्टर होती है जो लिमिटिंग हो, अनटिल शेड ना हो, शेड मतलब छाया ना हो। तो लाइट जो होती है वो रेयरली लिमिटिंग होती है। रेयरली लिमिटिंग का मतलब क्या होता है, बहुत कम ऐसा होता है कि लाइट कम पड़ेगी। और वो कब होती है बेटा, इन शेड ऐसा होता है, इन शेड ऐसा होता है, ठीक है। लाइट कभी भी लिमिटिंग नहीं होती ओपन सन में। नॉर्मली प्लांट को ठीक लाइट मिल जाती है, दस परसेंट ही चाहिए होती है उसे, उतनी हो जाती है उसके पास, ठीक है, शेड में ही होता है। और अगर कभी बहुत हाई लाइट इंटेंसिटी हो तो पिगमेंट डैमेज हो जाते हैं। दोपहर में ऐसा होता है ना, वेरी हाई लाइट इंटेंसिटी क्या होगा, रेट डिक्रीज करता है, रेट डिक्रीज करेगा क्योंकि पिगमेंट डैमेज हो गए, पिगमेंट क्या हो गए, डैमेज हो गए। अच्छा, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो शेड में ग्रो करते हैं, उन्हें शेड प्लांट कहते हैं। शेड प्लांट पता है आपको, जैसे मनी प्लांट, पुदीना, मनी प्लांट है ना, मिंट, ये क्या होते हैं, ये लो लाइट इंटेंसिटी पे भी ग्रो कर जाते हैं, जहां पे नॉर्मल प्लांट ग्रो नहीं करता। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ध्यान सुनना। मान लो ये खेत है, फील्ड है, इस फील्ड में हमने यहां पर दो तीन ट्री लगा रखे हैं, तो जहां तक इसकी शेड पड़ेगी वहां ग्रोथ कम रहती है प्लांट की। लेकिन कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो कम लाइट में भी ग्रो करते हैं, उनमें क्लोरोप्लास्ट का नंबर हाई होता है और डार्क कलर होता है, तो क्लोरोप्लास्ट ज्यादा होते हैं इनमें, इसलिए वो शेड में ग्रो कर जाते हैं। याद रहेगा शेड प्लांट, ठीक है। और जो नॉर्मल प्लांट होते हैं उन्हें सन प्लांट्स कहते हैं, ठीक है। ये लाइट के लिए करना हमें। अब जरा बात कर लेते हैं CO2 को लेके, ठीक है। CO2 को लेके बात करते हैं, बहुत ध्यान से सुनना, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आपको एनवायरमेंट में CO2 की कंसंट्रेशन पता है? सर थोड़ा थोड़ा आइडिया है। आपको इतनी कंसंट्रेशन पता होनी चाहिए, zero three eight percent CO two होती है। इसको हम लिख सकते हैं three eighty ppm, parts per million लिख सकते हैं, या 380 माइक्रोलीटर पर लीटर लिख सकते हैं। दो यूनिट हम यूज कर सकते हैं। तो ये एनवायरमेंट की CO2 concentration है। किसकी है? एनवायरमेंट की CO2 concentration है। जरा बहुत ध्यान से सुनना, मेरे पास क्या होता है, ध्यान से समझना बेटा, मेरे पास क्या होता है, C3 plant और C4 plant दोनों की CO2 saturation अलग-अलग होती है, मतलब उन्हें कितने CO2 पर उनमें सैचुरेशन आ जाएगा, मतलब रेट सैचुरेट हो जाएगा। देखो मैं इसकी बात कर रहा हूं, जैसे मान लो मैं एक ग्राफ बनाता हूं ऐसे, यहां पर मैं लिखता हूं CO2 concentration और यहां लिखता हूं रेट। मैंने क्या किया, ध्यान से समझना, मैंने क्या किया, मैंने इस ग्राफ को ऐसे ले गया और ये सैचुरेशन दिखा दी यहां पर। फिर मैंने क्या किया, एक और ग्राफ प्लॉट किया, उसकी सैचुरेशन यहां दिखा दी, और यहां पर मैंने एक वैल्यू लिखी है, ये, ये जो वैल्यू है ये वाली, ये 380 ppm है। मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये वाला प्लांट C4 plant है जिसकी सैचुरेशन 360 ppm पे आ जाती है, और ये मेरे पास C3 plant है जिसकी सैचुरेशन किस पे आती है, 450 पे। जरा समझने की कोशिश करना, सैचुरेशन का मतलब है अब रेट कांस्टेंट हो जाना। तो C3 का मेरे पास जो है वो 450 ppm है, पार्ट्स पर मिलियन, और C4 का मेरे पास है, अ, 360 ppm। अब मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं, एनवायरमेंट में कितनी है सर? 380 है। तो जो एनवायरमेंट में CO2 है, C4 plant के लिए तो काफी है ना, वो C4 के लिए काफी है, पर C3 के लिए कम पड़ रही है, है कि नहीं बताओ? इतनी बात समझ में आ रहा है? जो एनवायरमेंट में CO2 है C3 के लिए काफी है, नहीं C4 के लिए सफिशिएंट है, C3 के लिए कम पड़ रही है। तो एनसीईआरटी क्या लिखते हैं, देखो एनसीईआरटी लिखती है कि लो लाइट इंटेंसिटी, अगर लो लाइट इंटेंसिटी हो तो increase in CO2 नो इफेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि लाइट लिमिटिंग है, ये लिमिटिंग है। मेरी बात समझ में आ रही है? उसके बाद कह रहा है एट हाई लाइट इंटेंसिटी, अगर हाई लाइट इंटेंसिटी होगी तो increase in CO2 can benefit both C3 and C4। C3 और C4 दोनों को बेनिफिट करेगा। C3 और C4 को क्या करेगा? दोनों को बेनिफिट करेगा। तो अगर मैं बात करता हूं हाई लाइट इंटेंसिटी की, इंक्रीज इन CO2 C3 और C4 दोनों को बेनिफिट करेगा, पर ज्यादा बेनिफिट किसको करेगा? मोर बेनिफिट C3 को। क्यों? क्योंकि उसका सैचुरेशन हाई है। मतलब क्या हुआ, आज मान लो एनवायरमेंट में 380 ppm की कंसंट्रेशन है, अगर वो बढ़ती है तो फायदा C3 को पहुंचेगा, क्योंकि C3 में सैचुरेशन 450 है, इससे ज्यादा बढ़ने पर इसे फायदा होगा। तो C3 plant को इसीलिए ग्रीन हाउस प्लांट कहते हैं। उन्हें क्या करते हैं बेटा, कवर करके उगाते हैं, ग्रीन हाउस प्लांट कहते हैं। ऐसे ग्लास का ग्रीन हाउस होता है, उसमें बेल पेपर, बेल पेपर मतलब कमर, कल, सॉरी, कलर्ड शिमला मिर्च होती है उसको, या टमाटर को, टोमेटो को, इसको हम ग्रीन हाउस प्लांट कहते हैं, क्योंकि कवर करके, क्योंकि यहां CO2 की कंसंट्रेशन हाई होती है, यहां उगाते हैं, यहां, यहां प्रोडक्शन बढ़ती है। तो हम यही चीज आपको समझा रहे हैं कि अगर लो लाइट इंटेंसिटी करोगे तो इंक्रीज से फर्क नहीं पड़ेगा, हाई पर सीओ ज्यादा फर्क किसको मिलेगा, C3 को ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि C3 का सैचुरेशन 450 है, एनवायरमेंट में 380 है CO2 की कंसंट्रेशन। आ रही है बात समझ में? तो इसीलिए एनसीईआरटी कहती है कि भाई फायदा ज्यादा C3 को होगा। दूसरा ये कहती है कि अगर मैं 500 ppm तक जाऊंगा, 500 ppm तक CO2 ले जाऊं तो दोनों को डैमेज हो सकती है, बोथ प्लांट गेट डैमेज, बहुत ज्यादा होगा ना तो नुकसान होगा। तो ये जो आजकल ग्लोबल वार्मिंग हो रही है ना, इससे C3 plant की प्रोडक्शन बढ़ सकती है, लेकिन बहुत ज्यादा होने पे दोनों को डैमेज हो जाएगा। तो ये CO2 कंसंट्रेशन को लेकर है, ठीक है, क्लियर है। एनसीईआरटी पढ़ोगे आपको समझ में आएगा। स्टार्टिंग में कहा है उसने कि दोनों को किसी को फर्क नहीं पड़ेगा, वो ऐसा इसलिए बोला है क्योंकि उसने वहां लो लाइट इंटेंसिटी देखी। देखो टेम्परेचर हमेशा याद रखना अफेक्ट करता है एंजाइम को। किसको अफेक्ट करता है? एंजाइम को। अब आपको समझना पड़ेगा लाइट रिएक्शन में एंजाइम प्रेजेंट है, हाँ सर एफएनआर था, है ना, एंजाइम प्रेजेंट है। डार्क रिएक्शन में ज्यादा एंजाइम है, ज्यादा एंजाइम है, तो इसका मतलब यह होगा ज्यादा इफेक्ट, मोर इफेक्ट अकर किसके अंदर, More effect occur in dark reaction. मतलब ये होगा, आपको समझना पड़ेगा ये चीज कि टेम्परेचर जो है अफेक्ट करेगा both light and dark reaction, light and dark reaction पर ज्यादा इफेक्ट, मोर इफेक्ट करेगा किसको, डार्क रिएक्शन को। क्या ये चीज समझ में आ रही है? बताइए, क्या ये चीजें समझ में आ रही है? हाँ सर आ रही हैं। आगे देखो, आगे देखो, और क्या बात कर सकते हैं, सुनना ध्यान से, और क्या बात कर सकते हैं। हमारे पास क्या है बेटा, सी थ्री प्लांट में टेम्परेचर ऑप्टिमम 20 से 25 डिग्री सेल्सियस है, सी फोर प्लांट में टेम्परेचर 35 से 40 डिग्री सेल्सियस है। मतलब क्या हुआ, सी फोर प्लांट को ज्यादा टेम्परेचर चाहिए। हमेशा याद रखो बेटा, टेम्परेचर क्या करता है, एंजाइम को अफेक्ट करता है। तो अगर मान लो मैं 35 डिग्री 40 डिग्री टेम्परेचर दूंगा तो सी फोर प्लांट में ज्यादा ग्रोथ होगी, सी थ्री में कम होगी, क्योंकि उनका टेम्परेचर ऑप्टिमम ये है, ये टेम्परेचर ऑप्टिमम है, यहां मैक्सिमम ग्रोथ होती है। यहां तक समझ में आ रही है? ये सी फोर का है, यहां पर क्या होगी, यहां पर ग्रोथ। अगर मान लो मैं सी थ्री प्लांट को इस टेम्परेचर पे लाऊं, इनमें फोटो रेस्पिरेशन होने लगेगा, ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं होगी। ठीक है, क्लियर है। और लाइट और डार्क रिएक्शन दोनों को अफेक्ट कर सकता है टेम्परेचर, पर ज्यादा करेगा डार्क रिएक्शन को, उसमें ज्यादा एंजाइम होते हैं। अब आ जाते हैं जो लास्ट फैक्टर है जिसे हम पानी कह रहे हैं। सुनना ध्यान से, पानी को लेकर क्या है, ये अकेला ऐसा फैक्टर है जिसका डायरेक्ट इफेक्ट नहीं है, no direct effect on rate, direct effect नहीं है, ये इनडायरेक्टली इफेक्ट करता है। कैसे, जरा समझना। मान लो ये लीफ है, अगर लेस वाटर होगा तो लीफ ऐसे मुरझा जाएगी, ठीक है, तो उससे क्या होगा, सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है? एक सेकंड देना बेटा। देखो बेटा, हमें क्या करना है, जैसे मान लो पानी कम हो जाएगा सॉइल में तो लीफ ऐसे मुरझा जाएगी, इसे कहते हैं कि लीफ हमारे पास क्या हो गई, फ्लैसिड हो गई, मान लो फ्लैसिड हो गई, या हम इसको विल्टिंग कहते हैं, मुरझा गई। लीफ अगर मुरझा गई तो एक तरीके से विल्टिंग हो गई इसकी, तो सरफेस एरिया डिक्रीज हो गया, तो उससे क्या होगा, photosynthesis डिक्रीज हो जाएगी। ये समझ में आ रहा है? एक तो ये हो गया, तो इसका मतलब अगर पानी कम होगा तो photosynthesis डिक्रीज होगी सरफेस एरिया कम होने से। दूसरा देखो, दूसरा देखना, मान लो हमारे पास ये लीफ है, इसमें ये स्टोमेटा है, तो ये स्टोमेटा क्लोज हो जाता है जब पानी कम होता है, अगर पानी कम होगा तो स्टोमेटा कम हो गया, तो उससे क्या होगा, CO2 not enter, तो photosynthesis डिक्रीज कर जाएगी। तो कहीं ना कहीं आप ये देख रहे हो कि पानी डायरेक्टली इफेक्ट नहीं कर रहा, एक जगह वो CO2 के थ्रू काम कर रहा है, दूसरा उस पर लेस लाइट पड़ रही है, सरफेस एरिया के थ्रू काम कर रहा है, तो पानी डायरेक्टली इफेक्ट नहीं करता। अगर स्टोमेटा बंद हो जाएगा तो CO2 नहीं जाएगी, ऐसे photosynthesis घटेगी, और अगर पानी नहीं होगा तो लीफ मुरझा जाती है, सरफेस एरिया घट जाता है, लाइट कम पड़ती है। आ गया समझ? ठीक है, क्लियर है बेटा, सही है। तो इसको कंप्लीट करेंगे, है ना, और इस चैप्टर के बाद हम लोग पीजीआर या बायोलॉजिकल कंप्लीट करेंगे। तो ये पूरा देख लो आप अच्छे से, ठीक है, सारी चीजें कंप्लीट करिए। आपने क्या करना है, कुछ क्वेश्चंस हैं आप देख सकते हो, मैं उसमें कुछ photosynthesis के क्वेश्चन पीडीएफ में दे रहा हूं आपको। जैसे आप देख सकते हो ये वाला साइटोक्रोम, बेटा साइटोक्रोम किसमें है, मेम्ब्रेन उसमें मिल जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया में मिल, क्रिस्टे में भी मिल सकता है और उसमें भी मिलेगा, है ना। आपका जो ये है, अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है थाइलाकोइड की मेम्ब्रेन पे। अब रुबिस्को जो है, ये देखो, ये अच्छा क्वेश्चन था। इस वाले में क्या हुआ है आप देखो, इसमें क्या हुआ है, जो रुबिस्को है ना, the oxygenase activity of rubisco क्या बनाएगा, एक पीजीए बनाता है और एक बनाता है पीजी। तो one molecule of three carbon compound, one six carbon का बनता है नहीं, फोर कार्बन का बनता है नहीं, two molecule of three carbon ये भी नहीं बनता। तो पीजीए बनता है ना कम से कम, ये तो बनता ही है, तो ये मार्क करोगे। अब इसमें बच्चा कहेगा सर ये क्यों नहीं दे रखा, भाई बाकी तो बिल्कुल गलत है ना। तो तुम क्वेश्चन बनाओगे बेटा बन जाएंगे सारे, ऐसा नहीं है मैंने जो पढ़ाया उससे प्रीवियस ईयर सारे, सारे देखोगे। देखो क्या दे रखा है, in light reaction plastoquinone facilitate the transfer of electron from, तो प्लास्टोक्यूनॉन जो है हमारे पास क्या लिखा था, फियोफाइटिन, ठीक है, उसके बाद प्लास्टोक्यूनॉन, फिर क्या था साइटोक्रोम बी सिक्स एफ और प्लास्टोसाइनिन। इलेक्ट्रॉन फ्रॉम, तो किससे कर रहा है बेटा, पी एस टू से, ये देखो इसके आगे पी एस टू है तो पी एस टू से इस पे ला सकते हैं, ये तो नहीं होगा, पी एस वन नहीं होगा। साइटोक्रोम बी सिक्स एफ से इस पे जा रहा है, पी एस वन पे नहीं, प्लास्टोक्यूनॉन इसके और इसके बीच में है ना, तो पी एस टू से साइटोक्रोम बी सिक्स एफ ये वाला बन जाएगा, ऐसे देख लो, ठीक है। क्वेश्चन तुमसे सारे बन जाएंगे, ठीक है, करो इसको कंप्लीट, है ना, ठीक है बेटा, मिलते हैं नेक्स्ट में, बाय।